ये प्रश्न आपके या क्वेश्चंस कह लीजिए आप लोग इतिहास से लिए गए हैं और इसमें आपको प्राचीन काल के भारत से भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, मध्यकालीन भारत के भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और आपको आधुनिक काल के भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये क्वेश्चंस वही हैं या तो आपकी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं या आने वाली परीक्षाओं में आने की पूरी संभावना भी है। इस तरह के क्वेश्चंस आप देखते हैं कि सिविल सर्विस में भी आ जाते हैं, स्टेट PCS में भी पूछ लेता है, और भी आपके वनडे एग्जाम होता है जिनमें SSC, Bank, Railway ये बाकी Bank होते हैं, इनमें भी आ जाते हैं। और इन क्वेश्चंस की संख्या है बहुत बड़ी संख्या है, तो इन्हें कोशिश करेंगे कि दो से तीन पार्ट में आराम से आ जाए। बड़ी बड़ी क्लासें हो सकती हैं, लेकिन इतिहास मुझे लगता है कि कवर हो जाएगा कि जो महत्वपूर्ण इतिहास के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस होते हैं उन्हें आराम से आप लोग कवर कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए एक एक करके आप लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, वैदिक काल में पणि नाम से जाने गए समुदाय का मुख्य व्यवसाय क्या हुआ करता था? तो ये व्यापार हुआ करता था। फिर आप देखेंगे ऋग्वेद में पुत्री के लिए प्रयुक्त शब्द दुहिता का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो गाय का दोहन करने वाली। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है संगम युग में तमिलों का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन था? तो ये आपको देखने को मिलेगा मुरुगन। क्या? मुरुगन। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है मोहम्मद बिन तुगलक ने किस धातु में सांकेतिक सिक्कों का प्रचलन किया था? तो ये थी कांस्य धातु। ठीक है, गुजरात को जीतकर किसने उसे दिल्ली सल्तनत में शामिल किया था? तो ये था अलाउद्दीन खिलजी। कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। अमीर खुसरो को किस गायन शैली का जन्मदाता माना जाता है? तो यह कव्वाली शैली। कव्वाली आप लोग सुनते हैं ना, उसी की बात की जा रही है। कबीर की मृत्यु के पश्चात उनकी समाधि कहाँ बनाई गई? मगहर में। देखिए, ऐसी मान्यता थी कि जो मगहर में मरता है उसे नरक मिलता है। इसीलिए आप देखेंगे कि अकबर, माफ करिए कबीर जी कुछ समय पहले ही मगहर चले गए थे और उन्हें मालूम था, वो सोचते थे कि आखिर कैसे नरक स्वर्ग होता है, इसी की चाहत में। अकबरनामा के प्रख्यात लेखक अबुल फजल की हत्या किसने की थी? वीर सिंह देव बुंदेला ने। किसने? वीर सिंह देव बुंदेला ने। बागी शहजादी खुसरो को आश्रय देने के लिए जहांगीर ने किस सिख गुरु को मृत्युदंड दिया था? तो ये थे गुरु अर्जुन देव को। गुरु अर्जुन देव को किसने मरवाया था?
जहांगीर ने। ठीक है, पांडवों का उल्लेख सर्वप्रथम किस विदेशी यात्री ने किया था? तो ये था मार्को पोलो। कौन था? Marco Polo. ब्यास नदी का प्राचीन नाम क्या था? विपाशा। क्या? विपाशा। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में वत्स, जो आपकी महाजनपद थी वत्स, इसकी राजधानी क्या हुआ करती थी? कौशाम्बी। उत्तर प्रदेश में आप लोग सुनते हैं ना, वही। पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना किसने की थी? उदयन ने। मगध का प्रथम राजवंश कौन था? हर्यक वंश। हर्यक वंश। बुद्ध द्वारा गोहत्या को बौद्ध मतावलंबी क्या कहते थे? महावि-, महाभिनिष्क्रमण। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, सल्तनत काल में अश्वशाला के प्रधान को क्या कहा जाता था? सल्तनत काल में जो अश्वशाला का प्रधान हुआ करता था उसे क्या कहते थे? अमीर ए आखूर। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, खालसा पंथ की स्थापना और एक आप देखेंगे धर्माचार्य पाहोल को किस सिख गुरु ने चलाया था? तो ये थे गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह। अगला क्वेश्चन है, विशिष्टाद्वैत के प्रवर्तक कौन थे? विशिष्टाद्वैत के प्रवर्तक कौन थे? रामानुजाचार्य। रामानुजाचार्य। ठीक है, खानवा का युद्ध कब हुआ था? 1527 में। 1527 में। चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय। चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय। आगरे के लाल किले में मोती मस्जिद बनी हुई है, ये किस मुगल शासक ने बनवाई थी? शाहजहां ने। याद रखिए, आगरे के किले की बात की जा रही है। मोती मस्जिद किसने बनवाई थी? शाहजहां ने, क्योंकि आगे दिल्ली की आएगी तब भी आप लोग याद रखिए। अगला है, पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किए थे, यह जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? महाभाष्य से। किससे? महाभाष्य से। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है, ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ किस वेद का है? ऋग्वेद का। ऋग्वेद का। हिस्टोरिका नामक ग्रंथ है जो पुस्तक है, किसने लिखी थी? हेरोडोटस ने। किसने? हेरोडोटस ने। उत्तर रामचरित जो है एक इसके लेखक, इसके लेखक कौन है? भवभूति। भवभूति। अगला क्वेश्चन, महमूद के साथ भारत आए किस विद्वान ने भारतीय समाज पर किताबुल हिंद नामक पुस्तक लिखी थी? तो ये था अलबरूनी। कौन था? अलबरूनी। खरमेर राजा ने किस भारतीय राजा से मित्रता की थी? तो राजेंद्र प्रथम से। राजेंद्र प्रथम से। सल्तनत काल में हक ए सर्फ का क्या था? सिंचाई कर हुआ करता था। सिंचाई आप जानते हैं, उसी का कर भी लिया जाता था सल्तनत काल में, जिसे आप लोग हक ए सर्फ कहते थे।
नायब ए मामलिकात नामक पद का सृजन सल्तनत काल में किसने किया था? तो ये था मुइजुद्दीन बहराम शाह ने। ठीक है, मुगल काल में लोक निर्माण विभाग को क्या कहा जाता था? शोहरत ए आम, लोक निर्माण विभाग को। ठीक है, बंगाल के किस नवाब ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से परिवर्तित करके मुंगेर कर दी थी? तो ये था मीर कासिम। कौन था? मीर कासिम। किस अभिलेख से पुष्टि हुई कि पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेध यज्ञ किया था? तो ये था आपका अयोध्या अभिलेख। अयोध्या अभिलेख। गिरनार में सुदर्शन झील का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो ये था चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य। मेगास्थनीज की पुस्तक इंडिका के अनुसार मौर्य समाज कितने भागों में बटा था? तो ये सात वर्गों में। कौन कौन सा? दार्शनिक, कृषक, सैनिक, चरवाहे, शिल्पी, न्यायिक अधिकारी और पार्षद। ठीक है, इन सात को आप वर्गों को याद रखिए। और एक पॉइंट यहाँ याद रखिए, इंडिका किसकी पुस्तक है? मेगास्थनीज की, कई बार पूछ लिया है। कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? तो ये देखेंगे आप लोग पुरुषपुर, पुरुषपुर जिसे आप लोग पेशापर, पेशावर कहते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है नरसिंह वर्मन द्वितीय ने जिसकी उपाधि राज सिंह थी, इसने कांची में किस मंदिर का निर्माण करवाया था? कैलाश मंदिर का। देखिए क्वेश्चन उल्टा करके भी पूछा जा सकता है। जो कांची में कैलाश मंदिर है इसका निर्माण किसने करवाया था? तो नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। ठीक है, और जो कैलाश मंदिर आप देखते हैं एलोरा में, इसका निर्माण किसने करवाया था? जो राष्ट्रकूट शासक था कृष्ण प्रथम ने। ठीक है, एक क्वेश्चन साहब भी आप देखेंगे कई बार पूछ लिया है, शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? सासाराम बिहार में। सासाराम बिहार में। सातवाहन वंश का महानतम शासक कौन था? गौतमीपुत्र सातकर्णी। पहली बार किस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद में विधि निर्माण के उद्देश्य से किसी भारतीय को मनोनीत किया गया था? तो यह था भारतीय काउंसिल अधिनियम अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ इकसठ। लोथल कहाँ है? ये गुजरात में आपको देखने को मिलेगा। प्रसिद्ध पारसी त्योहार नौरोज किस शासक ने प्रारंभ किया था? बलबन ने किया था ये। किस गवर्नर जनरल के काल में अंग्रेजी उच्च शिक्षा का माध्यम और सरकारी कामकाज की भाषा के रूप में स्वीकार की गई थी? तो ये था विलियम बेंटिक के काल, समय काल में। दिल्ली के लाल किले के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? औरंगजेब ने। इसे भी आप लोग अच्छे से याद रखिए। सांची के स्तूप किस वंश के काल में बनवाया गया था? मौर्य वंश, अशोक से संबंधित है। किस राजवंश ने हत्या कर सत्ता की हत्याई हत्याई और जिसका अंत भी हत्या के द्वारा हुआ? शुंग वंश ने। यानी कि आप यहाँ वही नियम लगा सकते हैं कि जो आप बोए बोओगे वही काटोगे। इन्होंने दूसरे की हत्या करके सत्ता पाई थी तो इनकी हत्या दूसरे ने कर दी। ठीक है, हाथी गुफा अभिलेख में किसकी उपलब्धियों का विवरण है? एक खारवेल की उपलब्धियों का।
सिराजुद्दौला के साथ अंग्रेजों ने कौन सी संधि की थी? अलीनगर की संधि, अलीनगर की संधि। नरेंद्र मंडल की स्थापना का सुझाव किसने दिया था? चेम्सफोर्ड सुधारों ने, ठीक है। धन निकासी का सिद्धांत का प्रतिपादक कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। सल्तनत काल में किले की सेना के खर्च के लिए निर्धारित भूमि को क्या कहा जाता था? मफरूज, ठीक है, मफरूज। सल्तनत कालीन प्रांत की सेना क्या कहलाती थी? हसमे अतराफ, हसमे अतराफ। ग्वालियर अभिलेख के अनुसार अरबों को सिंध से आगे बढ़ने से किसने रोका था? नागभट्ट ने। किसने? नागभट्ट ने। फिर आप देखेंगे महाराजा रणजीत रणजीत सिंह के साथ किसके विचार विमर्श के परिणाम स्वरूप अमृतसर की संधि हुई थी? तो sir Charles Metcalfe, sir Charles Metcalfe, ठीक है। किस शासक के शासनकाल में बहमनियों में ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से स्थानांतरित करके बीदर बनाई थी? तो ये था अहमद शाह, अहमद शाह, ठीक है। सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनबी के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? भीम प्रथम, भीम प्रथम। फुतु उस सल, सलातीन की रचना किसने की थी? ये ईसामी ने की थी। कब? 1350 में। देखिए विदेशी जितने भी आते थे धन की लालच में ही आते थे। आप समझ सकते हैं कि हम लोग कितने अमीर हुआ करते थे पहले। ये तो लूट लूट के ले गए तो अब हम गरीब हो गए। सातकर्णी की मृत्यु के पश्चात उसके दो अल्प वयस्क पुत्रों वेदश्री और शक्तिश्री का संरक्षण किसने किया था? ये था नागनिका, ठीक है। हाल ने गाथा सप्तशती नामक ग्रंथ की रचना की और किस भाषा में की? प्राकृत भाषा में। कौन सा शासक प्रत्येक पांचवें वर्ष प्रयाग में धार्मिक सम्मेलन किया करता था? हर्षवर्धन। और ऐसा माना जाता है कि ये सब कुछ लौटा देता था, जो भी कमाता था पांच सालों में सब कुछ दान करके आ जाता था। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित थे? ये नागर शैली में, नागर शैली में है, ठीक है। ये सभी नागर बेसर, ये सभी आपकी कौन मंदिरों की शैली है बनाने की। संगम युगीन ग्रंथ तोलकप्पियम किस विषय से संबंधित है? व्याकरण और काव्य से। सोनागिर का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश के किस जिले में? दतिया में। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का श्री गणेश राष्ट्रीय चेतना लाने के लिए किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने, बाल गंगाधर तिलक ने। सर्व कर किस पर लगाया जाता था? सिंचाई पर, पीछे भी बता चुका हूं। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? मक्खाली गोसाल, ठीक है। अंग्रेजों के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने, poverty and unweightage rule in India नामक पुस्तक में, ठीक है। इस पुस्तक को भी याद रखिए। रॉलेट एक्ट भारत में कब लागू हुआ? 1919 में। विक्रम संवत कब से कब, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? अंठावन ईसा पूर्व से, ठीक है, अंठावन ईसा पूर्व से। और इसमें बड़ावली एक प्राचीन स्थल है जहां उन्नीस सौ बहत्तर माफ करिए उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर की खुदाई में सिंधु सभ्यता के अवशेष मिले हैं। यह स्थल भारत के किस राज्य में देखने को मिलेगा बताइए? ये आपको देखने को मिलेगा हरियाणा में। कहाँ? हरियाणा में। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, हरियाणा में, ठीक है। अगला है सिंधु सभ्यता में खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? एक कालीबंगा से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, कालीबंगा से। इसके बाद है अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ऋग्वेद में ऐसी कन्याओं के उदाहरण भी मिलते हैं जो दीर्घ काल तक अथवा आजीवन अविवाहित रहती थी। ऐसी कन्याओं को क्या कहते थे? अमाजू, जो अपनी शादी नहीं करती थी, ठीक है। महात्मा बौद्ध के समय कौशल देश में कौन सा राज्य करता था? प्रसेनजीत, इनका समय था यहाँ, ठीक है। किस शासक ने वैशाली का परित्याग करके पाटलिपुत्र को मगध राज्य की राजधानी बनाया था? तो ये था कालाशोक। कौन था? कालाशोक। फिर आप देखेंगे अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है? तो याद रखिए तेरहवें शिलालेख में। किसमें? तेरहवें शिलालेख में। पुष्यमित्र शुंग ने किस शासक की हत्या करके पाटलिपुत्र की गद्दी पर अधिकार किया था? बृहद्रथ की, ठीक है, याद रखिए। चालीस गुलामों के दल का विना, विनाश किस सुल्तान ने किया था? बलबन ने। किसने? बलबन ने। दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी। अगला क्वेश्चन है, क्लाइव ने सैनिक सुधारों के लिए सेना को तीन भागों में बांटा। सेना का एक भाग मुंगेर में, दूसरा भाग बांकीपुर में नियुक्त किया गया था और तीसरा भाग कहाँ नियुक्त किया गया था? इलाहाबाद में। कहाँ? इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध बीबी का मकबरा किसकी, किसने किसकी याद में बनवाया था? तो ये आप देखेंगे औरंगजेब ने अपनी बीबी बेगम रबिया दुर्रानी की याद में, ठीक है, औरंगाबाद में बनवाया गया था ये, ये भी आप लोग याद रखिए। प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार कौन थे? उस्ताद मंसूर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती के लेखक कौन है? भास्कराचार्य। भास्कराचार्य, ठीक है। शिशुपाल वध किसकी कृति है? माघ की। स्यादवाद का अर्थ क्या है? शायद है भी और नहीं भी। अकबर का शिक्षक कौन था? मीर अब्दुल लतीफ। मीर अब्दुल लतीफ। प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने भेंट किया था? मीर जुमला ने। मीर जुमला। शाहजहां ने महाकवि राय की पदवी किसको दी थी? पंडित जगन्नाथ को। पंडित जगन्नाथ को।
अगला क्वेश्चन है, अकबर के समय बनी पहली महत्वपूर्ण इमारत थी हुमायूं का मकबरा। हुमायूं का मकबरा। कौन सा मुगल शासक सा, शाही दरवेश और जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? तो औरंगजेब को, औरंगजेब को। अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? बृहदत्त। ठीक है, हर्ष की पराजय किसके हाथों में हुई थी? हाथों से। तो ये आप देखेंगे पुलकेशिन द्वितीय के। ललितादित्य किस राज्य का शासक था? कश्मीर का। हुमायूं नामक कृति या रचना किसकी थी? गुलबदन बेगम की, गुलबदन बेगम की। एक मालिक हुए भी खान हो गया और फिर सुल्तान बन गया, कौन था ये? बलबन, बलबन। बहमनी राज्य के विघटन के उपरांत दक्षिण में कितने मुस्लिम राज्यों का उदय हुआ? पांच का। अगला है, मध्यकाल में विवाह कर किस राज्य में लिया जाता था और विवाह को इस कर से मुक्त रखा गया था? विजयनगर राज्य में। और विधवा पुनर्विवाह को मुक्त रखा गया था। आप समझ रहे हैं? यानी कि आप समझिए विजयनगर राज्य ऐसा था जिसमें आप लोग शादी करते थे तो आपके ऊपर टैक्स लगता था, लेकिन विधवा पुनर्विवाह होता था तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगता था। प्राचीन भारतीय चिकित्सक चरक किस शासक के दरबार में थे? कनिष्क के दरबार में। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत मीर बख्शी किस विभाग की देखभाल करता था? सैनिक विभाग की, सैनिक विभाग की। अगला क्वेश्चन है, तेवनापल्ली के घर में क्लाइव ने किसकी रचना रक्षा की थी? मोहम्मद अली की। ऋग्वेद में हिरण मर्म की उपाधि किसे दी गई? इंद्र को। यम द्वारा नचिकेता और उसके तीन वर प्राप्त करने की कहानी किसमें है? कंठोप कठोप निषद में। कौटिल्य कहाँ का ब्राह्मण था? तक्षशिला का। आप देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य को एक निचली जाति को उठा, बच्चे को उठाकर एक तरह से किस तरह से राजा बनाता है। कौमुदी महोत्सव नामक पुस्तक किस शासक की सफलताओं और उपलब्धियों का वर्णन करती है? तो ये चंद्रगुप्त की, चंद्रगुप्त की। कलहड़ की राजतरंगिणी में वर्णित अंतिम शासक कौन है? जयसिंह। कुतुबुद्दीन का मकबरा कहाँ स्थित है? लाहौर में। रजिया की असफलता का सबसे बड़ा कारण क्या था? तुर्क अमीरों का षड्यंत्र और उनकी महत्वाकांक्षा। दिल्ली के किस सुल्तान ने अपने सिक्के से खलीफा शब्द हटवाया था? तो ये था मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने। पुरंदर के घेरे में तोपखाना के अधिकारी के रूप में किस विदेशी यात्री ने भाग लिया था? तो ये था मनुची। प्रसिद्ध चित्रकार दसवंत के चित्र कहाँ मिलते हैं? ये रजम नामा में, रजम नामा में। संसार अस्थिर और क्षणिक है और क्षणिक भंगुरवाद के नाम से ज्ञात होने वाले इस विचार को सर्वप्रथम किसने दिया था? महात्मा बौद्ध ने।
सब कुछ नष्ट हो जाएगा, महात्मा बौद्ध ने कहा था। मृगदाव सारनाथ में बुद्ध द्वारा दिया गया पहला उपदेश किस नाम से जाना जाता है? इसे आप लोग धम्मचक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं। अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? मीर बाकी ने, मीर बाकी ने। उसके बाद आपने देखा कितना विवाद चला, अभी तक चलता रहा। टोडरमल ने किस क्षेत्र में योगदान के लिए ख्याति अर्जित की? तो भू राजस्व प्रबंधन के क्षेत्र में इसकी अच्छी देन थी एक। किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? तो याद रखिए जहांगीर का मकबरा भारत में नहीं है। कहाँ है? अब आप, आपके दिमाग में ये भी तो पूछोगे, तो इसका मकबरा आपको देखने को मिलेगा लाहौर, पाकिस्तान में। ठीक है। मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब की गई थी? 712 ईस्वी में। महमूद गजनबी का दरबारी इतिहासकार कौन था? उतबी। पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी कहाँ थी? बताफी। मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल व बिहार पर विजय प्राप्त की थी? तो ये था मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी, मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। आंध्र सातवाहन वंश का वह कौन सा शासक था जिसने वेंकटक स्वामी की उपाधि धारण की थी? तो ये था गौतमीपुत्र सातकर्णी। अगला क्वेश्चन है, हर्ष के शासनकाल में भूमि कर कृषि उत्पाद का कितना भाग वसूला जाता था? एक बटे छह भाग, एक बटे छह भाग आपको देना पड़ता था। सिंधु घाटी सभ्यता की किस स्थल में प्राक सिंधु संस्कृति की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक जुते हुए खेत के साक्ष्य में हुई है? एक कालीबंगा में आपको देखने को मिलेगा, जो राजस्थान में पड़ता है। यहाँ आपको जुता हुआ खेत आपको देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, किस मंदिर में शिखर का सबसे पहला उदाहरण देखने को मिला? तो ये देवगढ़ का दशावतार मंदिर, ये झांसी उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। अगला है, बौद्ध धर्म की किस संगीति में बौद्ध धर्म दो भागों में बटा था? एक तो हीनयान था, दूसरा महायान। तो ये आप देखेंगे चौथी बौद्ध संगीति में। पाल वंश के किस शासक ने प्रसिद्ध विक्रमादित्य विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो याद रखिए विक्रम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? धर्मपाल ने। गुप्त वंश का कौन सा शासक देवराज और देवगुप्त के नाम से भी जाना जाता है? तो चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय। लोधी वंश के किस शासक ने भूमि के लिए एक प्रमाणिक पैमाना गजे सिकंदरी का प्रचलन करवाया था? तो सिकंदर शाह लोधी ने, सिकंदर लोधी ने। सल्तनत काल में सदका क्या होता है? एक प्रकार का धार्मिक कर लगाया जाता था। सम्राट अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य हरि विजय सूरी को क्या उपाधि प्रदान की थी? जगत गुरु की। और माना जाता था कि अकबर अनपढ़ था, लेकिन आप समझिए कि अनपढ़ होते हुए इतना ज्ञानी होना बहुत बड़ी बात।
उस्ताद मंसूर तथा अबुल हसन किस मुगल शासक के श्रेष्ठ कलाकार कलाकारी में से थे? ये जहांगीर के समय के। होलकर ने अंग्रेजों से मंदसौर की संधि कब की थी? ये जनवरी 1818 की बात है। Periplus of the Erythraean Sea में अरिकमेडु बंदरगाह को किस नाम से संबोधित किया गया है? पेडोक नाम से, पेडोक नाम से। अलाउद्दीन द्वारा निर्मित अलाई दरवाजा किस मस्जिद का प्रवेश द्वार है? कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का। अकबर के अल्पायु होने के कारण 1556 से लेकर 1560 तक मुगल साम्राज्य के शासन की जिम्मेदारी किसके हाथ में थी? बैरम खां के हाथों में। और बैरम खां ही इनका मुख्य सेनापति एक तरह से आप कह सकते हैं। अंतिम मुगल शासक कौन था? बहादुर शाह जाफर। अंतिम मुगल शासक कौन था? बहादुर शाह जाफर। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म ग्रहण ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? गौतमी। गौतमी। श्रीमद् भागवत गीता किस धर्म का प्रधान ग्रंथ है? भागवत धर्म का। किस सातवाहन नरेश ने गाथा सप्तशती नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की थी? तो ये हाल ने की थी। ये सातवाहन वंश का नरेश था। किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को काट पर्वतों को काटकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? तो ये था कृष्ण प्रथम। ये सात याद रखिए राष्ट्रकूट वंश का शासक था। अगला क्वेश्चन है, चोल शासक किस धर्म के अनुयायी थे? शैव धर्म के। किस युद्ध को जीतने के पश्चात शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी? तो चौसा का युद्ध। ठीक है। आलमगीर टीला जो उन्नीस में पता लगा था वह कहाँ है? ये उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में देखने को मिलेगा, उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में। ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? ये पुलकेशिन द्वितीय। किससे? पुलकेशिन द्वितीय। तोलवक्पियम किस युग की महान कृति थी? ये संगम युग की, संगम युग की। इलाहाबाद स्तंभ लेख का रचनाकार कौन था? इलाहाबाद स्तंभ लेख का रचनाकार आपको देखने को मिलेगा हरिसेन। किस मुगल शासक को सहो बेखबर के नाम से जाना जाता था? तो ये था बहादुर शाह प्रथम। ठीक है। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय की डेथ कहाँ हुई थी? इसकी मौत कहाँ हुई थी? तो याद रखिए रंगून में। ये फोर्ट विलियम कहाँ स्थित था? कलकत्ता में, जिसे आप लोग कोलकाता भी कहते हैं। रंजीत सिंह की और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच 1809 ईस्वी में कौन सी संधि पर हस्ताक्षर हुए थे? तो ये थी अमृतसर की संधि, अमृतसर की संधि। सिंध विजय का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को है? ये चार्ल्स नेपियर को, चार्ल्स नेपियर को। वैदिक राजाओं द्वारा अपनी प्रजा से वसूल किए जाने वाले कर यानी कि टैक्स का क्या नाम था? बलि। क्या? बलि। और बलि जैसे ही दिमाग में आता है तो एक दूसरा आता है, पशुओं की बलि दी जाती है, नहीं ये टैक्स था। ठीक है।
संगम युग का ग्रंथ मणिमेखले किस धर्म की श्रेष्ठता प्रतिपादित करता है? बौद्ध धर्म की। भगवान बुद्ध के जीवन की किस घटना को महा महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है? गृह त्याग को, यानी कि गृह घर छोड़ने को। किस स्रोत के अनुसार अशोक ने अपनी वृद्धावस्था में राज सिंहासन का अपने पौत्र संप्रति के पक्ष में परित्याग किया था? तो ये ग्रंथ है दिव्यावदान। ठीक है। चालीसा चालीस अमीरों का समूह का जड़ मूल से किसने विनाश किया था? बलबन ने। हैदराबाद का नगर का संस्थापक कौन था? मोहम्मद अली कुतुब शाह। हैदराबाद, जहां आप देखते हैं कि वो वैसु बंदी बंधु रहते हैं। चांद बीबी का मकबरा विवाह किस राज्य के सुल्तान के साथ हुआ था? तो ये आप देखेंगे बीजापुर के अली आदिल शाह से। सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना किसने की थी? ये था आपका ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद। सामवेद को गाने वाले विशेषज्ञों को क्या कहते हैं? उद्गाता। ठीक है, उद्दाता। और जैन साहित्य का को किस नाम से जाना जाता है? आगम। अधिकांश विद्वानों के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माण थे द्रविड़। निर्मा निर्माता कौन थे? द्रविड़। संगम काल में राजा के जन्म दिन को कहा जाता था पेरुनल, जो आप देखते हैं ना बर्थडे, उसी की बात की जा रही है। याज्ञवल्क्य की स्मृति टीका किसने लिखी थी? विज्ञानेश्वर ने। कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? जैनुअल अबादीन को। बाबर की आत्मकथा तुजुक ए बाबरी किस भाषा में थी? तुर्की भाषा में। ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल और बिहार की दीवानी किस मुगल सम्राट ने प्रदान की थी? ये था आपका शाह आलम द्वितीय। शाह आलम द्वितीय। ऋग्वेद में दस्यु शब्द किसके लिए था? अनार्यों के लिए। अनार्यों के लिए। संगम युगीन साहित्य किस शैली में लिखा गया था? काव्य शैली में। काव्य शैली में। गौतम बुद्ध के जन्म के समय पाटलिपुत्र का सम्राट कौन था? बिंबिसार। कौन था? बिंबिसार। चंदावर का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? एक तो ये इसमें मोहम्मद मोहम्मद गौरी था और दूसरा था जयचंद। जयचंद। परमार वंश की राजधानी कहाँ थी? धारा नगरी, जो एमपी में आप लोग देखते हैं धार। महाबलीपुरम स्थित सात रथ मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? नरसिंह वर्मन ने। नरसिंह वर्मन ने। तहकीक हिंद ग्रंथ की रचना किसने की थी? अलबरूनी ने। अलबरूनी ने। दीवान ए कोही की स्थापना किस सुल्तान ने की थी? ये था मोहम्मद तुगलक ने। किसने? मोहम्मद तुगलक ने। जफरनामा के नाम से इतिहास में क्या विख्यात है? औरंगजेब के लिखा को लिखा गया गुरु गोविंद सिंह का पत्र। गुरु से गोविंद सिंह ने जो पत्र औरंगजेब को लिखा था उसी की बात की जा रही है। आर्यों के पूर्व की ओर प्रसार का अभिज्ञान कराने वाले बाली अग्निवेश्यानयर तथा विवेद विधेद माधव की कथा का उल्लेख किस ग्रंथ में सर्वप्रथम हुआ? तो ये था शतपथ ब्राह्मण।
और ऋग्वेद में सबसे अधिक मंत्र किस देवता की स्तुति में लिखे गए हैं? इंद्र की स्तुति में। ठीक है, तो इंद्र भगवान को माना जाता होगा। निषाद का सबसे पहला उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? यजुर्वेद में। खानवा के युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? बाबर। लॉर्ड डलहौजी ने अपहरण की नीति के अंतर्गत सर्वप्रथम किस राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य के अधीन रखा था? ये था सतारा। सतारा। भारत में स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ किसने किया था? लॉर्ड रिपन ने। और मध्यकालीन इतिहास का सर्वाधिक विवादास्पद शासक किसे माना जाता है? मोहम्मद बिन मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक को। ठीक है, मोहम्मद तुगलक को। मौर्य सम्राट अशोक के शासनकाल में प्रांतों की संख्या पांच थी। तक्षशिला किस प्रांत की राजधानी था? उत्तरापथ की। ठीक है, अजंता की कौन सी गुफा सर्वाधिक प्राचीन है जिसमें सोलह बौद्ध उपासकों को स्तूप की तरह आगे बढ़ते हुए चित्रित किया गया है? गुफा संख्या नौ। गुफा संख्या नौ। ये महाराष्ट्र में आपको अजंता की गुफाएं देखने को मिलेगी। गुप्त शासन में गज सेना का अध्यक्ष किसे कहा जाता था? महापिल महापीलुपति को। ठीक है, बराह मिहिर द्वारा उचित बेहद रचित बेहद संहिता में चालुक्य वंश को किस जाति का माना गया है? इसुलिक जाति का। राष्ट्रकूट राजवंश के चोल लेखों में किस राजा को सुगमतावर्त अर्थात करों को हटाने वाला कहा गया है? तो ये था कुलोतुंग पिथम। कौन था? कुलोतुंग पिथम। गुलाम वंश का शासक अलाउद्दीन मसूद शाह किस परिवार से संबंधित था? तो ये था इल्तुतमिश के परिवार से। सल्तनत काल में विद्वानों एवं धार्मिक लोगों को प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता क्या कहलाती थी? इद्दार। इदरार। इदरार। ठीक है, अकबर ने पंद्रह सौ बासठ में मेड़ता पर सरफुद्दीन के नेतृत्व में विजय प्राप्त की थी मेवाड़ पर। इसका शासक कौन था उस समय? Jaimal. Anglo Indian Hindu association की स्थापना किसने की थी? हेनरी विवियन डेरोजियो ने। महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके शरीर के अवशेषों पर कितने स्तूपा स्तूपों का निर्माण किया गया? तो यह है आठ स्तूप। गुप्तोत्तर काल में राजा द्वारा प्रदत्त भूमि अनुदानों के आज्ञापत्र क्या कहलाते थे? शासन पत्र। किस इमारत को ताजमहल की फूहड़ नकल कहा जाता है? बीवी का मकबरा को। ठीक है, हुजूर दफ्तर क्या था? पुणे में पेशवा का सचिवालय, इसे आप लोग हुजूर दफ्तर भी कहते थे। लिंगायत संप्रदाय के अनुयायी किस देवता के उपासक थे? शिव भगवान के। दीवान ए ईसा का क्या कार्य था? पत्र व्यवहार का कार्य। दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा सुल्तान था जिसने एक अकाल संहिता तैयार की थी? तो ये था मोहम्मद बिन तुगलक।
लोहगढ़ का किला किसने बनवाया था? गुरु गोविंद सिंह ने। किसने? गुरु गोविंद सिंह ने। कश्मीर के मार्तंड मंदिर के संस्थापक कौन थे? ललितादित्य मुक्तिपीठ। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में किस अपराध का सबसे अधिक उल्लेख किया गया है? तो ये पशु चोरी का, पशु चोरी का। उत्तर वैदिक काल में शासन व्यवस्था का सामान्य रूप क्या था? राजतंत्र, राजा का तंत्र। मौर्य वंश का कौन सा शासक वृद्धावस्था में जैन संत भद्रबाहु के साथ दक्षिण चला गया था? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य था, चंद्रगुप्त मौर्य। गुप्तोत्तरकालीन भूमि व्यवस्था के विरोध अथवा विद्रोह स्वरूप किस धार्मिक समुदाय का उदय हुआ? ये लिंगायत समुदाय का। किसका? लिंगायत समुदाय का। मनु एवं यज्ञ याज्ञवल्क्य स्मृतियों में स्त्रियों को किसके समतुल्य माना गया है? शूद्रों के समतुल्य। ठीक है। महमूद महमूद गजनवी ने भारत पर प्रथम तथा अंतिम आक्रमण कब किया था? तो 1000 ईस्वी में आता है और अंतिम था इसका 1027 ईस्वी का। ठीक है। राष्ट्रकूट किस राजवंश का उत्तराधिकारी राजवंश था? वाकाटक राजवंश का। किसका? वाकाटक राजवंश का। मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से कहाँ स्थानांतरित की थी? मुंगेर में। कहाँ? मुंगेर में। चोल शासक किस मत के संरक्षक थे? शैव मत के। ठीक है। चित्तौड़ अभियान के दौरान एक फारसी इतिहासकार अलाउद्दीन खिलजी के साथ गया था, उसका नाम क्या था? अमीर खुसरो। हड़प्पा संस्कृति में घोड़ी की अस्थियां किस स्थल से प्राप्त हुई हैं? सुरकोटदा से। किससे? सुरकोटदा से। संगम युग में रचित ग्रंथ तो, तोलक्कापियम का विषय कौन था? तमिल व्याकरण है। ठीक है। जूनागढ़ स्थित सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने। मिस्र के शासक टोलेमी ने डायोनियस को दूत बनाकर भारत के किस शासक के पास भेजा था? बिंदुसार के। किसके? बिंदुसार के। अभिलेखों में देव नाम प्रिय और प्रियदर्शी किस किस शासक को कहा गया है? अशोक को। अशोक को। अशोक मौर्य वंश का शासक था। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव से आ, में आकर अशोक का धर्म परिवर्तन हुआ था? तो ये था उपगुप्त। उपगुप्त के प्रभाव में आकर। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे, इस्लामी स्थापत्य कला का सर्वाधिक बहुमूल्य रत्न समझे समझे जाने वाला अलाई दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। बंगाल के किस नवाब ने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित की थी? तो ये था नवाब मुर्शिद कुली खां। नवाब मुर्शिद कुली खां। प्रसिद्ध कोणार्क मंदिर किस देवता के लिए है? तो ये सूर्य भगवान के लिए बना है। हड़प्पाकालीन सभ्यता मानव इतिहास के किस युग से संबंधित है? कांस्य या फिर ताम्र युग से। यहाँ याद रखिए, अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछता है कि सबसे पहले मानव ने कौन सी धातु का उपयोग किया था? तो तांबे का। और पालतू पशु कौन सा? कुत्ता। ठीक है। प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन बौद्ध की मृत्यु के तत्काल बाद किया गया। इस संगीत की अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप ने। किसने? महाकश्यप ने। मिलिंद पन्हों के पात्र हैं नागसेन एवं मिनांडर मिलिंद। ठीक है। पल्लव चोल मंदिर स्थापत्य कला शैली को किस नाम से जाना जाता है? द्रविड़ शैली से, द्रविड़ शैली। कल्याणी के चालुक्यों के सर्वाधिक प्रबल शत्रु कौन थे? तंजावुर के चोल शासक। वह कौन सा सुल्तान था जो स्वयं को नायब ए खुदाई ईश्वर का प्रतिनिधित्व मानता था? तो ये था बलबन। रजमनामा के नाम से किस संस्कृत ग्रंथ का अनुवाद किया गया था? महाभारत का। महाभारत जो आप लोग देखते हैं। ईरान की सीमा के समीप स्थित हड़प्पाकालीन प्रमुख स्थल का क्या नाम था? सूक्तांगेडोर। ठीक है, याद रखिए। नवीनतम हड़प्पाकालीन स्थल धौलावीरा किस राज्य में खोजा गया? ये गुजरात में पड़ता है। किस जैन तीर्थकर को भगवान कृष्ण का निकट संबंधी माना जाता है? अरिष्ट नेम, नेमी को, नेमीनाथ को। मौर्य सम्राट में सीताध्यक्ष किस विभाग के अध्यक्ष होते थे? कृषि विभाग अध्यक्ष के। अलाउद्दीन खिलजी ने किस प्रदेश से अपार संपदा प्राप्त करके सल्तनत का राजगद्दी पर अधिकार किया था? तो ये देवगिरी, देवगिरी यादवों का यहाँ शासन हुआ करता था। फिर आप देखेंगे जौनपुर के सुल्तानों ने सर की उपाधि को किस धा, किस धारण किया किया था? तो इस राजवंश के संस्थापक मलिक सरवर को मोहम्मद बिन तुगलक ने सुल्तान उल सक यानी कि पूर्व का स्वामी की उपाधि से अलंकृत किया था, ये याद रख सकते हैं। मुगल साम्राज्य के प्रांतों में विभाजन सर्वप्रथम किसने किया था मुगल साम्राज्य को? तो अकबर ने। किसने? अकबर ने। दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाला पहला अफगान शासक कौन था? तो बहलोल लोदी। भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर कौन था? तो अल्फांसो डी अल्बुकर्क। पुर्तगालियों की बात हो रही है। वास्को डी गामा बाहर पहली बार भारत कब आया? 27 मई चौदह सौ अंठानवे को। और कह देते हैं आप लोग कि भारत की खोज की थी इसने। देखिए भारत आने के वाले रास्ते की खोज की थी वास्को डी गामा। भगवान बुद्ध को निर्वाण प्राप्त कहाँ हुआ? कुशीनगर में। छत्रपति शिवाजी की मंत्रिपरिषद को क्या कहा जाता था? अष्टप्रधान। अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा? गोपथ ब्राह्मण। बाबा फरीद कौन थे? प्रसिद्ध सूफी संत हुआ करते थे। किस मुगल सम्राट को राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है? अकबर को। नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? मेहरुन्निसा। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? खिज्र खां। किस सूफी संत ने कहा दिल्ली अभी दूर है? तो ये था निजामुद्दीन औलिया। ये क्वेश्चंस भी कई बार बन चुका है। किस ग्रंथ का अनुवाद रजमनामा के नाम से किया गया? महाभारत का।
मराठा स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व औरंगज़ेब के विरुद्ध किस महिला ने किया था? ताराबाई ने। किसने? ताराबाई ने। पानीपत का तीसरा युद्ध 1761 में हुआ। आपको बता दूँ कि पानीपत का पहला युद्ध 1526 में होता है, दूसरा 1556 में, तीसरा पंद्रह सत्रह सौ इकसठ में, इसे याद रखिए। पानीपत का तीसरा युद्ध अहमदाबाद अब्दाली और किसके बीच हुआ था? मराठों के बीच। अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। प्रथम जैन सभा किस शासक के काल में हुई थी? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। प्रथम ऐतिहासिक सम्राट किसे माना जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य को। हड़प्पा संस्कृति का आयताकार मुहरें सामान्यतः किससे से बनी है? ये सैल खड़ी से। किससे? सैल खड़ी से। वैदिक वैदिक युग में राज्य व्यवस्था का स्वरूप कैसा था? राजतंत्रात्मक। ऋग्वेद में सबसे अधिक मंत्र किस देवता की स्तुति में लिखे गए हैं? इंद्र भगवान की। वेदांत शब्द का प्रयोग किया गया उपनिषदों के लिए। सत्रह सौ उनहत्तर से सत्तर का प्रसिद्ध अकाल देश के किस भाग में पड़ा था? बंगाल में आपको देखने को मिलेगा। शाहजहां ने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किस वर्ष किया था? 1623 में। 1623 में। खालसा का आरंभ किस सिख गुरु ने किया था? तो ये थे गुरु गोविंद सिंह। कौन थे? गुरु गोविंद सिंह। अंग्रेज़ों का सबसे पहला संघर्ष किस मुगल सम्राट के साथ हुआ था? तो याद रखिए औरंगज़ेब के साथ। औरंगज़ेब के साथ। चौथी बौद्ध संगीति किसके संरक्षण में संपन्न हुई थी? कनिष्क के संरक्षण में। किसके? कनिष्क के संरक्षण में। महावीर स्वामी ने अपने संघों को ग्यारह गणों में बांटकर चतुर्वेग संघ की स्थापना की थी। कहाँ? पावा में। हड़प्पा संस्कृति से संबंधित स्थल रंगपुर किस राज्य में पड़ता है? गुजरात में। वैदिक युग में अनस किसका परिचारक था? बैलगाड़ी का। तैमूर के आक्रमण के समय भारत पर किस वंश का शासन चल रहा था? तुगलक वंश का। किसका? तुगलक वंश का। फुतुहत फिरोज शाही किस सुल्तान की आत्मकथा का नाम है? फिरोज तुगलक की। कौन सा सूफी संप्रदाय बिहार में अधिक लोकप्रिय था? फिरदौसी। महाबलीपुरम के मंदिरों का निर्माण किस राजवंश के शासकों ने करवाया था? पल्लव वंश के शासकों ने। राष्ट्रकूटों का प्रसिद्ध स्थापत्य कार्य कौन सा था? कैलाश मंदिर। दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? औरंगज़ेब ने। वैदिक राजाओं द्वारा अपनी प्रजा से वसूल किए जाने वाले कर का नाम क्या था? बलि। स्वतंत्रोत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस राज्य में हुई? गुजरात में। आजीवक संप्रदाय का प्रतिपादक कौन था? मक्खली गोसाल। किस स्थान को बौद्ध धर्म की जन्मस्थली माना जाता है? लुम्बिनी को। शिवाजी के पिता साई की जी भोंसले मूलतः किस राज्य के राजसेवा में थे? अहमदनगर के।
विक्रमशिला बौद्ध मठ की स्थापना किसने की थी? धर्मपाल ने। या विक्रमशिला विश्वविद्यालय की बात कर लीजिए। दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ है? माउंट आबू में। राजस्थान के कालीबंगा में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यह स्थान किस जिले में पड़ता है? गंगानगर जिले में। राजस्थान का जिला है गंगानगर। मध्यकालीन भारत के किस शासक ने मजहर की घोषणा की थी? अकबर ने। दिल्ली के लाल किले का निर्माण मुग, किस मुगल शासक ने करवाया है और इस किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो आपको बता दूं, इस किले का निर्माण, दिल्ली के लाल किले का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। और इसमें जो मस्जिद है जिसका नाम मोती मस्जिद है, इसका औरंगजेब ने निर्माण करवाया था। किसने? औरंगजेब ने। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने राजधानी दिल्ली से बदलकर दौलताबाद करने का फैसला किया था? तो ये था मोहम्मद बिन तुगलक ने। किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने। दीवाने को ही, जिसकी स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी, किस विषय से संबंधित था? कृषि से। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को सूरत में कारखानों की अनुमति देने वाला मुगल शासक कौन था? जहांगीर। 1878 के वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का अभिप्राय क्या था? भारतीय भाषाओं में समाचार पत्रों का प्रकाशन रोकना। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फूले ने। किसने? ज्योतिबा फूले ने। पेशावर किस सम्राट के शासनकाल में बौद्ध सभ्यता को प्रसिद्ध, बौद्ध सभ्यता का प्रसिद्ध केंद्र था? कनिष्क के शासनकाल में, याद रखिए। मोहम्मद तुगलक के शासनकाल के अंतिम दिनों में दक्षिणी भारत में किस दो विशाल स्वतंत्र राज्यों का उदय हुआ? एक तो आपका विजयनगर था, दूसरा बहमनी साम्राज्य था। खानवा के युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? बाबर। दास वंश को समाप्त कर खिलजी वंश की आधारशिला रखने वाला खिलजी वंश का शासक कौन था? जलालुद्दीन खिलजी। और आपने मूवी भी देखी होगी, जलालुद्दीन खिलजी की आगे चल के अलाउद्दीन खिलजी क्या कर दिया? हत्या। कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। भारत पर आक्रमण करने के लिए 1524 में बाबर को लोदी वंश के किन दो सरदारों ने आमंत्रित किया था? एक तो आलम खान लोदी था और दूसरा दौलत खान लोदी था। सत्रह में अलीनगर की संधि किन किन के मध्य हुई थी? एक तो सिराजुद्दौला था, दूसरा क्लाइव था। ठीक है, किस एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी? तो रेगुलेटिंग एक्ट जो सत्रह सौ तिहत्तर का था। सामवेद का प्रथम दृष्टा वेदव्यास के किस शिष्य को माना जाता है? जैमिनी को।
अशोक के अधिकांश अभिलेख किस लिपि में है? ब्राह्मी लिपि में। किस बौद्ध ग्रंथ से यह पता चलता है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपद क्षेत्रीय राज्य विद्यमान थे? अगुंतर निकार में। अगुंतर निकार में। किसने लिखा है कि ब्राह्मण ब्राह्मण की परीक्षा तुला से और क्षत्रिय की अग्नि से, वैश्य की जल से, शूद्र की विष से की जानी चाहिए? ये वराह मिहिर ने। ठीक है, वराह मिहिर ने अपनी किस पुस्तक में चारों वर्णों के लिए अलग अलग न्याय कसौटियों का सिद्धांत दिया? तो ये थी बृहत संहिता। ठीक है, चेर कवियों ने किसको अपना सबसे महान राजा बताया? सेन गुट्टवन लाल चेर को। नौ सौ तिरासी में गंग राजा राजमल्ल चतुर के किस मंत्री ने सेवड़वेल गोला में गोमतेश्वर की छप्पन दशमलव पांच फुट ऊंची विशाल प्रतिमा का निर्माण करवाया था? तो ये था चामुंड राय। कौन? चामुंड राय। खेर खेर उल मजलिस का लेखक कौन था? Hamid Kalandar. Vernacular press act कब और किस वायसराय के समय पारित हुआ था? 1878 में, लॉर्ड लिटन के समय। अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध हिंदी कवि कौन थे? अब्दुल रहीम खान खाना। मलिक कपूर के विरुद्ध लड़ने वाले वारंगल के काकतीय शासक थे Pratap Rudradev. Carrot and stick की नीति अपनाने वाला वाले लॉर्ड मिंटो किसके बाद इस पद पर आए थे? लॉर्ड कर्जन के बाद। स्थायी भू बंदोबस्त किस गवर्नर जनरल ने और कहां से आरंभ की थी? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। कहां से? बंगाल से। सासाराम बिहार में किस शासक का मकबरा है? शेरशाह सूरी का। अष्टांग मार्ग का पालन करने की शिक्षा किसने दी थी? गौतम बुद्ध ने। टीपू सुल्तान के शासनकाल में मैसूर की राजधानी थी श्रीरंगपट्टनम। सर्वप्रथम किस शासक ने आगरा को अपनी राजधानी बनाया था? सिकंदर लोदी ने। और ऐसा भी माना जाता है कि आगरा की स्थापना एक तरह से सिकंदर लोदी ने ही की थी। वैशाली किस प्राचीन राज्य की राजधानी था? लिच्छवीय राज्य की। यजु संहिता में सबसे पहले बाद की संहिता कौन सी है? बाज वाजसनेयी संहिता। किस किस पश्चिमी विद्वान ने रोम से भारत में सोने के निर्गमन पर दुख प्रकट किया था? तो ये था प्लिनी। यानी कि आप समझ सकते हैं कि पहले सोना भारत में आया करता था, इतना व्यापार अच्छा था। भारत में खरोष्ठी लिपि को स्थापित किया ईरानियों ने। गोधन को अन्नदा वंदा सुखदा कहा गया है सुत्त निपात में। चिरांद में लाल व काले मृदभांड का काल का संबंध किस धातु से है? लोहा से। संपन्न व धनी किसानों को संगम साहित्य में क्या कहा गया? विल्लाम। ऋग्वेद में अगन्या शब्द का इस्तेमाल किसके लिए हुआ है? दूध देने वाली गाय के लिए। खिलजी शासन के दौरान निर्मित वस्तुओं तथा बाहर के विदेशों, अधीनस्थ राज्यों और विदेशों से आने वाले माल के बाजार को क्या कहा जाता था? सराय ए अदल। ठीक है, किस अभिलेख से अशोक को पहचाना गया है? मास्की और गुर्जरा अभिलेख से, क्योंकि अशोक का नाम अशोक मिलता है इनमें।
देवपतन तथा कश्मीर के श्रीनगर की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? अशोक को। सिंधुकालीन सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं? सुरकोटदा में। किस मुगल शासक को रंगीला नाम दिया गया? मोहम्मद शाह को। रंगीला आप समझ रहे हैं। चंदेल वंश का शासक कौन था? नन्नुक। और जो खजुराहो के मंदिर देखते हैं वो चंदेल शासकों से ही हैं, छतरपुर जिले में पड़ते हैं, मध्य प्रदेश में। मुद्रा राक्षक की किसकी रचना थी? विशाखा दत्त की। किस शासक शक शासक ने सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया था? रुद्रदामन ने। और इसका निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। प्रसिद्ध पेशवा वंश में प्रथम पेशवा कौन था? बालाजी विश्वनाथ। बालाजी विश्वनाथ। बादरायण का ब्रह्मसूत्र किस दर्शन से संबंधित है? वेदांत से। बुद्ध की प्रथम प्रतिमा बनाने का श्रेय किस कला को दिया जाता है? मथुरा को। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव। ओम नमो भगवते वासुदेवाय किस धर्म का प्रमुख मंत्र है? वैष्णव संप्रदाय का। आप लोग भी कहते रहते हैं ना। पैरामेडाकार विमान किस शैली के मंदिरों में खास अंग है? द्रविड़। भारत के किस सम्राट ने चीन की सेना को परास्त किया था? तो एक कनिष्क था। महारानी विक्टोरिया ने भारत की महारानी की उपाधि किस वर्ष धारण की थी? 1877 में। लॉर्ड डलहौजी ने अपहरण की नीति के अंतर्गत सबसे पहले किस राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाया था? सतारा को। इसे भी देख चुके हैं। सिविल सेवाओं में प्रतियोगिता परीक्षाओं के माध्यम से भर्ती का नियम कब बना था? अठारह सौ तिरपन में। आप लोग भी देखते होंगे। गुरु अर्जुन देव की वध के पश्चात कौन से गुरु बने? गुरु हरगोविंद। होयसाल राज्य किस, याद रखिए गुरु हरगोविंद सिंह। आगे एक और क्वेश्चन जुड़ जाता है। होयसाल राज्य किस प्रदेश में स्थित था? कर्नाटक में। समुद्रगुप्त गुप्त की उपलब्धियों का वर्णन मिलता है इलाहाबाद प्रशस्ति में, इलाहाबाद अभिलेख में। विक्रमादित्य की उपाधि किसने ग्रहण की थी? चंद्रगुप्त द्वितीय ने। कनिष्क ने किस धर्म को संरक्षण दिया था? महायान बौद्ध धर्म को। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासक कौन था? अकबर। जिस समय ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो रही थी उस समय शासक कौन था? शासन किसका था हमारे यहाँ? अकबर का। अलाउद्दीन द्वारा धर्म की उपेक्षा करने के लिए किस समकालीन मुस्लिम लेखक ने उसकी आलोचना की थी? तो ये था वर्नी। कौन था? वर्नी। फिर आप देखेंगे कौन सा दिल्ली सुल्तान अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया था? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक। किसके शासनकाल में मराठों के राज्य का सर्वाधिक प्रसार हुआ? तो बालिया, बालाजी बाजीराव के शासनकाल में। अवध का अंतिम नवाब कौन था? वाजिद अली शाह। हड़प्पाकालीन मोहरों पर अंकित सिंह युक्त शिरोवस्त्र पहनने और पशुओं से घिरे हुए योगी की पहचान किस रूप में की गई? पशुपति शिव, शिव के रूप में।
पुनर्जन्म के सिद्धांत का प्रथम स्पष्ट आलेख किस ग्रंथ में मिलता है? बृहदारण्य उपनिषद में, यानी कि पुनर्जन्म ही होता है। संगम युग में युद्ध का प्रमुख कारण क्या था? पशुओं की चोरी। आप समझ सकते हैं कि पशु इतने महत्वपूर्ण हुआ करते थे। मुगल भवनों की दीवारों आदि पर शिल्पित फूल पत्तियों पर आह बहुमूल्य पत्थरों को जोड़ने की जड़ाऊ कला को पैत्रादूरा कहा जाता था। किस मुगल कालीन भवन में पहली बार बड़े पैमाने पर पैत्रादूरा का प्रयोग व्यापक रूप से किया गया था? तो आप देखेंगे आगरा में इत्माद उद्दौला के मकबरे में जो नूर शाह ने, नूरजहां ने अपने पिता इत्मादौला की याद में बनवाया था इसमें, और ताजमहल में भी आप देखेंगे पितरादूरा का प्रयोग व्यापक रूप से किया गया था। एक कला हुआ करती थी, ठीक है। कृत अल कल्पतऊ के लेखक लक्ष्मीधर लक्ष्मीधर भट्ट किस राजा के मंत्री थे? गोविंद चैल, गोविंद चंद गरवाड़, ठीक है। प्रसिद्ध गुलाम तुर्क अमीरों के संग चालीसा की स्थापना किसने की थी? इल्तुतमिश ने। अकबर के अकबर के अल्पायु होने के कारण 1556 से 1560 तक मुगल साम्राज्य के शासन की ज़िम्मेदारी किसके हाथ में थी? बैरम खां के हाथों में, पहले भी बता चुका हूँ। रेगुलेटिंग एक्ट की खामियों को दूर करने के लिए सत्रह सौ चौहत्तर में, सत्रह सौ चौरासी में कौन सा एक्ट पारित किया गया था? Pitt's India act. Ellora के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? कृष्ण प्रथम ने। ये राष्ट्रकूट शासक था। मौर्य काल में मार्ग कर वसूलने वाले अधिकारी को क्या कहते थे? शुल्काध्यक्ष, जो आप देखते हैं रोड टैक्स एक तरह से। मोहनजोदड़ो की जोदड़ो की खुदाई किस नदी के तट पर हुई? सिंधु। अकबर जिसे अपने जीवन काल में पूर्ण न कर सका परंतु उसे जहांगीर ने पूरा किया हुआ है, कौन क्या था? मेवाड़ की अधीनता। किस राजा के शासनकाल में अष्टप्रधान मंत्री परिषद हुआ करती थी? शिवाजी के। मुगल काल के प्रसिद्ध चित्र साइबेरियाई सारस का चित्रण किसने किया था? मंसूर ने। जालिम हुमायूं के नाम से प्रसिद्ध शासक किस देश का था? बहमनी वंश का। राजा की उत्पत्ति के विषय में प्रथम साक्ष्य किस ग्रंथ में मिलता है? ऐतरेय ब्राह्मण में। विशुद्ध मार्ग की रचना किसने की थी? बुद्ध घोष ने। संस्कृत के नाटकों में पट्टाक्षेप के लिए यवनिका शब्द का प्रयोग किया जाता है। यह किस भाषा का शब्द है? यूनानी भाषा का। ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों में झोम किसको कहा जाता है? लीनन के कपड़े को, ठीक है। बलबन ने दीवान ए अर्ज की स्थापना की थी। ये सैन्य विभाग हुआ करता था। याद रखिए दीवान ए अर्ज ये सैन्य विभाग था और किसने स्थापना की थी? बलबन ने। सुल, सुल्तान अलाउद्दीन के ने दक्षिण भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस में किस राज्य की स्थापना की थी? और इसकी राजधानी गुलबर्गा थी, बहमनी राज्य की। बंगाल के किस नवाब ने सत्रह सौ छप्पन में आक्रमण करके कलकत्ता पर कब्जा किया था? तो नवाब सिराजुद्दौला था। हुमायूं का मकबरा कहाँ है? दिल्ली में। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में। ईरानी भाषा के किस ग्रंथ की तुलना भारतीय ग्रंथ ऋग्वेद से की जाती है? जैन अवस्था से। जैन अवस्था की तुलना हमारे ग्रंथ जो है ऋग्वेद से की जाती है। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन से? त्रिनेत्र, बौद्ध संघ धम्म, ठीक है। राज्य के सप्तांग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? चाणक्य ने।
खुर्रम द्वारा दक्षिण भारत के सैन्य अभियानों में महत्वपूर्ण सफलता अर्जित करने के बाद जहांगीर ने उसे क्या उपाधि दी थी? शाहजहां की। किस मुगल सम्राट को जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था? औरंगजेब को। दिल्ली पर नादिर शाह एवं अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ था? मोहम्मद शाह के शासनकाल में। और क्लाइव के समय बंगाल की श्वेत विद्रोह हुआ था और इसे किसने और किसके लिए किया था? अंग्रेजी, अंग्रेज सैनिकों ने भत्ते के लिए। साइमन कमीशन ने शिक्षा के क्षेत्र में हुई विकास की समीक्षा के लिए किस समिति की स्थापना की थी? हरटांग समिति की। गीत गोविंद ग्रंथ के लेखक जयदेव के, के शासनकाल में दरबारी थे लक्ष्मण सेन के। किसके? लक्ष्मण सेन के। चारों आश्रमों को आश्रमों का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? ये आपको जवालोपनिषद में, ठीक है। सूत पिता किस धर्म का महत्वपूर्ण ग्रंथ था? बौद्ध, ठीक है। बुद्ध को किन तीन प्रमुख नामों से जाना जाता है? बुद्ध, तथागत और शाक्यमुनि नामों से, ये भी याद रखिए। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक कौन था? हरिसेन। दिल्ली सल्तनत में प्रणाली का प्रारंभ के, किस शासन ने किया शासक ने किया था? तो इल्तुतमिश ने। अरबी भाषा में लिखी गई पुस्तक तह तहकीकात हिंद किसकी कृति थी? अलवर्नी की। अकबर की भू राजस्व व्यवस्था के प्रवर्तक कौन थे? टोडरमल। जहांगीर। जहांगीर के शासनकाल में असमत बेगम, इतमादौला और आसफ खां किस गुट के प्रमुख सदस्य थे? नूरजहां के गुट के। सर्वाधिक हिंदू मनसबदार किस मुगल सम्राट के शासनकाल में थे? तो ए औरंगजेब के शासनकाल में। महात्मा बौद्ध ने किस शासन शासक के राज्यकाल में निर्वाचित प्राप्त किया था? अजात शत्रु के। भारत में पिछले सबसे पहले किस प्रकार के थे? तो नृत्य सलाका। और इतिहास के प्रसिद्ध सिकंदर द्वारा और दारा के युद्ध में सिकंदर और दारा कहाँ के राजा थे? एक क्रमशः आप देखेंगे यूनान और ईरान के हुआ करते थे। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों का सेनापति कौन था? सदाशिव भाऊ, राव भाऊ, ठीक है। दिल्ली सल्तनत का वह शासक कौन सा प्रथम सुल्तान था जिसने शुद्ध अरबी सिक्के और टका और जीतल जारी किए थे? तो ये था इल्तुतमिश। साइम हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ छिहत्तर में। साइमन कमीशन का वह कौन सा प्रथम सुल्तान था जो बाद में आप देखेंगे ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बनता है? तो ये था क्लेमेंट एटली। किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम के मंदिर स्थापित हुए? तो पल्लव राजवंश के दौरान। दीर्घ दीर्घ निकाय किस पिटक का खंड है? सूत पिटक का, बौद्ध ग्रंथ से। अशोक काल में आहूत बौद्ध संगति का अध्यक्ष कौन था? तो ये आप देखेंगे मोगलीपुत्र तिस्स। बनमाली एवं कालीबंगा में सैंधव संस्कृति के किन दो अवस्थाओं के अवशेष मिले हैं? एक तो हड़प्पा पूर्व, एक हड़प्पा कालीन संस्कृति के।
यवनिका किसके लिए प्रयोग किए जाने वाले यूनानी शब्द था? संस्कृत की संस्कृति के नाटकों में पटाक्षेप के लिए। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद प्रशस्ति लेख का लेखक बता चुका हूं, हरिसेन है। पाटलिपुत्र का पतन और कन्नौज का उद्यान गुप्त काल के किस चरण में हुआ था? अंतिम समय में। इतिहास में तूते तूती हिंद उपनाम अमीर खुसरो को दिया जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक का लोकप्रिय नाम क्या था? लाख बख्श। प्राचीन यवद्वीप का आधुनिक नाम क्या है? जावा। दक्षिण के अलावार तथा न्यूनार क्रमशः किस देवता के उपासक थे? विष्णु तथा शिव के। सल्तनत काल में बड़े पैमाने पर नहरों का निर्माण किसने कराया था? सुल्तान फिरोज फिरोज तुगलक ने। औरंगजेब ने शिवाजी को कैद कर किस शहर में रखा था? आगरा में। ठीक है। ऋग्वेद में किन दो तीर्थकरों का उल्लेख मिलता है? एक तो ऋषभदेव का, दूसरा अष्टनेमी का। भैरव किस समुदाय के प्रमुख आराध्य हैं? कपालिक संप्रदाय के। संगमकालीन दक्षिण भारत में भगवान कृष्ण की तुलना किस देवता से की जाती है? मेव देवता से। किस स्मृति से यह पता चलता है कि गुप्तकालीन न्याय व्यवस्था में न्याय के चार वर्ग थे? नारद स्मृति से। कल्पसूत्र के रचनाकार थे भद्रबाहु। दिल्ली सल्तनत का सुल्तान बनने से पूर्व इल्तुतमिश किस रूप में काम करता था? तो ये बदायूं का प्रशासक हुआ करता था। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार के लिए सहायक संधि का अनुसरण किस गवर्नर जनरल ने किया था? लॉर्ड वेलेजली ने। अमीर खुसरो की रचना खन, खनेज उल फतोह किस शासक के संबंध में जानकारी देता है? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में। अवदान कल्पलता ग्रंथ के रचनाकार कौन थे? क्षेमिंद। प्राचीनतम तमिल व्याकरण तोलकप्पियम के संगम की रच, रचित पुस्तक है द्वितीय संगम की। गुप्त वंश की प्रथम और अंतिम शासक कौन, शासक क्रमशः कौन थे? श्रीगुप्त तो पहले थे और लास्ट के विष्णुगुप्त थे। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? मेहरौली लोह स्तंभ कहाँ देखने को मिलेगा? ये ये दिल्ली में देखने को मिलेगा। दिल्ली आप अपनी राजधानी जानते हैं ना, वहीं। अगला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन किस राजवंश का अंतिम शासक था? तो ये था पुष्यभूति वंश का। कौन से? पुष्यभूति वंश का। सिकंदर की मृत्यु यानी कि डेथ के किस स्थान पर हुई थी? तो ये था बेबीलोन। ठीक है, बेबीलोन। और अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, प्रबल सेन ने चार अश्वमेध यज्ञ किए थे, वह किस राजवंश का था? तो ये वाकाटक वंश का। किसका? वाकाटक वंश का। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख कौन था? तो याद रखिए मीर बख्शी, मीर बख्शी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, नचिकेता और यम के बीच सुप्रसिद्ध संवाद उल्लेखित है कहाँ, किस उपनिषद में है ये? ये आपको देखने को मिलेगा कठोपनिषद में। ठीक है, अगला है, ऋग्वैदिक काल में शासन का प्रधान राजा होता था और जबकि उसकी सहायता करने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण पदाधिकारी कौन होता था? तो इसे पुरोहित कहते थे। क्या कहते थे? पुरोहित। सिंध पर मोहम्मद बिन कासिम ने पहली बार कब आक्रमण किया? सिंध पर मोहम्मद बिन कासिम ने पहली बार कब आक्रमण किया था? तो ये 711 ईस्वी में, यानी कि एडी में। हुमायूं नामा किसकी कृति है? गुलबदन बेगम की। हुमायूं नामा किसकी कृति है? गुलबदन बेगम की। दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा क्या थी? दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा फारसी थी। पंच सिद्धांतिका, बेहद संहिता और बेहद जातक किसकी रचनाएं हैं ये सभी? तो याद रखिए वह वराह मिहिर की ये सभी रचनाएं हैं। पंच सिद्धांतिका, बेहद संहिता और बेहद जातक ये सभी किसकी रचनाएं हैं? वराह मिहिर की। ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। क्षिप्रा नदी के किनारे बसा कौन सा नगर चंद्रगुप्त द्वितीय की पश्चिमी राजधानी रहा था? तो उज्जैन। और आप सभी जानते हैं ये उज्जैन एमपी वाला उज्जैन है। ठीक है, यहाँ महाकालेश्वर का मंदिर भी है, महाकुंभ भी लगता है यहाँ, समझ रहे हैं आप लोग। सातवाहन वंश में संरक्षिका के रूप में किन दो महिलाओं ने शासन किया? तो एक का नाम था नागनिका और दूसरी गौतमी। ठीक है, बौद्ध ग्रंथों में मिनेंडर को किस नाम से अभिहित किया गया है? तो यह मिलिंद। क्या है? मिलिंद। कला की शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी जाती है। गंधार शैली को, किसे? गंधार शैली को। देवी चंद्रगुप्तम की रचना कौन सी है, किसने की? तो ये विशाखा दत्त ने। देवी चंद्रगुप्तम की रचना किसने की थी? विशाखा दत्त ने। अर्धनारीश्वर की कल्पना हिंदू धर्म के किस मत में है? तो याद रखिए शैव मत में, यानी कि सिर्फ भगवान को आप जानते हैं उन्हीं में। पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गौरी को कथित रूप से आमंत्रित करने व सहायता देने के लिए किस शासक को देशद्रोही की संज्ञा दी जाती है? जयचंद को। आप देखते हैं कि ये कन्नौज का शासक था। और आप लोग ये भी जानते हैं कि जब इस तरह का कुछ मामला होता है तो कह देते हैं तुम बड़े जयचंद बन रहे हो, यानी कि देशद्रोही। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। 1206 में और 1290 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत पर किस वंश का शासन रहा है? तो याद रखिए गुलाम वंश का, 1206 से लेकर 1290 तक। और आप समझिए कि गुलामों ने भी, गुलामों ने भी हम, हमें गुलामी करवाई है एक तरह से। अकबर का राज्याभिषेक 14 वर्ष की आयु में हुआ था। यह कहाँ संपन्न हुआ था? तो याद रखिए कालानौर में। 14 साल में आप समझिए कि शासक बन गए, तो यहाँ 14 साल।
अगला है जहांगीर की डेथ यानी कि मौत के पश्चात नूरजहां ने किससे मुगल सम्राट घोषित किया था? तो ये था सहयार, ठीक है, याद रखिए। हिंदुओं के दो प्राचीनतम महाकाव्य कौन कौन से हैं? एक तो आप जानते हैं रामायण है, दूसरा आपका महाभारत है। रामायण और महाभारत। भारत आने वाला पहला चीनी यात्री कौन सा था? तो ये था फायान, ठीक है। बौद्ध ग्रंथों पर भाष्य प्रस्तुत करने के लिए चौथी बौद्ध सभा किसके शासनकाल में हुई थी? ये आपको मालूम होना चाहिए, कनिष्क के शासनकाल में हुई थी। 1175 ईस्वी से बारह बारह सौ छह ईस्वी तक भारत पर किस विदेशी शासक ने लगातार आक्रमण किया? तो याद रखिए ये कौन था? शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी, जिसे आप लोग मोहम्मद गौरी सामान्यतः कहते हैं। प्रसिद्ध इतिहास लेखक अलबरूनी का वास्तविक नाम क्या था? अबू रेहान मोहम्मद, ठीक है। दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान कौन था? इब्राहिम लोदी, जो आप जानते हैं कि पानीपत का युद्ध हुआ था उसी में बाबर के साथ। अवंत वर्मन द्वारा निर्मित लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित है? ये भुवनेश्वर में, आनंद वर्मन द्वारा, ठीक है, भुवनेश्वर में है, उड़ीसा में। मराठा साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक किसे माना जाता है? तो ऐसे माना जाता है बाजीराव प्रथम को, बाजीराव प्रथम को। जैन मतावलंबियों ने किस किस आम बोलचाल की भाषा को अपनाया था? प्राकृत, प्राकृत, ये आप लोग याद रखिएगा। सर्वप्रथम किस शासक के द्वारा चलाए गए सिक्कों पर बुद्ध की मूर्ति के बने होने के संकेत मिलते हैं? तो कनिष्क के, कनिष्क ने चलाए थे ये सिक्के, ठीक है। महाजनपदों में से किस महाजनपद की राजधानी का नाम गिरिव्रज था? तो मगध का। किसका? मगध। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में गुप्तचरों को क्या कहा गया है? गूढ़ पुरुष, गूढ़ पुरुष, ठीक है, ये याद रखिए। बिंदुसार की डेथ के बाद यानी कि मौत के समय अशोक कहाँ का वायसराय था? तो उज्जैन का। कहाँ का? उज्जैन, मध्य प्रदेश वाला उज्जैन। इस्लामी आचार विचार के कानून को क्या कहा जाता है? शरीयत। क्या कहते हैं? शरीयत। पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गौरी की सहायता करने के कारण किस शासक को देशद्रोही की संज्ञा दी जाती है? कन्नौज के जयचंद को। ये पीछे भी बात कर चुके हैं। कोणार्क यानी कि उड़ीसा का जो प्रसिद्ध सूर्य मंदिर है, इसका निर्माण किस किसके संरक्षक में हुआ था? नरसिंह वर्मन, नरसिंह प्रथम के, ठीक है। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी थी? तुर्की में। मुगल काल में जासूस और गुप्त सूचनाओं के संवाहक को क्या कहते थे? हर कारा, हर कारा।
शिवाजी को स्वतंत्र की स्वतंत्र की भाव की प्रेरणा किस किस से प्रदान की गई थी की थी? तो माता जीजाबाई और गुरु रामदास। शिवाजी के गुरु कौन थे? रामदास। वैशाली किस महाजनपद की राजधानी थी? वज्जी की। किसकी? वज्जी की। स्त्रियों को अविवाहित अविवाहित अवस्था में पिता विवाह के बाद पति और वृद्धावस्था में पुत्र के संरक्षण में रहने का निर्देश किस स्मृति में प्रदान किया गया है? तो यह है आपकी मनुस्मृति। कौन सी है? मनुस्मृति। पाटलिपुत्र में धनानंद ने से मगध का सिंहासन छीनने से पहले चंद्रगुप्त किस प्रदेश को जीत चुका था? तो याद रखिए सिंध और पंजाब को, दो को। ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा। कर्ण वंश की स्थापना वासुदेव ने की थी। इस वंश का अंतिम शासक कौन था? तो याद रखिए सुशर्मा। एक तो पहला आप लोगों को याद रखना है कि इसका संस्थापक कौन था या स्थापना किसने की थी, तो कर्ण वंश की स्थापना की थी वसुदेव ने। और अंतिम शासक कौन था? सुशर्मा। सुशर्मा। इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। रुद्र दामन के शासनकाल में कौन सा स्थल शिक्षा का प्रमुख केंद्र था? रुद्र दामन के शासनकाल में शिक्षा का प्रमुख स्थल कौन सा था? तो याद रखिए उज्जैनी। उज्जैनी आप जानते हैं, वही उज्जैनी। दिल्ली सुल्तनत की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय हुआ? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय सबसे ज्यादा सीमा फैली हुई थी। स्वतंत्र राजपूत राज्य मेवाड़ का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन हुआ? तो राणा कुंभा। राणा कुंभा। कालानौर में राज्याभिषेक के समय अकबर की क्या आयु थी? चौदह साल। कितना? चौदह साल। आप समझ सकते हैं कितनी थी। मराठा राज्य के स्वतंत्र शासक के रूप में सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में शिवाजी का विधिवत राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? रायगढ़ के किले में। रायगढ़ का जो दुर्ग है उसी में हुआ था। ठीक है। किस पेशवा के समय मराठा संघ की समस्त शक्ति पेशवा के हाथों में आ गई थी? तो ये बाजीराव प्रथम के। किसके? बाजीराव प्रथम के। भारत में भारत में ब्रिटिश व्यापारिक प्रतिष्ठानों की स्थापना हेतु आज्ञा प्राप्त करने के लिए अनेक बार आने वाला ब्रिटिश सम्राट जेम्स का पहला प्रतिनिधित्व कौन था? तो याद रखिए ये था विलियम हॉकिंस। कौन था? विलियम हॉकिंस। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त के रूप में इस्तिमरारी बंदोबस्त का सूत्रपात किस गवर्नर जनरल ने किया था? ये था लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस।
ठीक है, इसे याद रखिए। 1931 में महात्मा गांधी ने किस वायसराय के साथ बातचीत कर समझौता किया था? तो ये था लॉर्ड इरविन, लॉर्ड इरविन के साथ। अगला क्वेश्चन है, मेगास्थनीज की इंडिका से किस शासक और उसके दरबार शासन प्रबंधन तथा उस समय की सामाजिक अव्यवस्थाओं के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है? तो याद रखिए चंद्रगुप्त मौर्य से, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल की जानकारी मिलती है। ठीक है, पूर्व मुगल काल में भारत की यात्रा करने वाला इब्न बतूता किस देश का निवासी था? मोरक्को का। कहाँ का? मोरक्को का। मोहनजोदड़ो का सबसे महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल किसे माना जाता है? विशाल स्नानागार को। ठीक है, स्नान करने वाला घर। कल्पसूत्र नामक महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना किसने की थी? भद्रबाहु ने। किसने? भद्रबाहु ने। किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य को ब्रेसन और कुलहीन बताया गया, यानी कि निम्न जाति का? मुद्रा राक्षस में। अशोक के अभिलेख को पढ़ने में सर्वप्रथम अठारह सौ सैंतीस, इस डेट को भी याद रखिए, किस विद्वान ने सफलता प्राप्त की थी? जेम्स प्रिंसेप ने। ठीक है, 1175 ईस्वी से लेकर 1206 ईस्वी तक भारत पर किस विदेशी शासक ने लगातार आक्रमण किया था? तो ये था शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी ने। ठीक है, तारीख फिरोजशाही की रचना किसने की थी? जियाउद्दीन बरनी ने। किसने? जियाउद्दीन बरनी ने। अकबर ने इबादत खाना की स्थापना कहाँ की थी? तो फतेहपुर सीकरी में। ये कहाँ है? यूपी में देखने को मिलेगा। भारतीय भाषा शास्त्र का सर्वाधिक प्राचीन कौन सा है? अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी। प्रसिद्ध ऐतिहासिक पुस्तक मालविकाग्निमित्र के रचनाकार कौन थे? कालिदास। ठीक है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर किस काल की मंदिर कला का सर्वोत्तम उदाहरण माना जाता है? ये देवगढ़ याद रखिए झांसी के पास पड़ता है, गुप्तकालीन मंदिर कला का। भागवत मत की उत्कृष्ट और प्राचीनतम व्याख्या है भगवत गीता में। किसमें? भगवत गीता में। दिल्ली की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय में हुआ? तो मोहम्मद बिन तुगलक के। मोहम्मद बिन तुगलक के। दिल्ली का अंतिम हिंदू नवाब कौन था? हेमू। कौन था? हेमू। ब्रिटिश सम्राट सम्राट जेम्स ने अपने प्रतिनिधि के रूप में विलियम हॉकिंस हॉकिंस को किस प्रयोजन से भारत भेजा था? भारत में ब्रिटिश व्यापारिक प्रतिष्ठानों की स्थापना हेतु आज्ञा प्राप्त करने के लिए एक तरह से, ठीक है, यानी कि इजाजत लेने के लिए एक तरह से। प्रसेनजीत किस महाजनपद का एक विख्यात शासक था, चर्चित शासक था? तो याद रखिए कौशल महाजनपद का।
प्रसिद्ध शासक हर्षवर्धन किस राजवंश से संबंधित था? तो याद रखिए थानेश्वर के जो पुष्पभूति वंश था ना, राजवंश, उसी से संबंधित था। तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तो याद रखिए तुगलक वंशी नसरुद्दीन महमूद शाह के। आर्यों की भाषा संस्कृत थी और आर्यों के समय समाज में कौन कौन से वर्ण थे? तो इसमें आप देख सकते हैं ब्राह्मण था और क्षत्रिय था, वैश्य था, शूद्र, चार आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, सबसे नीचे शूद्र, फिर वैश्य, फिर क्षत्रिय, फिर ब्राह्मण। मौर्य सम्राट अशोक का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र में। कहाँ? पाटलिपुत्र। किस, किस प्राचीन भारतीय शासक को सौ युद्धों का विजेता माना जाता है? समुद्रगुप्त को। किसे? समुद्रगुप्त को। एक गुप्त वंश का शासक था। सोलंकी वंश के वंश के किस शासक के शासनकाल में महमूद गजनबी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था? तो ये था भीमसेन या भीम प्रथम ने। ठीक है, अगला है आपका नूर जहां की स्थापत्य कला की महत्वपूर्ण कृतियां कौन सी थी? तो जहांगीर का मकबरा और इत्मादौला का मकबरा, दोनों। ठीक है, नंदवंशीय नंदवंशीय राजा घनानंद ने एक प्रतिभाशाली ब्राह्मण का अप, ब्राह्मण का अपमान किया था, जो कालांतर में आपने देखा होगा उसके विनाश का कारण भी बनता है। उसका नाम क्या था? तो एक सामान्य नाम आप लोग उसका चाणक्य था, लेकिन उसे विष्णु गुप्त के नाम से भी जानते थे, ये आप लोग याद रखिए। बौद्ध शब्दावली में धर्मचक्र प्रवर्तन से एक प्रतिभाशाली से क्या निर्देशित होता है? बुद्ध का प्रथम उपदेश को आप लोग धर्मचक्र प्रवर्तन कहते हैं, जो सारनाथ में दिया था। ठीक है, भारतीय इतिहास में दिल्ली सल्तनत पर 1206 से लेकर 1290 ईस्वी तक किसका शासनकाल रहा है? तो ये दास वंश कह सकते हैं, गुलाम वंश कह सकते हैं आप लोग इनका। एक मुकुटधारी राजा को सदा धर्म की दृष्टि में रहकर शासन करना चाहिए, यह कथन किसका था? कृष्णदेव राय का। पांच सौ उनचास जातकों में मुख्य रूप से किसका वर्णन है? गौतम बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाओं का। अगला क्वेश्चन है, सैंधव सभ्यता के एक स्थल को स्तूप टीला की संज्ञा दी गई क्योंकि उस स्थल पर आप देखेंगे कि कुषाणकालीन स्तूप प्राप्त हुआ है। यह स्थल कहाँ है? मोहनजोदड़ो में। ऋग्वेद में सर्वाधिक सूक्त किन दो देवों के को संबंधित संबोधित है? एक तो आपका इंद्र, दूसरा है अग्नि। सांसारिक दुखों से मुक्ति हेतु बुद्ध ने किस मार्ग की बात की थी? अष्टांगिक मार्ग की। और इन रास्तों पर आप लोग चले जाएंगे तो शांति मिलेगी। स्त्रियों को अविवाहित अवस्था में पिता, विवाह के बाद पति और वृद्धावस्था में आप देखेंगे पुत्र के संरक्षण में रहने का निर्देश किस स्मृति में मिलता है? मनु स्मृति में। इसीलिए आप देखते हैं कि इसकी आलोचना इतनी होती है। कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी गई है? गंधार शैली को। फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित मध्यकालीन किस नगर को सिराज ए हिंदू हिंद उपाधि से नवाजा गया था? तो ये था जौनपुर। अकबर के इबादत खाने की स्थापना कहाँ हुई थी? फतेहपुर सिकरी में। किस मुगल शासक का राज्याभिषेक दो बार हुआ था? औरंगजेब का। किसका? औरंगजेब का।
महमूद गजनवी के भारतीय आक्रमण को अलबरूनी ने किसकी संज्ञा दी थी? जिहाद की, पवित्र युद्ध। कौन चीनी बौद्ध यात्री हेनसांग ने वातापी की यात्रा की? उस समय वहां का शासक कौन था? पुलकेशिन द्वितीय। पुलकेशिन द्वितीय। अजात शत्रु किस वंश का शासक था? हरेक वंश का, हर्यक वंश का। वेदों का अपूर्व अपुरुषीय पुरुषीय क्यों कहा जाता है? मान्यता के अनुसार इसकी रचना देवताओं द्वारा की है कि भगवान स्वयं आए होंगे, इसकी रचना कर गए होंगे। अस्तो मा सदमय कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से। पूर्व मुगल काल में भारत की यात्रा करने वाला इब्न बतूता किस देश का था? पीछे भी देख चुका हूं, मोरक्को। संपूर्ण वैदिक साहित्य को चार श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है, जो उसकी रचना को के चार चरण भी माने जा, जाने हैं। यह चार श्रेणियां कौन सी हैं? संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। ये आपको चार देखने को मिलेंगे। प्राचीन भारत में लिखे गए पहले महाकाव्य को के लेखक कौन माने जाते हैं? वाल्मीकि। ठीक है। अबू रेहान मोहम्मद किस इतिहास प्रसिद्ध का वास्तविक नाम है? ये अलवर्णी का माना जाता है, अलवर्णी का। 1206 से 1290 तक आपको बता चुका हूं कि दिल्ली सल्तनत पर किसका शासन रहा था? गुलाम वंश का। नूरजहां ने किसको इत-, इतमादौला की उपाधि प्रदान की थी? अपने पिता, जो इसका नाम था मिर्जा ग्यास बेग। ठीक है। मराठा राज्य के स्वतंत्र शासक के रूप में सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में शिवाजी का विधिवत राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था रायगढ़, रायगढ़ के दुर्ग में। ऐसे दो स्थानों का नाम आपको बताना है जहां सैंधव संस्कृति की दो अवस्थ-, दो दो अवस्थाएं हड़प्पा पूर्व और हड़प्पा कालीन संस्कृति के अवशेष मिले हैं। तो एक आप देखते हैं बनवाली है, दूसरा आपका कालीबंगा है, इनको याद रखिए। भारत का आइंस्टीन कहा जाता है और तुलना में मार्टिन लूथर किंग से की जाती है इसकी। कौन है वह? नागार्जुन। इसे भारत का आइंस्टीन कहते हैं और तुलना में इसकी तुलना मार्टिन लूथर किंग से भी की जाती है। ठीक है। सल्तनत कालीन किस शासक ने खलीफा की सत्ता स्वीकारने से इनकार कर स्वयं को खलीफा, खलीफा घोषित किया था? तो ये था मोहम्मद शाह खिलजी। भारत पर तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली की गद्दी पर कौन सत्तासीन था? नसरुद्दीन महमूद तुगलक। भारत में पूर्णतः इस्लामी परंपरा के आधार पर निर्मित प्रथम मस्जिद कौन थी? जमात खाना मस्जिद। अकबर ने अब्दुल रहीम को खान खाना की उपाधि किस उपलब्ध में प्रदान की थी? गुजरात में जो पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में ये विद्रोह हुआ था उसको, उसको सफलतापूर्वक दबाने के उपलक्ष्य में। किस मुगल सम्राट ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी दी थी? तो याद रखना है आपको जहांगीर ने। किसने? जहांगीर ने।
अगला क्वेश्चन है हमारा, धरती पर यदि कहीं स्वर्ग है तो यही है, यही है और कहीं नहीं। यह उक्त भारत की किस ऐतिहासिक इमारत में लिखी है? तो याद रखिए दीवाने खास, जो दिल्ली स्थित लाल किले में आपको देखने को मिलेगा। दीवाने खास जो दिल्ली में स्थित है आपका लाल किले में, इस पर लिखा क्या लिखा हुआ है? धरती पर अगर कहीं स्वर्ग है जिसकी आप लोग कामना करते रहते हैं तो यही है, यही है और कहीं नहीं है। ठीक है। चेतक नामक प्रसिद्ध ऐतिहासिक घोड़ा किस राजपूत राजा का था? तो आप सभी जानते होंगे राणा प्रताप का। किनका? राणा प्रताप का। और कभी-कभी मुझे लगता है कि छत्रसाल के पास भी एक घोड़ा था, उसका नाम क्या था? किस विदेशी राजा ने समुद्रगुप्त से अनुरोध किया था कि उसे भारत में बौद्ध विहार बनाने की अनुमति दी जाए? और ये कौन था? तो ये था श्रीलंका के बौद्ध राजा मेघवर्मन। और याद रखिए चेतक जो घोड़ा था, ये जहां तक मुझे है कि इसमें लग रहा है कि आपका राणा प्रताप दिया गया, लेकिन महाराणा प्रताप के पास था। ठीक है, किसके पास? महाराणा प्रताप। और उन्हीं का नाम हो सकता है कि राणा प्रताप भी हो या रख दिया हो, तो इसे भी आप लोग याद रख सकते हैं किसी भी तरह से। और आपने देखा होगा कि समुद्रगुप्त ने बौद्ध, बौद्ध गया में बौद्ध विहार बनाने की अनुमति भी दी हुई थी इसे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राजा टोडरमल ने उच्च कोटि का भूमि प्रबंधन किया था और जिसके कारण आप देखेंगे किसानों, राज्य और जनता सभी को फायदा हुआ था। राजा टोडरमल ने सर्वप्रथम सुधार के शासनकाल किस शासक के काल में किया था? ये शेर शाह के। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, दास प्रथा संपूर्ण सल्तनत में प्रचलित रही है, परंतु सर्वाधिक दास किस शास-, किस शासक के समय रहे हैं? फिरोज तुगलक के। किसके? फिरोज तुगलक के समय में सबसे ज्यादा दास आप देखने को मिलेंगे आपको। नृत्य करते नटराज की मूर्ति धातु ढालने की कला की चरम सीमा का प्रतीक है, या किसके काल का है? तो याद रखिए चोल वंश। कितने वंश हुए? सन 1565 में किस स्थान पर हुए युद्ध के पश्चात विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ? तो याद रखिए ये था राक्षसी तंगड़ी का युद्ध तालीकोटा में। ठीक है, समुद्रगुप्त के इलाहाबाद स्तंभ की प्रशस्ति के लेख के विषय की वस्तु किसने लिखी थी? ये हरिसेन ने। अहिल्याबाई किस शासक परिवार की थी? तो याद रखिए होलकर की। किसकी? होलकर की। रामचरितमानस के रचयिता संत तुलसीदास किस मुगल कालीन बादशाही के समकालीन थे? तो अकबर के समकालीन माना जाता है इन्हें। ठीक है, और याद रखिए रामचरितमानस के रचयिता कौन थे? तो याद रखिए तुलसीदास। इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है, बड़े सरल हैं लेकिन आ जाते हैं।
मिलिंद पन्हो पाली भाषा में लिखित प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है। इसमें इंडो ग्रीक राजा मिनांडर, जिन्हें आप लोग मिलिंद के नाम से भी जानते हैं, और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद का वर्णन है? तो नागसेन। ठीक है। आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने का जन्म कहाँ हुआ था? तो याद रखिए केरल के कलाड़ी गांव में, केरल में। केरल आप लोग देखते हैं दक्षिण भारत में। संगम साहित्य का मुख्य विषय क्या था? तो युद्ध और प्रेम, युद्ध और प्रेम। दिल्ली की गद्दी पर जब नसरुद्दीन तुगलक सत्तासीन हुआ यानी कि सत्ता पर बैठा, तब भारत पर किसने आक्रमण किया था? तैमूर लंग ने। किसने? तैमूर लंग ने। किस भारतीय को भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है? उसकी तुलना मार्टिन लूथर किंग से की जाती है। ये पीछे भी बात की हुई थी नागार्जुन की। चोल राजाओं में से किस तक ने, किसने एक ने सीलोन पर विजय प्राप्त की थी? राजेंद्र ने। किसने? राजेंद्र ने। इब्राहिम आदिल शाह को उसकी धर्म निरपेक्ष छवि के कारण उसकी मुस्लिम प्रजा उसे क्या कहकर पुकारती थी? जगत गुरु कहकर। संगमकालीन सर्वाधिक प्राचीन एवं पिछले देवता मुरुगन, और कलांतर में आप देखेंगे इसे क्या कहते हैं? सुब्रह्मन। ठीक है। तोल काप्पियम ग्रंथ का संबंध किस संगम काल से था? द्वितीय संगम काल से। गुप्तकालीन मंदिर कला की सर्वोत्कृष्ट उदाहरण के रूप में किस मंदिर का नाम लिया जाता है? तो याद रखिए दशावतार मंदिर है। कहाँ देखने को मिलेगा? झांसी के पास। गुप्तकालीन ग्रंथ पंचतंत्र की गणना विश्व के सर्वाधिक प्रचलित ग्रंथों बाइबल के बाद दूसरे स्थान पर की जाती है। और पंचतंत्र किसकी कृति थी, किसने इसकी रचना की थी? तो याद रखिए विष्णु शर्मा ने। विष्णु शर्मा ने। चोल मंदिर के प्रवेश द्वार को क्या कहा जाता है? गोपुरम। बलबन के दिए बलबन ने दीवान ए अर्ज की स्थापना की थी और याद रखिए सैन्य विभाग हुआ करता था। कई बार इस तरह का क्वेश्चन बन जाता है कि जो दीवान ए अर्ज था ये किस विभाग से संबंधित था? तो याद रखिए सैन्य विभाग था। और इसकी स्थापना किसने की थी? तो बलबन ने। दक्षिण में विजय प्राप्त करने वाला दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी। आप लोगों ने मूवी भी पद्मावती देखी होगी। लोधी वंश के किस शासक ने राजधानी को सर्वप्रथम दिल्ली से आगरा स्थानांतरित किया था? तो ये था सिकंदर लोधी। अलाउद्दीन द्वारा निर्माण कराया गया अलाई दरवाजा किसको, किसका प्रवेश द्वार था? कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का। स्वतंत्रता के पश्चात हड़प्पा सभ्यता के सर्वाधिक स्थल किस राज्य में खोजे गए? ये आपको गुजरात में देखने को मिलेगा, गुजरात।
ठीक है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर किस काल की मंदिर कला का सर्वोत्तम उदाहरण माना जाता है? तो याद रखिए गुप्तकालीन माना जाता है इसे, कि गुप्त शासकों के समय बनाया गया। सल्तनत काल का वह प्रथम शासक कौन था जिसने भूमि की नाप तो जोख कराई और राज्य की समस्त भूमि को खालसा भूमि के अंतर्गत कर लिया? तो ये था अलाउद्दीन खिलजी। कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। ऐसे पहले भारतीय कौन थे जिन्होंने जिन्हें अंग्रेजों ने किसी प्रांत का गवर्नर बनाया था? तो ये थे सत्येंद्र प्रसाद सिंघा। सत्येंद्र प्रसाद सिंघा। विजयनगर कृष्णदेव राय की रचना अमुक्त मालद का वर्ण के विषय क्या है? तो याद रखिए लोक प्रशासन और विदेश नीति। इनकी विदेश नीति आप समझ रहे हैं, बहुत पहले से चर्चा में रही, आज भी आप लोग विदेश नीति सुनते रहते हैं और इन आप लोग अंतर्राष्ट्रीय संबंध भी पढ़ते होंगे। गोलकुंडा के मुस्लिम राज्य का उदय किस प्राचीन हिंदू साम्राज्य के अवशेषों पर हुआ? तो ये था बारंगल, वारंगल। सिविल सेवाओं में भर्ती के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन किस वर्ष से शुरू हुआ था? ये अठारह सौ तिरपन की बात है। कब की? अठारह सौ तिरपन। कृष्णदेव राय ने अमुक्त माल्यद ग्रंथ की रचना किस भाषा में की थी? तो तेलुगु में। किसमें? तेलुगु में। मोहम्मद शाह तृतीय के शासनकाल में बहमनी साम्राज्य की यात्रा करने वाला विदेशी यात्री कौन था? तो ये था एथेनेसियस निकितिन। ठीक है, अगला है किस पल्लव शासक के शासनकाल में हिंसांग ने कांची की यात्रा की थी? तो इस समय इस यहाँ का शासक था नरसिंह वर्मन प्रथम। ठीक है, इसी के शासनकाल में आया था। बौद्ध संगतियों का आयोजन किस प्रयोजन से किया गया? बौद्ध की शिक्षाओं के समाकलन और विवादों के निपटारे के लिए। त्रिपिटक के अंग कौन कौन से हैं? एक तो आप देखते हैं ये बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई हैं और विनय सूत्र और अभिधम्म पिटक। ठीक है, अमीर खुसरो रचित, अमीर खुसरो द्वारा रचित खजैन उल फतूह किस शासन के शासक के संबंध में जानकारी देता है? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में आपको जानकारी देता है। दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा क्या थी? फारसी। क्या? फारसी। कौटिल्य के अर्थशास्त्र से किसकी महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है? तो याद रखिए मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था की, मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था की। और कौटिल्य आप जानते हैं किसकी अर्थशास्त्र इन्होंने लिखी। रत्नावली, रत्नावली हो गया, प्रियदर्शी का नागानंद, ये तीन प्रसिद्ध नाटकों की रचना किसने की थी? तो याद रखिए हर्ष ने। किसने? हर्ष ने। भारत की प्रथम विकसित सैंधव सभ्यता के संबंध में जानकारी प्राप्त करने का एकमात्र स्रोत क्या है? उत्खननों से प्राप्त अवशेष, नगरावशेष। ठीक है, अगला है दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सैनिकों को भी वेतन भू राजस्व के रूप में देने की प्रथा शुरू की थी? तो ये था फिरोज तुगलक ने। किसने? फिरोज तुगलक। अगला है मध्यकालीन किस नगर को शिवराज ए हिंद उपाधि से नवाजा गया था? तो ये था जौनपुर। कौन था? जौनपुर।
उत्तर प्रदेश में देखते हैं ना जौनपुर, उसी की बात की जा रही है। ईरानी राजपूत अब्दुल रज्जाक ने 1443 में किसके शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी? तो इस समय यहाँ राज्य था, राज था कृष्णदेव राय का। किसका? कृष्णदेव राय का। शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो याद रखिए औरंगजेब ने। किसने? औरंगजेब ने। कब की बात है? सोलह सौ सड़सठ की। किस शासक ने राजकीय अभिलेखों को खुदवाने की परंपरा शुरू कर भारतीय इतिहास को व्यवस्थित रूप प्रदान करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो मौर्य सम्राट अशोक ने। चौरासी हजार स्तूप आप लोग सुनते रहते हैं। मोहनजोदड़ो का सबसे महत्वपूर्ण स्थल कौन सा है? विशाल स्नानागार। मगध पर शासन करने वाला प्रथम गैर क्षत्रिय वंश कौन सा था? शिशुनाग वंश। किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त को वृषल और कुलहीन कहा गया है? मुद्रा राक्षस में। देखिए क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं, इस पर ज्यादा ध्यान मत दीजिएगा, क्या रिवीजन हो जाएगा। कनिष्क ने किस धर्म को राजा से प्रदान किया था? तो बौद्ध धर्म को। पुहार के व्यापारी को लन की कथा का वर्णन किस तमिल महाकाव्य में देखने को मिलेगा आपको? ये था आपका शिल्पाधिकारम में, ठीक है। हर्षवर्धन और चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय के बीच युद्ध किस वर्ष हुआ था? ये छह सौ चौंतीस ईस्वी की बात है, एडी की। पूर्व मुगल काल में भारत की यात्रा करने वाला इब्न बतूता किस देश का से आया था? मोरक्को से। कई बार बात कर चुके हैं इस पर। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो किस नदी द्वारा जुड़े हुए थे? सिंधु नदी से। भारत में सबसे बड़ा हड़प्पाकालीन स्थल था धौलावीरा, गुजरात में। पुनर्जन्म के सिद्धांत का प्रथम स्पष्ट साक्ष्य किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? यह बृहदारण्य उपनिषद से। गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के समीप लुम्बिनी वन में हुआ था। इस स्थल का आधुनिक नाम क्या है? रुम्मिनदेई, ठीक है। कल्पसूत्र नामक महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना किसने की थी? भद्रबाहु ने। मोहम्मद साहब के अनुसार कुरान की आयतें खुदा ने किसको दी थी? मूसा को, ठीक है। सिंधु सभ्यता का समूचा क्षेत्र किस आकार का था? त्रिभुज, त्रिभुजाकार, ठीक है। वैशाली किस महाजनपद की राजधानी थी? वज्जी की। मौर्यों के काल में साम्राज्य की राजधानी कौन थी, थी? पाटलिपुत्र। संगम काल में ओरार किन्हें कहा जाता था? जासूसों को। आज भी आप देखते हैं ना, जासूस जासूस दिखते रहते हैं, आपके आसपास भी मिलेंगे। अबू रहमान मोहम्मद किस इतिहास प्रसिद्ध लेखक का वास्तविक नाम था? अलवर्णी का। मिर्जा ग्यास बेग किस मुगल सम्राज्ञी के पिता का नाम था और जिनकी उनकी बेटी ने एतमाद उद दौला की उपाधि दिलवाई थी? नूर जहां ने, ठीक है। और आप आगे देखते हैं कि इनका मकबरा भी इन्हें ही बनवाया था। भारत के किन प्राचीनतम अभिलेख में पहली बार संस्कृत भाषा का प्रयोग हुआ था? तो ये था रुद्र दामन का जूना जूनागढ़ अभिलेख। उत्तर हड़प्पा अवस्था काल के चिन्ह किन नगरों से प्राप्त होते हैं? रंगपुर और रोजदी से।
किन सैंधव स्थलों से यज्ञीय वेदियां प्राप्त हुई हैं? तो लोथल से और कालीबंगा से। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ यज्ञ भी होते थे और आज भी आप देखते हैं यज्ञ होते हैं। ऋग्वेद में किस यज्ञ का वर्णन सर्वाधिक बार मिला है? सोम यज्ञ का। सोम एक पीने योग्य पदार्थ भी होता था जिसे आप लोग समझते हैं। किस स्थान पर महात्मा बौद्ध ने पांच सन्यासियों के साथ संघ की स्थापना की थी? सारनाथ में। पैगंबर मोहम्मद साहब ने के कहाँ को रवाना होने के दिन से हिजरी संवत की शुरुआत हुई थी? मक्का से मदीना। मक्का से मदीना। ये दोनों तीर्थ स्थल आप देखेंगे मुस्लिमों में का मुस्लिमों में काफी एक तरह से महत्वपूर्ण हो जाते हैं। भारत की प्रथम मुस्लिम सुल्तान कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। सैंधव स्थल चंदोदड़ो और कोटदीजी किस नदी के तट पर है? सिंधु नदी तट पर। ऋग्वेद में किस यज्ञ का वर्णन सर्वाधिक? इस पर बात कर चुके हैं, सोम यज्ञ। जैन धर्म के महत्वपूर्ण ग्रंथ जो संस्कृत में लिखा गया है, कल्पसूत्र। कल्पसूत्र आपका जैन धर्म से संबंधित है जो संस्कृत भाषा में लिखा गया है। कश्मीर के मार्तंड मंदिर का विनाश किसने किया था? ये सिकंदर शाह ने किया था। और अठा अगला है 1570 तक लगभग सभी राजपूतों राज्यों ने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली थी, परंतु किस एकमात्र राज्य ने उसकी अधीनता नहीं मानी थी? तो ये था मेवाड़। मेवाड़ मेवाड़ काफी प्रचलित रहा था। मुगल साम्राज्य के सम्राट के बाद सर्वोच्च न्यायाधिकारी होता था काजी उल कुजात। पृथ्वीराज चौहान तथा मोहम्मद गौरी के मध्य कितने युद्ध हुए? दो। कितने? दो। तराइन का पहला युद्ध, तराइन का दूसरा युद्ध। दिल्ली सल्तनत की एकमात्र सुल्तान रजिया बेगम इल्तुतमिया की पुत्री थी। वह किसके पश्चात दिल्ली की सुल्तान बनी थी? रुकनुद्दीन के बाद, ठीक है। और पहली आप समझ रहे हैं सुल्तान। बाबर के प्रथम आक्रमण के समय दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर कौन था? इब्राहिम लोदी। याद रखिए बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, ठीक है, 1526 की बात कर रहा हूं। तहकीक हिंद शीर्षक ग्रंथ की रचना किसने की थी? अलवर्णी ने। वैदिक साहित्य में अर्थ अथर्ववेद को क्या कहा गया है? ब्रह्मादेव। किस ग्रंथ से पता चलता है कि अशोक ने कश्मीर में वितास्ता नदी के किनारे श्रीनगर नामक नगर की स्थापना की थी? राजतरंगिणी। और याद रखिए आप लोग, श्रीनगर आप जानते हैं, अभी उसी की बात की जा रही है। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सैनिकों को भी वेतन भू राजस्व के रूप में यानी कि भूमि के रूप में देने की प्रथा शुरू की थी? तो ये था फिरोज तुगलक ने। किसने? फिरोज तुगलक ने। तारीख फिरोज शाही की रचना किसने की थी? जियाउद्दीन बर्नी ने। अगला है कैप्टन हॉकिंस और सर थॉमस ने किस मुगल शासन के संबंध में विस्तृत चर्चा की थी?
तो यह है जहांगीर के संबंध में। सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ तक फैला हुआ था? तो ये आप देखेंगे पंजाब हो गया, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। भारत में भी देखने को मिले था और पाकिस्तान में भी। हड़प्पा सभ्यता के लोग समाज के प्रमुख किन चार वर्गों में विभक्त थे? विद्वान और योद्धा, व्यापारी, सैनिक, ठीक है। महात्मा बौद्ध का जन्म कब का माना जाता है? पांच सौ तिरसठ बीसी का, ईसा पूर्व का। चित्राक्षर लिपि किस काल की लिपि थी? सैंधव काल की। विज्ञानवाद के प्रमुख आचार्य कौन थे? वसुबंधु। चोल, पांड्या और चेरों के संबंध में जानकारी मुख्यतः कहां से प्राप्त होती है? संगम साहित्य से। मेहरौली अभिलेख से किस सम्राट के विषय में जानकारी मुख्यतः मिली है? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के। चंद्रगुप्त इस अभिलेख पर आपको देखने को मिलेगा, इससे लगा लिया जाता है अंदाज कि चंद्रगुप्त द्वितीय का होगा। भारत के सर्वश्रेष्ठ सर्वप्रथम राष्ट्रीय शासक के रूप में जाना जाता है चंद्रगुप्त मौर्य को, ठीक है। शंकराचार्य ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? अद्वैत वेदांत का, अद्वैतवाद का, ठीक है। विक्रमांक देव चरित किसकी रचना थी? ये विल्हड़ की, और राजतरंगिणी भी इसी की थी। सल्तनत काल में दीवान ए अर्ज कौन सा विभाग था? सैन्य विभाग। मुस्लिम ग्रंथ ग्रंथ हदीस का विषय क्या था? मोहम्मद साहब के कथनों, तथ्यों, उनके जीवन से संबंधित कथाओं का संग्रह। जैन धर्म के ग्रंथों की मुख्य भाषा क्या थी? प्राकृत भाषा। बिंबिसार किस वंश के थे? हर्यक वंश के। ऋग्वेद में सबसे अधिक मंत्र किस देवता की स्थिति में लिखे गए? इंद्र की स्थिति में, यानी कि इंद्र प्रमुख देवता हुआ करते थे इस समय। उतबी फिरदौसी और अलबरूनी किस सुल्तान के समकालीन विद्वान थे? महमूद गजनबी के दरबार में। चोल वंश का प्रथम शासक करिकाल। बहमनी साम्राज्य का वह कौन सा शासक था? दो दुष्टता और निसंगता निसंसता के लिए इतिहास में जालिम नाम से जाना जाता है अलाउद्दीन हुमायूं। इतिहास प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा कहां से प्राप्त हुआ था? गोलकुंडा की खान से। नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? घनानंद। यूनानी राजपूत मेगास्थनीज को किस यूनानी शासक ने भारत भेजा? सेलुकस निकेटर ने। सेलुकस निकेटर ने। दिल्ली सल्तनत के किन किन वंशों ने शासन किया? तो दास या जिसे आप लोग गुलाम वंश कह देते हैं, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोधी वंश, ये सभी दिल्ली सल्तनत के वंश हैं, ठीक है। मध्यकाल की बात कर रहा हूं। खालसा का प्रारंभ किस सिख गुरु ने किया था? गुरु गोविंद सिंह ने। किस पेशवा की डेथ यानी कि डेथ के पश्चात यानी कि मौत के बाद पेशवा का पद वंशानुगत हो गया था? तो बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु के बाद, ठीक है। 1943 में देश के किस भाग में भयंकर अकाल पड़ा, जिसमें लगभग आप देखेंगे तीस लाख लोग मौत के मुंह में चले गए थे। बंगाल की बात की जा रही है, बंगाल में अक्सर देखा गया। हड़प्पा सभ्यता के किस पुरास्थल को सिंध का बाग या मृतकों का टीला कहा गया है? मोहनजोदड़ो को। मैकियावेली की प्रिंस की तुलना भारत के किस ग्रंथ से की जाती है? कौटिल्य के अर्थशास्त्र से। अशोक के शासनकाल की अवधि क्या रही है? ये दो सौ तिहत्तर से आपकी दो सौ बत्तीस के आसपास मानी जाती है। पुष्टि मार्ग के दर्शन का प्रतिपादन किसने किया? वल्लभाचार्य ने। सम्राट कनिष्क ने शक संवत का प्रारंभ किया अठहत्तर ईस्वी में, ठीक है, शक संवत की बात हो रही है। जैन धर्म में कुल, कुल कितने तीर्थ तीर्थकर थे? चौबीस। सभी धार्मिक आर्यवं, आर्यवंशी अपनी मूल उत्पत्ति किस राजा से मानते थे? मनु वैवस्वत से। बहमनी तथा विजयनगर राज्य के मध्य किस प्रदेश को लेकर संघर्ष हुआ था? रायचूर का द्वाग द्वाब। दिल्ली के सुल्ताना सुल्तान एवं चालीसा के दल के बीच संघर्ष किसी मृत्यु के बाद हुआ था? तो इल्तुत इल्तुतमिश की डेथ के बाद, मौत के बाद, ठीक है। राजा बनने से पूर्व वह अंग का राज्यपाल था, उसे कनिक के नाम से भी जाना जाता था। यह कथन मगध के किस शासक से संबंधित है? अजात शत्रु से। विशाल सांडों की जुड़वा पैरों वाली विशिष्ट प्रकार की मेंढ मेंढ मूर्तियां किस सैंधव स्थल में प्राप्त हुई हैं? कालीबंगा से। भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाला प्रथम आचार्य कौन थे? रामानुज। सामान्य परिस्थितियों में स्त्री धन के उत्तराधिकारी प्रथम अधिकार किसका था? पुत्रियों का। तो आप समझ सकते हैं कि महिलाओं की स्थिति अच्छी रही होगी। दासों की मुक्ति का विस्तृत निरूपण सर्वप्रथम मिलता है नारद स्मृति में। मिर्जा राजा जय सिंह द्वारा सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर के घेरे के समय कौन सा यात्री उपस्थित था? वर्नियर। उन्नीसवीं शताब्दी में भारत सरकार की आय का सबसे प्रमुख साधन क्या था? भू राजस्व। आज भी तो आप देखते हैं हमारे राजा हमसे कर वसूलते रहते हैं। अच्छा अच्छा, देखिए आप लोग कि आपके जो सामान रहते हैं इनडायरेक्ट टैक्स दबा के ले रहे हैं। हेनसांग ने किस प्रदेश में जैन धर्म को समृद्ध स्थिति में देखा? बंगाल। मराठा राज्य संघ को निर्णायक पराजय देने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड हेस्टिंग्स। और पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजे पहाड़, ये कथन किसका था? कबीर का। इसे भी याद रखिए, कथन दे देगा आपसे, पूछ लेगा यह कथन किसका था। ऋग्वेद में युद्ध के लिए प्रयुक्त शब्द क्या है? गविष्टि। नानाघाट, नासिक एवं सांची के अभिलेख किस राज परिवार का उल्लेख करते हैं? सातवाहन। कालजयी रचना जीवन चिंतामणि किस मत से संबंधित है? जैन धर्म से, जैन मत से। किस सिख गुरु द्वारा गुरुमुखी लिपि का प्रारंभ किया गया था? गुरु अंगद द्वारा। वसुचरित के लेखक कौन थे? रामराज। गुलाब से इत्र निकालने की तकनीक का आविष्कार किस मुगल सम्राट या सम्राज्ञी को ने किया था? तो असमत बेगम ने, बेगम ने, ठीक है। पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठा सेना का संचालन कौन कर रहा था? सदाशिव राव भाऊ।
अक, तीसरे की बात हो रही है सत्रह सौ इकसठ, ठीक है। अकबर की उदारवादी धार्मिक नीति का किस लोकप्रिय सूफी सिलसिला द्वारा प्रतिरोध करने का प्रयास किया गया? नक्शबंदी सिलसिला द्वारा। मालविकाग्निमित्र किसका ग्रंथ है? कैसा ग्रंथ है? नाट ग्रंथ, ठीक है। कालिदास, कालिदास रचित मेघदूत में वर्णन है वियोग श्रृंगार का, जो बिछड़ने की बात होती है ना उसी की की जा रही है। हर्षवर्धन एवं बतापी के चालुक्य वंशीय शासक पुलकेशिन द्वितीय के बीच हुए युद्ध का वर्णन किस अभिलेख में पाया जाता है? ऐहोल अभिलेख में। किस मुगल शासक के लिए एक भाग्यशाली सैनिक किंतु असफल साम्राज्य साम्राज्य निर्माता कहा गया है? बाबर के लिए। सिद्धार्थ गौतम बुद्ध के जीवन की किस घटना को महानिष्क्रमण महान महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है? तो ये घर छोड़ने की घटना को, ठीक है, जब घर से निकलते हैं। भारतीय भारतीय इतिहास में कौन सा वंश पित्त हत्ता हंता वंश के नाम से, यानी कि पिता की हत्या करने वाले हर एक वंश में आप देखेंगे इसमें कि एक अपने बाप की हत्या करता है राजगद्दी के लिए, उसका बेटा उसकी हत्या कर देता है। कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद दिल्ली और ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद अजमेर का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। भक्ति आंदोलन को अग्रणी नेतृत्व प्रदान करने वाले महाराष्ट्र के चार प्रमुख संतों का उल्लेख कौन से हैं? तुकाराम, नामदेव, ज्ञानेश्वर और रामदास। किस पल्लव राज राज ने मत विलास फैशन की रचना की थी? ये थे महेंद्र वर्मन ने। नागार्जुन किसके दरबार में वेदांतिक एवं वैज्ञानिक थे? कनिष्क के दरबार में। महमूद गजनबी के किस राजकवि ने शाहनामा लिखा? फिरदौसी ने। हंटर कमीशन की गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Ripon. Lord Ripon. प्राचीन भारत में किस शब्द का प्रयोग ऐसी विधवा के लिए किया जाता था जिसका पुनर्विवाह हो जाता है? पूतर्भू, ठीक है, पूतर्भू। पर अगला है, प्राचीन भारत में विद्वान ब्राह्मणों को दान दिए जाने वाले करमुक्त ग्रामों को क्या कहते थे? अग्रहार। वज्रयान बौद्ध धर्म में बौद्ध बोधिसत्व की संगिनी को कहा जाता है तारा। कुमार संभव में किसके जन्म की कथा वर्णित है? कार्तिकेय। सती पिता का अभिलेख साक्ष्य कहाँ से मिलता है? 510 ईस्वी की बात है, ये भानुगुप्त की एरन अभिलेख, ये आपको मध्य प्रदेश के सागर में देखने को मिलेगा। राजतरंगी के अनुसार निर्वाचन द्वारा सिंहासन प्राप्त करने वाला राजा कौन था? गोपाल। आप समझ सकते हैं कि चुनाव हुआ था। शिवाजी के काल में पर राष्ट्र मामलों के अधिकारी मंत्री को की दया संज्ञा थी सुमंत। इसमें इलाही मोहम्मद नामक रहस्यवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किस सूफी संत ने किया था? ये थे ख्वाजा मीर दर्द।
ऐसे समय जब कोई व्यक्ति भूमि प्राप्त करता है वह उससे उसमें से आधिकारिक निचोड़ता है और गरीब मजदूर उसे छोड़कर अन्यंत पलायन कर जाते हैं। यह कथन किसका था? वर्नियर का। किसका? वर्नियर का। कई बार कथन पूछ लेता है, कथन दे देगा, उसमें से आपसे पूछेगा ये किसका कथन है। वह कौन हिंदू चित्रकार था जो जहांगीर द्वारा ईरान के शाह अब्बास प्रथम का छायाचित्र बनाने के लिए भेजा गया था? तो ये था बिशन दास। एलोरा की गुफाओं में ब्राह्मण हो गया बौद्ध जैन मंदिर, विहारों और चैत्यों का निर्माण किस वंश के शासनकाल में हुआ था? तो ये राष्ट्रकूट वंश के। अगला है सीमांत क्षेत्र के वह उग्र निवासी जिन्होंने महमूद महमूद गजनवी और मोहम्मद गौरी के दोनों के लिए समस्याएं पैदा की थी। ये था खोखर जाति। मोहम्मद गौरी की हत्या भी इन्हीं ने की थी ना बाद में। बहमनी राज्य में सद जहां किस विभाग का मुखिया होता था? धार्मिक और न्यायिक मामले। बलबन आम जनता में क्यों प्रसिद्ध था? तो रक्त और लोहे नीति के कारण। तो रक्त और लोहे नीति के कारण। वासुदेव कृष्ण ने भगवत गीता में अपनी सभी शिक्षा देते समय किसको संबोधित किया? अर्जुन को। मराठा काल में चौथ से क्या आशय था? तो याद रखिए दूसरे राज्यों से लिया जाने वाला एक कर हुआ करता था। शाहजहां के नाम से शासक बनने के से पहले शहजादे के रूप में शाहजहां का क्या नाम था? तो ये था खुर्रम। क्या था? खुर्रम। हुमायूं का अर्थ भाग्यवान, परंतु वह एक अत्यधिक दुर्भाग्यशाली व्यक्ति था। वह जीवन भर ठोकर खाता रहा और ठोकर खाकर ही उसकी डेथ हुई, यानी कि मौत हुई। यह कथन किसकी थी? स्टैनली लेन स्टैनली लेन पूल का। ठीक है, इन्होंने कहा था हुमायूं के बारे में। अगला है फतुहात ए आलमगिरी, जो इस्लामी कानून की सहायता है, कि लेखक कौन थे? ईश्वरदास। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी और उसने विद्वान हसन निजामी को संरक्षण दिया। उसने दो मस्जिदें भी बनवाई, कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद दिल्ली में और अढ़ाई दिन का झोपड़ी ये अजमेर में। भारत में इस्लामी पद्धति पर आधारित पहली मस्जिद किसे माना जाता है? तो याद रखिए कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद को, दिल्ली वाली को। ठीक है, मंगोलों का मुकाबला मुकाबला करने के लिए बलबन ने एक सैन्य विभाग को पुनर्गठित किया था। इस विभाग का क्या नाम था? दीवान ए आरिज। महमूद के दरबार में अलवर्नी, फिरदौसी और उतबी जैसे इतिहासकार विद्वान थे। फिरदौसी द्वारा लिखित प्रसिद्ध ग्रंथ का नाम क्या था? तो याद रखिए शाहनामा। गौतम बुद्ध ने युवावस्था में मनुष्य की चार अवस्थाएं, वृद्धावस्था, रोग और मृत्यु और सन्यासी को देखा। और ये चार अवस्थाएं बौद्ध धर्म में क्या कहलाती हैं? चार महाचिन्ह। और आप समझते हैं कि जिंदगी की यही सच्चाई भी है। घनानंद नंदवंश का अंतिम राजा था। इसके काल में भारत में पर किस यूनानी शासक ने आक्रमण किया था? तो सिकंदर का।
सिंगली बौद्ध ग्रंथ दीपवंश और महावंश के अनुसार अशोक ने अपने कितने भाइयों की हत्या कर सिंहासन प्राप्त किया था? तो निन्यानवे भाइयों की। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसके, किसने और कब की थी? दंती दुर्ग ने सात सौ तिरपन ईस्वी के आसपास। किस वर्ष गजनबी ने गुजरात में स्थित शिव के प्रसिद्ध मंदिर पर आक्रमण कर उसे नष्ट किया था? तो ये आपका दस सौ पच्चीस के ईस्वी के आसपास। इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक का दमाद व उत्तराधिकारी था। इल्तुतमिश को निश्चित रूप से तुर्कों द्वारा उत्तर भारत की विजयों का वास्तविक संगठन कर्ता माना जा सकता है। उसकी शासन अवधि क्या थी? तो ये 1211 से लेकर बारह सौ छत्तीस के आसपास रहा था। ठीक है। और दिल्ली से दौलताबाद, दिल्ली से दौलताबाद राजधानी परिवर्तन के बाद मोहम्मद तुगलक ने राय पिथौरा और सीरी के मध्य में एक नगर बसाया था, उसका नाम क्या था? जहांपनाह नगर। 1526 में पानीपत के मैदान में बाबर से युद्ध हुआ, जिसमें आपने देखा होगा इब्राहिम लोदी की हार होती है। और इतिहास में यह युद्ध किस नाम से जानते हैं? पानीपत के प्रथम युद्ध के। भारत का वह पहला मुस्लिम शासक कौन था जिसने अपने सिक्कों या अभिलेखों में फारसी के साथ साथ नागरी लिपि का भी उपयोग किया? तो ये था शेरशाह सूरी, नागरी लिपि, देवनागरी। चौथ और सरदेशमुखी वसूल करने के पीछे शिवाजी का मुख्य उद्देश्य क्या था? वे अपने वित्तीय स्रोतों का अनुपूरक चाहते थे। विजयनगर नरेश कृष्ण देव राय की रचना अमुक्त माल्यद का वर्ण विषय क्या है? लोक प्रशासन और विदेश नीति, इस पर बात कर चुके हैं। गुजरात को दिल्ली सल्तनत का एक समृद्धतम प्रांत माना जाता था। इसकी समृद्धि के कारण क्या थे? इसके समृद्ध बंदरगाह और हस्तशिल्प। बंदरगाह आज भी आप देखते हैं महत्वपूर्ण रहता है। महात्मा बौद्ध के समकालीन मगध के दो राजाओं के नाम कौन से? एक तो बिंबिसार था, एक अजात शत्रु। सिकंदर के आक्रमण के समय नंदवंश का शासक कौन था? घनानंद। भारत में शकों की दो शाखाएं शासन कर रही थी, एक तक्षशिला और मथुरा में उत्तरी शाखा थी। नासिक उज्जैन में कौन सी शाखा थी? पश्चिमी शाखा। मथुरा कला के अंतर्गत किस धर्म के देवताओं की मूर्तियां बनती थी? बौद्ध, जैन और ब्राह्मण, तीनों धर्मों से संबंधित। चाणक्य कौन था और उसके प्रसिद्ध ग्रंथ का क्या नाम था? यह किस भाषा में लिखा गया था? तो आप सभी जानते हैं कि चाणक्य नंदों के विनाश का नियोजन, नियोजक और चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री या गुरु कह सकते था, और उसने संस्कृत भाषा में अर्थशास्त्र लिखा था। कलिंग कहाँ की इस मौर्य नरेश के कलिंग युद्ध लड़ा था? तो याद रखिए कलिंग महानदी और गोदावरी के बीच उड़ीसा का एक भू क्षेत्र हुआ करता था और अशोक महान ने इस कलिंग का युद्ध लड़ा था। और इसके बाद आप देखते हैं उसने अपना हृदय परिवर्तन हो जाता है, योद्धों को त्याग देता है, और ये भी मौर्य वंश का पतन का कारण ये भी माना जाता है एक।
कौन सा दिल्ली सुल्ताना सुल्तान अपने बाजार नियंत्रण के लिए सबसे अधिक प्रसिद्ध है? बाजार नियंत्रण के लिए सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या था? अलाउद्दीन खिलजी। विजयों के लिए प्रबंधन और दक्ष सेना का रखरखाव। उस कवि का नाम आपको बताना है जो चित्तौड़ के घेरे के समय अलाउद्दीन खिलजी के साथ क्या था। कवि अमीर खुसरो था इसके। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा रणथंभौर पर आक्रमण का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो रणथंभौर के अवैध दुर्ग पर अधिकार पाना। उलेमा से क्या तात्पर्य है और शासन पर उसका प्रभाव क्या पड़ता था? उलेमा आप सभी जानते हैं कि मुस्लिम धार्मिक व्यक्ति होता है और शासन पर उस बहुत प्रभाव पड़ता था। इन्होंने इन्होंने अपने प्रभाव से शासन को मुस्लिम धर्म सापेक्ष करवा रखा था। आज भी तो आप देखते हैं कि इस तरह के धर्म गुरु होते हैं जो किसी भी धर्म के हों, भड़काते रहते हैं, एक धर्म से दूसरे धर्म को लड़ाते रहते हैं। भक्ति आंदोलन के प्रमुख संतों के नाम आपको बताना है। रामानंद हो गए, कबीर हो गए, रामानुज हो गए, दादू, गुरु नानक, वल्लभाचार्य, चैतन्य। क्या पूछ लेता है आपको? चार ऑप्शन दे देगा और आपसे पूछ लेगा कि आपको भक्ति आंदोलन के इनमें से कौन संत है या नहीं है, तो आपको बताना होगा। अकबर के समय की चित्रकला के विकास हेतु विभाग का अध्यक्ष कौन था, उसे क्या उपाधि दी गई थी? चित्रकला विभाग का अध्यक्ष अब्दुल समद को बनाया गया था, उसे सीरी कलम की उपाधि दी गई थी। हड़प्पा संस्कृति किस युग की देन है और उस समय का उल्लेख कीजिए जब वह अपनी फल फूली फली फूली और हड़प्पा काल किस प्रकार निर्धारित किया गया? तो हड़प्पा संस्कृति आद्य इतिहास की तामपाषाणिक युगीन संस्कृति थी और इसका उत्कर्ष काल 2003 से लेकर, माफ करिए, ये आप देखेंगे 2350 से लेकर 1750 के आसपास माना जाता है। कार्बन डेटिंग पद्धति से मिसप्रिंटिंग हो जाती है, छोड़िए। सैंधव लिपि के बारे में आप क्या जानते हैं? तो सैंधव लिपि चित्रात्मक लिपि थी जो दाईं से बाईं लिखी जाती थी। अभी तक इसे पढ़ा नहीं गया है, इसलिए आप देखते हैं इस समय के बारे में जानकारी इकट्ठी करना मुश्किल होता है। जब आप समझिए जो उस समय जो लिखी जा रही भाषा उसको आप समझ ही ना पाए, दाएँ से बाएँ। मैं कवि हूँ, मेरा पिता चिकित्सक है और मेरी माँ पिसनहारी है। सबका पेशा अलग अलग होते हुए लाभ हेतु हम मवेशियों को पालते हैं। यह उपयुक्त कथन किसका था? कबीर का। याद रखिए ऋग्वेद में एक ऋषि के द्वारा ये कहा गया था और जो भारत में किस मतलब ऋग्वेद ऋग्वैदिक काल की सामाजिक व्यवस्था को चित्रित करता है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा।
महाकाव्य काल में ईश्वर आराधना की किस मार्ग की खोज की गई? भक्ति मार्ग की। किसकी? भक्ति मार्ग की। बौद्ध में किस मगध नरेश ने लिच्छवियों को पराजित किया था और लिच्छवियों की राजधानी कहाँ थी? अजात शत्रु ने लिच्छवियों को पराजित किया था और जिनकी राजधानी हुआ करती थी वैशाली। क्या? वैशाली। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? जैन धर्म में क्या जैन धर्म के दिगंबर और श्वेतांबर संप्रदाय में अंतर आपको बताना है। दिगंबर संप्रदाय में मोक्ष प्राप्ति हेतु अनासक्ति और नग्नता को आवश्यक माना गया है, जबकि श्वेतांबर में आप देख रहे होंगे कि नग्नता को आवश्यक नहीं माना गया है। समझ रहे हैं आप लोग, श्वेत वस्त्र धारण करते हैं वो। किस सम्राट में ने देव ना, नाम प्रिय की उपाधि धारण की और इसका क्या नाम अर्थ होता था? तो अशोक ने। ठीक है, मौर्य ने देव नाम, अशोक मौर्य ने देव देवा नाम प्रिय की उपाधि धारण की थी और जिसका एक तरह से अर्थ होता था देवताओं का प्रिय। किस साक्ष्य से स्पष्ट होता है कि गुप्त काल में चंडाल नगर से बाहर रहते थे और नगर में प्रवेश करते समय लकड़ी बज, लकड़ी बजाते हुए चलते थे, जि, जिससे कुलीन मनुष्य उससे बच सके, यानी कि ये छुआछूत था। फाह्यान की यात्रा विवरण से आपको मिलेगा। गुप्त काल में यह विद्वान ने विद्वान ने सिद्ध किया है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है और उसने शून्य का सिद्धांत भी दिया। ये महान गणितज्ञ आर्यभट्ट, आप समझिए जो हम लोगों ने पहले ही व्याख्या दे दी थी, दुनिया बाद में व्याख्या दे रही है। दिल्ली के निकट तुगलकाबाद का संस्थापक कौन था और उस संस्थापक का उत्तराधिकारी कौन हुआ? तो तुगला तुगलकाबाद का संस्थापक गयासुद्दीन तुगलक था, उसका उत्तराधिकारी मोहम्मद बिन तुगलक हुआ। खुतबा क्या था और इसका महत्व क्या होता था? खुतबा उस व्याख्यान को कहते थे जो दोनों ईदों और जुम्मे की नमाज के समय पढ़ा जाता था और इसमें खुदा की स्तुति और मोहम्मद साहब की प्रशंसा के उपरांत समकालीन बादशाह का वर्णन होता था उस समय। सबसे सूफी सिलसिला कौन सा था और इसके संस्थापक कौन थे? तो याद रखिए सबसे पहले चिश्ती सिलसिला और जिसके संस्थापक थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। बुद्ध का मौलिक नाम क्या था? सिद्धार्थ। प्रसिद्ध कांस्य नर्तकी की किस स्थान से प्राप्त हुई है? मोहनजोदड़ो से। सम्राट अशोक के संरक्षण में कौन बौद्ध संगीति संपन्न हुई थी? तृतीय बौद्ध संगीति। खजुराहो के मंदिर निर्माण किन शासकों ने कराया था? चंदेल शासकों ने। ये खजुराहो आपका एमपी में पड़ता है, छतरपुर छतरपुर जिले में। मोहम्मद गजनवी के आक्रमण के समय कौन सा मुस्लिम विद्वान भारत में आया था? अलवर्नी। दिल्ली सल्तनत राज्य का विस्तार किस शासक के समय सबसे अधिक था? मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। किस मुगल शासक के समय मुगल साम्राज्य का साम्राज्य का विस्तार सबसे अधिक था? तो ये औरंगजेब था। हजारा राम मंदिर किस विजयनगर शासक के काल में बना था? तो कृष्णदेव राय के शासनकाल में।
किसके शासनकाल में मुगल चित्र कथा अपने चरमोत्कर्ष पर थी? तो याद रखिए जहांगीर के शासनकाल में। हिजरी संवत कब प्रारंभ हुआ? 622 ईस्वी में। मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार के निकट विशाल कक्ष की छत कितने स्तंभों पर आश्रित थी? तो ये 20 स्तंभों पर। मैगस्थनीज के अनुसार जनसाधारण के लिए दूसरे निषेध थे असत्य। किस सात, सातवाहन शासक ने शक नहवान के सिक्कों को पुनः जारी किया था? तो ये था गौतमी पुत्र सातकर्णी। सर्वप्रथम किस उपनिषद में ब्रह्म ब्रह्मचार, गृहस्थ और वानप्रस्थ और संन्यास आदि चार आश्रमों को वर्णन मिलता है? जबाल उपनिषद में। और आज सोचिए, आजकल तो ये चार जो भी अवस्थाएं रही हैं भूल चुके हैं। उस समय आप सोचिए कि एक फिक्स समय रहता था कि यहाँ आपको वन में निकल जाना है, संन्यास ले लेना है। संगम काल के किस साहित्य से संगमकालीन चिकित्सा के विकास की जानकारी मिलती है? मणि मेखले से। अकबर ने दस्तूर उल अमल की घोषणा कब की थी? पंद्रह सौ बयासी में। शाहजहां शाहजादे के रूप में शाहजहां का क्या नाम था? खुर्रम। तुर्क तुर्कों द्वारा प्रथम बार वास्तविक चाप का प्रयोग किस मकबरा में किया गया था? तो बलबन के मकबरा में। ऋग्वेद का छठा मंडल किस ऋषि को समर्पित है? भारद्वाज भारद्वाज ऋषि को। पुनर्जन्म से संबंधित पिता का वर्णन किस उपनिषद में मिलता है? तो यह है बृहदारण्य उपनिषद में। अगला है सम्राट अशोक का एक लघु शिलालेख भब्रू में है। किस राज्य में है? राजस्थान में। जयपुर में आप देखेंगे इस शिलालेख की खोज 1840 में कैप्टन वार्ट ने की थी। गुप्त साम्राज्य के किस शासक को हिंसांग ने शक्रादित्य का एक तरह से उपाधि दी थी, शक्रादित्य, तो ये कुमार गुप्त द्वितीय को। बदायूं में स्थित निर्मित हौज ए सम्मी का निर्माण सल्तनत काल के किस शासक ने करवाया था? इल्तुतमिश ने। मुगल काल में परगने की खजांची को क्या कहते थे? फौजदार, पोतदार, फौजदार। अकबर ने इबादत खाने में सभी धर्मों के लोगों को प्रवेश की अनुमति किस वर्ष दी थी? 1578 के आसपास। लॉर्ड हार्डिंग का भारत शासनकाल क्या रहा है? 1844 से 1848। मैं निश्चित पूर्वक कह सकता हूं कि 1765 से चौरासी तक ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार से अधिक भ्रष्ट, झूठी और बुरी सरकार संसार के किसी भी सब देश में नहीं थी। यह कथन किसका था? लॉर्ड कॉर्नवालिया ने हाउस ऑफ कॉमन्स में कहा था। तो आप समझिए अंग्रेज ही बुराई कर रहे थे अपने अपनी शासन की, तो समझ सकते हैं क्या स्थिति रही होगी। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ? ये याद रखिए 1856 की बात है, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग के समय। आप समझिए कि इसमें क्या दे दिया गया उन्होंने, 1956। मिसप्रिंट हो जाता है, आप लोग समझदार हैं, गलती हो जाया करे तो नीचे बता दिया करिएगा, आप लोग महान हैं।
शाहजहां के पुत्रों में सर्वाधिक उदार दृष्टिकोण रखने वाला और वेदों की कुरान की तरह पवित्र मानने वाला कौन था? दारा शिकोह। महान इसलिए बोला है कि आपके पास 24 घंटा आपके हाथ में फोन है, आप कुछ भी खोज सकते हैं। अशोक द्वारा उत्कीर्ण कराए गए किस अभिलेख में कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है? तेरहवें अभिलेख में। चंद्रगुप्त के दरबार में राजदूत बनाकर मेगस्थनीज को किसने भेजा था? सेलुकस निकेटर ने। मोहनजोदड़ो की खुदाई खुदाई किस नदी के तट पर हुई थी? सिंधु नदी के। सम्राट कनिष्क किस धर्म का अनुयायी था? महायान बौद्ध धर्म में। पूर्व का सिराज कहकर भारत के किस नगर का स्मरण किया जाता है? जौनपुर का। किस संप्रदाय के अनुयायियों को इष्ट देव भैरव हैं? कपालिकों के। कश्मीर स्थित मार्तंड मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ललितादित्य मुक्तापीड ने। सर्वप्रथम किस उपनिषद में ब्रह्माचार, गृहस्थ और वानप्रस्थ और संन्यास का चार आश्रमों का वर्णन मिलता है? जबालो उपनिषद, पहले भी बता चुका हूँ। कौन सा हड़प्पाकालीन नगर पशुपालक का एक बहुत बड़ा केंद्र था? नैसदी। और जब सबसे पहले धातु अस्तित्व में आई तो यह प्रयुक्त की गई थी बर्तन बनाने के लिए। सिंधु सभ्यता के उत्तर छोर और दक्षिण छोर के बीच की दूरी 1400 किलोमीटर बताएं है। बताएं इन छोरों पर कौन कौन से स्थल स्थित हैं? रहमान टेरी और भगवत भगवत भगत राय। ठीक है। अशोक के गंधार और लदमान के लेख किस लिपि में लिखे थे? अरमाइक लिपि में। प्रसिद्ध तमिल ग्रंथ तोल कप्पियम के लेखक तोल कप्पियर थे। ये इस ग्रंथ से भी कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं। चोल शासकों द्वारा प्रसारित स्वर्ण मुद्राओं का सामान्य नाम क्या था? कलुंज या फिर पौन। मौर्योत्तरकालीन मौर्योत्तरकालीन शासक पुष्यमित्र शुंग ने कौन सी उपाधि धारण की थी? सेनानी की। ऋग्वेद में ईशान नाम से संबोधित किया गया समिति के सभापति को। मौर्य साम्राज्य के नगरीय प्रशासन में एक मंडल होता था जिसमें तीस सदस्य होते थे। मंडल समितियों में विभाजित था और समितियों की संख्या क्या थी? छह। मौर्योत्तर काल में अधिकांश शिल्पी किस जाति के थे? शूद्र जाति के। गुप्त वंश का वह कौन सा शासक था जिसने अपनी पुत्री का विवाह बकाटक के शासक रुद्रसेन से कर देते थे? ये था चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। जब रुद्रसेन की मृत्यु हो जाती है तब चंद्रगुप्त ने वकाटक साम्राज्य पर अप्रत्यक्ष रूप से अपना आधिपत्य जमा लिया था। और आप समझिए, राजा बनने के लिए, साम्राज्य जोड़ने के लिए, तोड़ने के लिए शादी करते रहते थे। ठीक है, आज भी तो आप देखते हैं नेताओं में होती रहते हैं। नेताओं में सल्तनत काल में स्वतंत्र कृषि विभाग की स्थापना किस सुल्तान ने की थी? मोहम्मद तुगलक ने। विजयनगर साम्राज्य का तुलुवंशीय शासक कृष्णदेव राय ने किस प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना की थी? अमुक्त माल्यद की। अकबर ने जजिया नामक कर गैर मुस्लिम जनता से व्यक्ति के रूप में वसूला जाता था, किस बंद किस वर्ष बंद किया था? पंद्रह में। मुगल काल में धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति की अनुदान के रूप में दी जाने वाली भूमि को क्या कहते थे? मदद ए माल। जहांगीर ने किस चित्रकार को नादिर उल अल उसकी उपाधि धारण दी थी? तो उस्ताद मंसूर को। यह दुर्लभ पशुओं, बिरले पक्षियों और अनोखे पुष्पों का चित्रकार हुआ करता था। मोहम्मद सालेह द्वारा रचित किस ग्रंथ में शाहजहां के अंतिम दो वर्षों की जानकारी मिलती है? अमल ए सालेह।
सम्राट अकबर ने किस किसको शेरे कलम की उपाधि दी थी? तो याद रखिए अब्बू अब्बू मद को। चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किस नदी के किनारे हर्षवर्धन को पराजित किया था? तो नर्मदा नदी के किनारे। अजंता गुफाओं में अंकित चित्र क्या दर्शाते हैं? भगवान बुद्ध और उनकी जीवन के जीवन वृत्त घटनाओं को। चांद बीबी जिसे जिसने बरार को अकबर को सौंपा था, कहाँ की शासक थी? अहमदनगर की। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ छिहत्तर में। भारत में रेल यातायात का आरंभ किस गवर्नर जनरल ने किया था? लॉर्ड डलहौजी ने। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. कुतुबुद्दीन कुतुब मीनार का मुख्य भाग किसने बनवाया था? इल्तुतमिश ने। कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू किया था, लेकिन उसकी डेथ होने के बाद इल्तुतमिश ने उसे पूरा करवाया। कांची के मुक्तेश्वर मंदिर और वेंकट पेरुमल मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? पल्लव वंश के नंदी वर्मन ने। प्राचीनतम सिक्कों को क्या कहा जाता था? आहट सिक्के, आहत सिक्के। विश्व दुखों से भरा है यह सिद्धांत महात्मा बुद्ध ने कहाँ से ग्रहण किया था? उपनिषद से। और भरा भी है। चोल काल में ब्राह्मणों को दी गई मुक्त भूमि को क्या कहते थे? चतुर्वेद वेदी मंगलम। ठीक है। बंगाल का कौन सा कौन सा राजवंश कन्नौज के त्रिकोणात्मक संघर्ष में भागीदार था? पल्लव पाल वंश। ठीक है। विजयनगर के चौथे राजवंश अरावीडु वंश की स्थापना तिरुमल ने कब की थी? किसने? तिरुमल ने की थी 1570 में। नगर इतनी पूरी तरह उजड़ गया कि नगर की इमारतें, महल और आसपास के इलाकों में एक बिल्ली या कुत्ता तक नहीं बचा। सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा राजधानी स्थानांतरण के बारे में एक कथन किसने किया था? कहा था जियाउद्दीन बर्नी ने कहा था ये। भूमि की माप के आधार पर भू राजस्व का निर्धारण और प्रति विश्वा उपज का आकलन सबसे पहले किस सुल्तान द्वारा किया गया था? अलाउद्दीन खिलजी के अधीन। किसके नेतृत्व में उन्नीस सौ सैंतालीस में अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन का आयोजन हुआ था? महात्मा गांधी के। शिशुनाग वंश के किस शासक के, के समय वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया? कालाशोक के समय। कालाशोक, ठीक है। उस मुगल महारानी का नाम बताना है जिसका नाम फरमाना और सिक्कों पर आपको लोगों को अंकित देखने को मिलेगा, नूर जहां। हाइड स्पीच का युद्ध यानी कि जिसे आप लोग झेलम का युद्ध कहते हैं, ये पाँच तीन सौ छब्बीस बीसी में होता है। किसके मध्य हुआ था? सिकंदर और राजा पुरु के मध्य। पानीपत के तीसरे युद्ध में मराठों की ओर से लड़ते हुए मरने वाला मुसलमान सेनानायक कौन था? इब्राहिम गर्दी। इब्राहिम गर्दी। बौद्ध गया में स्थित वह बौद्धि वृक्ष जिसके नीचे बौद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, किस शासक द्वारा कटवाया कटवाया गया था? गौड़ के राजा थे शशांक द्वारा। शशांक द्वारा। इसे याद रखिएगा, ये भी पूछ लेता है कई बार।
वह स्तंभ कहाँ है जिस पर अशोक का शांति संदेश और समुद्रगुप्त की सैन्य विजय का विवरण मिलता है? प्रयाग में। सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी? मोहम्मद हुसैन को। शेरशाह की मृत्यु उसकी उसकी अपनी अंतिम विजय के समय हो गई थी, कलिंजर के घेरे के समय। एमपी में पड़ता है कलिंजर, यूपी एमपी के बॉर्डर। किस मुगल सम्राट में 1717 की ईस्वी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में कर मुक्त व्यापार करने के आज्ञा आज्ञापत्र प्रदान किया था? फर्रुखसियर ने। चोल शासकों के समय बनी प्रतिमाओं को में सर्वाधिक विख्यात कौन सी प्रतिमा है? नटराज शिव की कांसे की प्रतिमा। मेहरौली अभिलेख से किस सम्राट के विषय में जानकारी मिलती है आपको? चंद्रगुप्त द्वितीय के विषय में। आजीवक संप्रदाय का संस्थापक कौन था? मक्खाली गोसाल। किस शासक को बदायूनी से इस्लाम विरोधी कहा गया? बदायूनी ने अकबर को। तौल कप्पियम क्या है? संगमकालीन व्याकरण ग्रंथ। शतपथ ब्राह्मण ब्राह्मण के रचयिता कौन थे? याज्ञवल्क्य। ज्ञान की मोक्ष ज्ञान ही मोक्ष मार्ग है का सिद्धांत किसने दिया था? रामानुज दर्शन में का। अकबर के समय गोंडवाना गोंडवाना की स्थिति स्त्री शासिका थी, महिला शासिका राणा दुर्गावती। एमपी की बात की जा रही है, मध्य प्रदेश। अकबर के नवरत्नों में सर्वाधिक बुद्धिमान व्यक्ति कौन था? मुल्ला दो प्याजा। मितमेल अभिनव भारत संगठन के संस्थापक कौन थे? वी डी सावरकर, जिनके नाम पर आप देखते हैं कि राजनीति रोटियां सिकती रहते हैं। बंकिम चंद्र चटर्जी ने किस उपन्यास में संथाल विद्रोह का वर्णन किया था? आनंद मठ में। कौन संधि ने पेशवा बाजीराव द्वितीय के स्वतंत्र अस्तित्व को समाप्त कर दिया था? बसेन की संधि थी। मौर्य प्रशासन में तीन सदस्यों का एक मंडल होता था और मंडल में छह समितियां थी और यह किस क्षेत्रीय इकाई की प्रशासनिक व्यवस्था को चलाते थे? नगर को। चिटगांव सस्ता का लूट कांड का नेतृत्व किसने किया था? सूरसेन साहब ने। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? अकबर ने। ठीक है, 1830 के बाद अकबर द्वितीय ने, अकबर ने नहीं, अकबर द्वितीय ने। किस ग्रंथ को द्वय के नाम से आप लोग जानते हैं? कुमार पाल चरित को। फिरोज तुगलक ने बड़ी संख्या में संख्या में तांबा और चांदी के मिश्रण से निर्मित सिक्के जारी करवाए थे, जिन्हें कहा जाता है अद्धा और बिक। जलाली नाम के चौकोर आकार का रुपया किस मुगल शासक ने चलाया था? अकबर ने। एडवर्ड टेरी नाम यूरोपीय यात्री किस मुगल शासक के शासनकाल में भारत आया था? जहांगीर। 1888 में इलाहाबाद में हुए कांग्रेस के चौथे अधिवेशन में सदस्यों की संख्या कितनी थी? 1248। प्रथम नियमित ट्रेड यूनियन 1918 में मद्रास में टेक्सटाइल लेबर यूनियन नाम से किसके द्वारा शुरू किया गया था? वीपी वाडिया द्वारा। मुस्लिमों एवं भूस्वामियों के चुनाव क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन का प्रावधान किस ब्रिटिश अधिनियम के द्वारा दिया गया था? मार्ले मिंटो सुधार जो 1909 का था। लैनपून ने किसके विषय में कहा था कि उसका नाम का अर्थ है कि भगवान, पर उसका जीवन दुर्भाग्य की कहानी रहा है। इतिहास में किसी भी सम्राट का ऐसा विरोधाभासी नाम नहीं है। हुमायूं के विषय में कहा था ये, क्योंकि ये भड़बड़ाता हुआ मर गया। प्राचीन भारत के कौन से अभिलेख प्रथम पठित अभिलेख हैं? अशोक के अभिलेख। ठीक है, जेम्स प्रिंसेप पढ़ता है, आप देखते हैं अठारह के पास।
किस वेद की विफलाद और शौनक नामक दो शाखाएं हैं? तो याद रखिए ये अथर्ववेद की हैं। ठीक है, एक है आपकी विप्लाद और दूसरी आपका शौनक। सर्वप्रथम किस इतिहासकार ने सैंडोकोटस और एंडोकोटस नामों का चंद्रगुप्त के साथ स्थापित किया था? तो याद रखिए सर विलियम जोन्स ने। ऐसा माना जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के ये दोनों नाम थे। अबू रहमान मोहम्मद किस इतिहास प्रसिद्ध लेखक का वास्तविक नाम है? तो याद रखिए अलवर्णी का माना जाता है। 1336 में स्वतंत्र विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो याद रखिए दो भाई थे हरिहर और बुक्का, इन दोनों ने की थी। ठीक है, बौद्ध धर्म की किस शाखा में ने शाकाहार पर अधिक बल दिया? तो याद रखिए महायान ने, शाकाहारी, समझ रहे हैं। तुगलक वंश का प्रथम और अंतिम शासक कौन था? तो याद रखिए इसमें प्रथम था गयासुद्दीन तुगलक और अंतिम था महमूद। अगला क्वेश्चन है तारीख फिरोजशाही की रचना किसने की थी? तो याद रखिए जी जियाउद्दीन बर्नी ने। किसने? जियाउद्दीन बर्नी ने। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, हजारा स्वामी मंदिर का निर्माण विजयनगर साम्राज्य के किस शासक ने किया था? तो ये था कृष्णदेव राय। सम्यक विश्वास, सम्यक ज्ञान और सम्यक कर्म नामक त्रिरत्न का उल्लेख है महावीर की शिक्षाओं से संबंधित है, यानी कि जैन धर्म में। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख कौन होता था? तो याद रखिए मीर बख्शी। किस मुगल शासक के शासनकाल में स्थापत्य कला अपनी चरम सीमा पर पहुंच गई थी? तो ये था शाहजहां। शाहजहां। वास्को डी गामा ने भारत का समुद्री मार्ग उत्तर मानसा और अंतर अंतरीप होकर ढूंढा और सबसे पहला पहुंचा तो कालीकट। कालीकट, ठीक है, याद रखिए। चौदह सौ अंठानवे की बात की जा रही है। गंधार शैली किन राजाओं के शासनकाल में विकसित हुई? तो कुषाण शासकों के। Royal Asiatic Society of Bengal के संस्थापक कौन थे? Sir William Jones. मध्यकालीन भारत में किस शासक ने सड़क निर्माण हेतु ख्याति प्राप्त की थी? शेरशाह सूरी ने। मोहम्मद गौरी ने किस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया था? तो याद रखिए तराइन के द्वितीय युद्ध में। तराइन का जो पहला युद्ध हुआ था इसमें मोहम्मद गौरी जीता था, लेकिन दूसरे में हार गया था। कौन हिंदू राजा हर चौथे वर्ष प्रयाग में अपना सारा धन दान कर देता था? तो ये था हर्षवर्धन। खानवा के युद्ध में परा, पराजय से मेवाड़ की सत्ता को बहुत आघात पहुंचा। इस युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? बाबर। ठीक है, जो पहले जो पहला पानीपत का युद्ध होता है उसी की बात की जा रही है, वही बाबर है।
इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच 1526 में। सिकंदर के सेनापति सेलुकस निकेटर और मौर्य सम्राट जो चंद्रगुप्त मौर्य के बीच युद्ध कब हुआ था? तो याद रखना है 305 बीसी में, ईसा पूर्व। बोधिसत्व किसे कहते हैं? मोक्ष प्राप्त करने वाले वे व्यक्ति जो मुक्ति के बाद भी मानव जाति को उस, उसके दुखों से छुटकारा दिलाने के लिए प्रयत्नशील रहते हैं, इन्हें कहते हैं आपको। मेहरौली स्तंभ लेख किसका और उसे दिल्ली कौन लाया था? तो याद रखिए मेहरौली स्तंभ लेख चंद, यानी कि संभवतः माना जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य से द्वितीय, माफ करिए, चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित है, और जिसे आप जानते हैं कि फिरोज शाह तुगलक ने दिल्ली मंगवाया था, ठीक है, मेहरौली में। अमोघ वर्ष प्रथम किस वंश का शासक था और उसने किस ग्रंथ की रचना की थी? तो ये याद रखिए राष्ट्रकूट वंश से संबंधित है और इसने कवि राजमार्ग की रचना की थी। सोमनाथ का मंदिर कहाँ है? और उस पर आपने देखा होगा कि महमूद गजनवी का आक्रमण हुआ था और उस समय वहां का शासक कौन था? तो याद रखिए सोमनाथ आपका काठियावाड़ गुजरात में पड़ता है और 1225 में महमूद गजनवी ने इस पर आक्रमण किया था और यहाँ का शासक था उस समय भीमदेव, ठीक है। मोहम्मद गौरी भारत से वापस जाते समय अपना साम्राज्य किसे सौंप गया था? तो याद रखिए कुतुबुद्दीन ऐबक को। चौथ और सरदेशमुखी ये क्या थे? तो याद रखिए मराठों द्वारा वसूले जाने वाले कर होते थे, जिसमें आप देखेंगे चौथ राजस्व का चौथा भाग और सरदेशमुखी में आप देखेंगे राजस्व का दसवां भाग वसूल, दस परसेंट वसूल किया जाता था। शाहजहां द्वारा निर्मित दो प्रमुख मस्जिदों के नाम कौन से हैं? एक तो आपका मोती मस्जिद आगरा में और दूसरी जामा मस्जिद दिल्ली में, ठीक है। अकबर ने प्रार्थना गृह का निर्माण कहाँ करवाया था और यह किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिए ये प्रार्थना गृह निर्माण फतेहपुर सिकरी में करवाया था और यह इबादत खाना के नाम से जाना जाता था। खानवा के युद्ध का क्या महत्व था? तो याद रखिए इस युद्ध में बाबर ने राणा सागर को राणा सागर को हराकर समस्त उत्तर भारत पर अपना प्रभुत्व स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन है, सातवीं सदी के प्रारंभ में किस शैव संत ने सर्वप्रथम तमिल साहित्य के लिए संगम शब्द का प्रयोग किया? तो याद रखिए ये था तिरुनावुक्करासु नयार, अप्पार भी कहते हैं इसे। इबादत खाना के विषय में आप क्या जानते हैं? अकबर द्वारा निर्मित एक भवन था जहां आप देखें कि अपने नए धर्म दीन ए इलाही के अनुयायियों के साथ चर्चा करता था। कौन? अकबर। वह चालुक्य राजा कौन था जिसने हर्षवर्धन को नर्मदा के तट पर पराजित किया था? तो याद रखिए पुलकेशिन द्वितीय था। विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था में शिष्ट क्या हुआ, क्या था? तो याद रखिए भू राजस्व।
किस दिल्ली सुल्तान किस दिल्ली सुल्तान ने घोषणा की थी कि राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता है? तो ये था, याद रखिए, अलाउद्दीन खिलजी ने। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था। एक तो आप देखेंगे कन्नौज में, दूसरा आपका प्रयाग में। दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों में से कौन नहर प्रणाली का जनक माना जाता है? तो गयासुद्दीन तुगलक को नहर प्रणाली का जनक मानते हैं। माउंट आबू के दिलवाड़ा के मंदिर किस स्थापत्य कला की उच्च कोटि का नमूना है? तो याद रखिए भारत के जैन स्थापत्य कला का। और ये माउंट आबू का जो दिलवाड़ा मंदिर है ये आपका जैन धर्म से संबंधित है। सत्रह सौ उनतालीस में किसने राजधानी दिल्ली के निवासियों का कत्लेआम हुक्म दिया था? तो नादिर शाह ने। ठीक है, याद रखिए। प्रसिद्ध ग्रंथ ललित विस्तर या ललित विस्तार का संबंध किस धर्म से है? बौद्ध धर्म से। वत्स महाजनपद आधुनिक उत्तर प्रदेश के प्रयाग के पास पड़ती है और तथा काशी जनपद के दक्षिण पश्चिम में था। इसकी राजधानी यमुना तट के तट पर अवस्थित कौशाम्बी थी। आज इसे किस नाम से आप लोग को जानते हैं? कौसम। किस मुगल शासक ने आमेर के राजपूत शासक जय सिंह को मिर्जा राजा सवाई की और अजीत सिंह को महाराणा प्रताप की महाराणा की उपाधि दी थी व इजारेदारी प्रथा भी शुरू की थी? तो याद रखिए ये था जहांदार शाह। रणजीत सिंह की संरक्षिका का नाम क्या था? सदा कौर। दुर्गाराम मंछा मंछा राम शिक्षित गुजरात गुजरातियों के एक छोटे समूह का नेता था जो 1830 के दशक में समकालीन समाज का प्रभावशाली आलोचक था। और 1844 में इन्होंने कहा मानव धर्म सभा की स्थापना की थी? तो सूरत में। ये सूरत आपका गुजरात में ही पड़ता है। 10 जनवरी 1790 को बंगाल के गवर्नर ने 10 वर्ष पर बंदोबस्त करने की बात उठाई थी और 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे को भूमि राजस्व का स्थायी बंदोबस्त बनाया गया था। यह किस गवर्नर जनरल के समय हुआ था? तो ये था लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, याद रखिए उसे। लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य ने की थी? तो याद रखिए हैदराबाद ने। कौन सा विदेशी ग्रंथ ऋग्वेद से साम्यता रखता है? तो याद रखिए जिंद अवेस्ता। चतुर्विस्ती सहस्ती संहिता किस महाकाव्य को कहा जाता है? रामायण को। सूत्र ग्रंथों में पुनर्विवाह करने वालों को पुनर्भव कहा गया है और द्वितीय विवाह से उत्पन्न संतान को क्या कहते थे? पौनभाव। 2825 ईसा पूर्व में किस पर्सियन सम्राट ने सिंधु क्षेत्र को जीतकर अपने साम्राज्य का एक प्रांत बना दिया था? तो याद रखिए था डे, डेरियस पिथम। कौन सा? डेरियस पिथम। पिथम।
ये 2800 नहीं होगा, याद रखिए 522 के आसपास होगा, क्योंकि 2800 में तो आप देख रहे हैं कि उस समय तो कहाँ ये सब था। कुल 108 उपनिषदों में से कितने वैदिक साहित्य के नाम माने जाते हैं? तो याद रखिए प्रथम बारह को। महात्मा बौद्ध के समय अवंती जनपद का शासक कौन था? तो याद रखिए था चंड प्रद्योत महासेन। चौबीस चौबीसवें तीर्थकर महावीर का प्रतीक क्या था? सिंह। ग्यारह इकहत्तर दशमलव चार मीटर ऊंची कुतुब मीनार, जिसे आप जानते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रारंभ किया था और इसे इल्तुतमिश ने पूरा किया था, किस सूफी संत को अर्पित है? तो ये था कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी को। अमीर खुसरो की प्रसिद्ध पुस्तक मिफ्ताह उल फतेह किससे संबंधित है? जलालुद्दीन के अभियानों से। इटली वेनेशिया के यात्री निकोलो डे कांटी ने किसके शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य का भ्रमण किया था? तो देवराय प्रथम के। किस सिख गुरु ने गुरु लिपि लिपि की शुरुआत की थी? तो याद रखिए जो दूसरे गुरु गुरु अंगद ने, ठीक है। जहांगीर के शासनकाल में प्रचलित पद द्वस्पा और सियास्पा का अर्थ क्या होता था? घुड़सवार की संख्याओं को दर्शाता था एक तरह से, दो और तीन घोड़ों वाले। सिखों के नेता वीर बंदा बैरानी को किस मुगल बादशाह ने पराजित किया था? तो बहादुर शाह प्रथम ने। मुर्शिदाबाद कब तक बंगाल की राजधानी के रूप में स्थापित रहा? तो याद रखिए सत्रह सौ तिहत्तर तक। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में निर्णायक विजय के लिए मार्किस की उपाधि किस अंग्रेज को मिली थी? लॉर्ड वेलेजली को। सन ये आप देखिए 200 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी के मध्य विदेशी मूल का प्रमुख साम्राज्य किस वंश का था? कुषाण वंश का। उपलब्ध रेडियो कार्बन तारीखों के अनुसार भारतीय उपमहाद्वीप में ज्ञात प्राचीनतम कृषिगत बस्ती मेहरगढ़ है, जबकि भारत में सिंधु क्षेत्र से बाहर ज्ञात सर्वाधिक प्राचीन बस्ती कौन सी है? बालाथल, ठीक है। अशोक की डेथ के बाद मौर्य साम्राज्य की पश्चिमी और पूर्वी दो भागों में विभाजित हो गया। पश्चिमी भाग में आप देखेंगे कुनाली और अशोक का पुत्र था, और उसके बाद आप देखेंगे कुछ समय के लिए संप्रति का शासन भी रहा। राज्य के पूर्वी भाग की राजधानी पाटलिपुत्र थी, ये भी आप लोग याद रखिए। सल्तनत काल में सैनिक विभाग का मुख्य मुख्य क्या कहलाता था? दीवान ए आरिज अथवा आरिज ए मुमालिक, ठीक है। तुलु वंश का संस्थापक वीर नरसिंह देव था, और जिसने आप देखेंगे इम्बाड़ी नरसिंह नरसिंह की हत्या कर एक नए राजवंश की स्थापना की थी। इस वंश के किस विख्यात शासक को अंध अंध भोज के नाम से प्रसिद्धि मिली? कृष्ण देवराय को। कृष्ण देवराय को याद रखिए इसे भी। गुरु अर्जुन ने आदि ग्रंथ को का संकलन किया, अमृतसर में स्वर्ण मंदिर बनवाया और मन मनसंद पिथा को सुनिश्चित रूप दिया। खुसरो को आशीर्वाद देने के कारण किस मुगल बादशाह ने सोलह सौ छह में उन्हें फांसी दी थी। तो याद रखिए गुरु अर्जुन को फांसी किसने दी थी, ये डायरेक्ट पूछ लेता है, जहांगीर ने। दिसंबर 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई और इसका सबसे पहला प्रतिनिधि हॉकिंस 1608 में जहांगीर के दरबार में आता है। और जहांगीर के शासनकाल में अन्य कौन ब्रिटिश प्रतिनिधि आया था? थॉमस, ठीक है, ये थॉमस रो भी आया था। वर स्वयं कन्या के पिता से कन्या मांगकर विवाह करना, प्रजापत्य विवाह, यज्ञ करने वाले पुरोहित के साथ कन्या का विवाह देव विवाह, और कन्या के पिता द्वारा धन के बदले कन्या का विवाह क्या कहलाता था? असुर विवाह। और आप सभी लोगों को मालूम होगा लव मैरिज को असुर विवाह में रखा गया है। गोपुरम किस वास्तुकला शैली की विशेषता है? चोल यानी कि द्रविड़। 1728 में मराठा और निजाम के बीच हुए पालेखेड़ा की युद्ध की समाप्ति के बाद दोनों पक्षों में कौन सी संधि हुई थी? मुंशी सेगांव की संधि। सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े के अवशेष कहाँ मिले? सुरकोटदा में। तहकीक ए हिंद नामक पुस्तक की रचयिता रचना करने वाले अलवर्नी किसके शासनकाल में भारत आए थे? महमूद गजनवी के काल में। हिजरी सन का संवत का प्रारंभ कब हुआ था? 622 ईस्वी में। किस सुल्तान के शासनकाल में चहल और 40 गुलामों के दल का गठन हुआ था? इल्तुतमिश के शासनकाल में, और इसका विघटन हुआ था बलबन के शासनकाल में। अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत की तीसरी लड़ाई में किसको पराजित किया था? मराठों को। ये 1761 में हुई थी। वैदिक काल में शासन का प्रधान राजा होता था, जबकि उसकी सहायता करने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण पदाधिकारी कौन होता था? पुरोहित। अलाई दरवाजा किसका द्वार था? कुतुब कुतुब मीनार का। अकबर के विरुद्ध युद्ध करने वाली प्रसिद्ध रानी चांद बीबी का संबंध किस क्षेत्र से था? अहमदनगर से। हम्पी किस नदी के उत्तरी तट पर स्थित है? तुंगभद्रा नदी के। तुजुके बाबरी या बाबर की आत्मकथा किस भाषा में लिखी थी? तुर्की में। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार के लिए सहायक संधि की नीति का अनुसरण किस गवर्नर जनरल ने किया था? लॉर्ड वेलेजली ने। दस राज्य युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? परुष्णी नदी के। दिलवाड़ा जैन मंदिर का निर्माण किन शासकों ने करवाया था? सोलंकी शासकों ने। हिजरी सन सन संवत या 622 ईस्वी में प्रारंभ हुआ। इसका प्रारंभ किस घटना से संबंधित है? जब आपने देखा होगा कि हजरत मोहम्मद ने मक्का से मदीना को पलायन किया था उसी समय को। खानवा के युद्ध में मेवाड़ को परास्त करने वाला शासक कौन था? बाबर। पानीपत का दूसरा युद्ध 1556 में होता है। किस किस के बीच होता है? ए हेमू और अकबर के बीच। हेमू हिंदू शासक था। भारत में स्थानीय स्वशासन प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? लॉर्ड रिपन को। समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति किस मुगल सम्राट का लेख उत्कीर्ण है? इसमें जहांगीर का। भारतीय नेपोलियन का विरोध विरोध समुद्रगुप्त को किस इतिहासकार ने दिया? तो याद रखिए बी ए स्मिथ ने भारतीय नेपोलियन की संज्ञा दी है।
कर्पूरी मंजरी का लेखक राज राजशेखर किसके दरबार को सुशोभित करता था? महेंद्रपाल के। मुस्लिम लेखक किस राजपूत राजा को इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु कहते थे? मिहिर भोज को। कुल मनसबदारों में हिंदू मनसबदारों का प्रतिशत किस मुगल बादशाह के शासनकाल में बत्तीस था? जो आप देखेंगे समस्त मुगल काल का अधिकतम प्रतिशत था। तो याद रखिए औरंगज़ेब के शासनकाल में हिंदू मनसबदारों की प्रतिशत ज़्यादा देखने को मिलेगा। जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश शासक जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था? विलियम हॉकिंस। याज्ञवल्क्य और गार्गी का संवाद मिलता है बृहदारण्य उपनिषद में। अशोक का कौन सा अभिलेख धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत को समर्पित है? दसवां, द्वादश यानी कि बारह। किसके सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? लॉर्ड इरविन के सुझाव पर। किसके, किसने किसके बारे में कहा था? हमें इस जर्जर वृक्ष के तने पर आक्रमण करना चाहते हैं, शाखाएँ तो स्वयं ही नीचे गिर जाएँगी। पेशवा बाजीराव फर्स्ट ने मुगल साम्राज्य के लिए कहा था। किस शासक ने कालीकट में वास्को डी गामा का स्वागत किया था? तो ये था, इस राजा का नाम था, याद रखिए क्या, राजा जमोरिन। ठीक है, जर्मरी कर दो, जमोरिन करना था यहाँ, मिसप्रिंट हो जाता है अब, चलिए छोड़िए। लाहौर की शालीमार बाग का निर्माण किस मुगल बादशाह ने किया था, करवाया था पूरा? तो याद रखिए शाहजहां ने। प्राचीन भारतीय इतिहास में पाणिनि और पतंजलि दो सुविख्यात नाम है। किस राजवंश के शासनकाल में उनका अभ्युदय हुआ? तो याद रखिए शुंग वंश। और वह प्राचीन विश्वविद्यालय कौन सा है जो बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा को केंद्र था? तो याद रखिए विक्रम विश्वविद्यालय। शिवाजी के वंशजों के तत्काल बाद राज्य की सत्ता को संभालने वाले उत्तराधिकारी कौन थे? पेशवा। मुगल स्थापत्य का एक उदाहरण है जिसमें पहली बार संगमरमर का बहुलता से प्रयोग हुआ है, तो याद रखिए इत्मादौला की मकबरा में, जो आगरा में आपको देखने को मिलेगा। ग्रीक राजाओं द्वारा पाटलिपुत्र में तीन राजदूत भेजे गए थे, उनके नाम क्या थे? मेगास्थनीज, इमेरेकस और पेट्रोक्लस। ठीक है, बौद्धों का वह धर्म ग्रंथ जिसमें बौद्ध गौतम बुद्ध के पूर्ववर्ती जन्मों की कथाएँ संकलित हैं, यह है जातक। रामायण के किस कांड में राम और हनुमान जी की पहली भेंट का मानी जाती है? यह है किष्किंधा कांड। गौतम बुद्ध का जन्म और डेथ कब कहाँ हुई? लुम्बिनी में तो जन्म हुआ था, कुशीनगर में डेथ हुई थी। गंधार कला किस काल में विकसित हुई? कुषाण काल में। ईसा पूर्व ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? वैशाली में। उत्तरी भारत में मंदिर स्थापत्य कला का वास्तविक आरंभ काल है गुप्त काल। मंदिर स्थापत्य कला यह आपका गुप्त काल से माना जाता है। किस विदेशी लेखक ने विजयनगर साम्राज्य के बारे में विस्तार से वर्णन किया था?
फार्नाओ नुनीज ने। किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? जयसिंह। चोलों ने किस शासन को समाप्त करके अपने साम्राज्य की स्थापना की थी? कांची के पल्लव शासन को। भ्रांति विलास पुस्तक के लेखक कौन थे? ईश्वर चंद्र विद्यासागर। भारत के किस वायसराय के समय में Indian penal code, Indian penal code, IPC civil procedure code और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड पारित किए गए थे? तो याद रखिए लॉर्ड कैनिंग के समय। याज्ञवल्क्य और गार्गी का संवाद मिलता है बृहदारण्य उपनिषद में। किसने यह माना कि आर्यों का मूल स्थान आर्कटिक प्रदेश था? तो बाल गंगाधर तिलक ने। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति की मोहर पर हाथी, गेंडा और बाघ, अश्व और बैल में से कौन अंकित नहीं है? तो याद रखिए अश्व घोड़ा नहीं है। चित्तौड़ का नामकरण खिजाबाद किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने नामकरण खिजाबाद। किस नगर को कुब्बतुल इस्लाम का नाम दिया गया? देवगिरी को। यहाँ पहले यादवों का शासन हुआ करता था। प्राचीन तक्षशिला किन नदियों के बीच स्थित था? सिंधु और झेलम नदी के बीच। ऐहोल अभिलेख की रचना किसने की थी? कवि रवि कीर्ति ने। भारत के इतिहास के संबंध में अब्दुल हमीद लाहौरी कौन थे? शाहजहां के दरबार में एक राजकीय इतिहासकार। दिल्ली की राजगद्दी पर अफगान शासकों के शासन का सही क्रम क्या है? देखिए सबसे पहले बहलोल लोधी, फिर आप देखेंगे सिकंदर लोधी, इब्राहिम लोधी। और आप जानते हैं कि इसका अगर आपसे पूछे लोधी वंश का संस्थापक तो बहलोल लोधी रहा है और अंतिम आपका इब्राहिम, बीच में सिकंदर। दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश के किस शासक के शासनकाल में तुर्क आक्रांतों तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया? और नसरुद्दीन, ये था नसरुद्दीन महमूद तुगलक के शासनकाल में। कर्नाटक युद्ध किनके बीच हुआ था? अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच। कृष्णदेव राव द्वारा लिखित अमुक्त माल्यद किस भाषा का ग्रंथ है? ये तेलुगु भाषा का। औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह करने वाला सतनामियों का मुख्य केंद्र क्या था? नारनील और मेवाड़। श्रवण बेलगोला गोला गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित की थी? चामुंड राय ने। शाहजहां के समय कुछ हुए उत्तराधिकारी की लड़ाई में धर्मत का युद्ध किनके बीच हुआ था? दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच। ठीक है, धर्मत का युद्ध। सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ कैसे हुई थी? चौगान खेलते समय घोड़े से गिरने से। फतुहात ए आलमगिरी जो इस्लामी कानूनों की संहिता है के लेखक कौन थे? ईश्वरदास। किस उत्तरवर्ती मुगल बादशाह का उपनाम सहे, साहिब खबर था? तो याद रखिए बहादुर शाह फर्स्ट का। यह किस इतिहासकार की टिप्पणी है कि दीन इलाही अकबर की मूर्खतापूर्ण प्रतीक था, न कि उसकी बुद्धिमत्ता का? तो याद रखिए विंसेंट ए स्मिथ की। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का अंत किस संधि से हुआ था? याद रखिए प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का अंत किस संधि से हुआ था? सालवाई की संधि से। ऋग्वैदिक समाज में गोप्ता शब्द का उपयोग राजा के लिए होता था।
मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक नृत्य नर्तकी की नग्न प्रतिमा मिली है। मूर्ति कला का सर्वश्रेष्ठ अनुमा वो नमूना भी माना जाता है। किस धातु से बनी है ये? कांस्य धातु से। बौद्ध धर्म मूलतः अनेश्वरवादी और बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन कौन से हैं? तो याद रखिए बौद्ध धर्म मूलतः अनेश्वरवादी है और बौद्ध धर्म में कौन कौन से त्रिरत्न है? बौद्ध धम्म संघ। चंद्रगुप्त मौर्य चाणक्य की सहायता से मगध के राज सिंहासन पर बैठा और मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। उसने किस नंद शासक को पराजित किया था? घनानंद को। गुप्त सम्राटों ने सबसे अधिक स्वर्ण मुद्राएं जारी की और इन स्वर्ण मुद्राओं को गुप्तकालीन अभिलेखों में क्या कहा गया? दीनार। बाणभट्ट हर्ष के दरबारी कवि थे। इनमें इन्होंने किन किन ग्रंथों का एक तरह से रची? हर्षचरित और कादम्बरी। ठीक है, हर्ष की थी बाणभट्ट ने हर्षचरित और कादम्बरी। चौगान पोलो खेलते समय अपने घोड़े की पीठ पर से गिर जाने के कारण ऐबक यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ हो जाती है 1210 में। ऐबक का मकबरा कहाँ है? लाहौर में। राणा प्रताप सांगा राणा प्रताप राणा उदय सिंह का उत्तराधिकारी माना जाता है और पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में मेवाड़ की गद्दी पर बैठा। उसका राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? गोगुंदा में। शिवाजी की प्रशासनिक व्यवस्था मुख्य रूप से दक्कन नौ राज्यों के प्रशासनिक रिवाजों से उधार ली हुई थी। उनमें आप देखेंगे आठ मंत्री नामजद किए थे। इन्हें क्या कहते थे? अष्टप्रधान। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालीन कार, कारण चर्बी लगे कारतूसों का प्रयोग करना था। चर्बी युक्त कारतूसों के प्रयोग के विरोध में प्रथम विद्रोह बैरकपुर छावनी में किसके द्वारा किया गया था? मंगल पांडे को। मंगल पांडे को बाद में आपने देखा होगा कि इन्हें फांसी दे दी गई थी। शिक्षा पर अठारह सौ चौवन के चार्ल्स वुड डिस्पैच भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है। इस वक्त भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो याद रखिए ये था अर्ल, माफ करिए, डलहौजी। सिक्कों का अध्ययन ज्ञान की किस शाखा में किया गया? न्यूमिस्मेटिक्स में। चंद्रगुप्त किसका पुत्र था? माफ करिए, समुद्रगुप्त किसका पुत्र था? चंद्रगुप्त फर्स्ट का। पैगंबर मोहम्मद साहब के कथन व कार्य कहलाते हैं हदीस। अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? अजमेर में। अहोम कहाँ के शासक थे? असम के। मराठा तथा अहमद शाह अब्दाली के बीच तृतीय, यानी कि कहने का मतलब है पानीपत का तृतीय युद्ध कब लड़ा गया? सत्रह सौ इकसठ में। किस एक्ट के द्वारा भारत में कंपनी का व्यापार पर एकाधिकार समाप्त हुआ और यह व्यापार ब्रिटेन के सभी नागरिकों के लिए खोला गया? अठारह सौ तेरह का जो चार्टर एक्ट था। आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ के नाम कौन कौन से हैं? जोशी मठ, द्वारकापुरी, श्रृंगेरी। महात्मा बौद्ध का महापरिनिर्वाण किसके गणतंत्र में हुआ था? मल्लों के। ऋग्वेद के किन मंडलों को वंश मंडल के नाम से जाना जाता है? द्वितीय से सप्तम मंडल को। वह स्थान जहां महावीर ने पूर्ण आध्यात्मिक ज्ञान, केवल ज्ञान प्राप्त की थी, जिम्भिक ग्राम। कृषक वर्ग की कोई भी महिला बिना आभूषण के नहीं देखी जा सकती थी, यह कथन किसका था? वर्णी का। फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में विजयनगर राज्य में आया था? देवराय सेकंड के।
सूरत में फैक्ट्री के निर्माण के लिए कैप्टन विलियम हॉकिंस ने किस वर्ष अनुमति हेतु मुगल दरबार में प्रयास किया था? सोलह सौ आठ में। मोहम्मद मोहम्मद तुगलक के प्रशासन में दीवानी कोई किस प्रकार का विभाग था? कृषि से संबंधित था। ठीक है, मुगल शासकों में से किसने पहली बार राजा के रूप चित्र से युक्त सिक्के चलाए? तो ये था जहांगीर। अंग्रेजों द्वारा रैयतबाड़ी व्यवस्था प्रारंभ की गई थी मद्रास प्रेसिडेंसी में। प्राचीन सिक्कों पर बीड़ा बजाते हुए दिखाया गया हिंदू शासक को, किसे? समुद्रगुप्त को। वैदिक काल में शासन का प्रधान राजा होता था, जबकि उसकी सहायता करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी कौन था? पुरोहित। कलिंग राज्य खारवेल के राज्यकाल का इतिहास जानने के लिए कौन सा अभिलेख एकमात्र स्रोत है? हाथी गुफा अभिलेख। हाथी गुफा अभिलेख। मनुस्मृति और महा तथा महाभारत में बिरसल शब्द का प्रयोग किस प्रकार के व्यक्तियों के संबंध में किया जाता है? जो धर्म का नाश करता है। सिकंदर और पोरस के बीच इतिहास प्रसिद्ध युद्ध किस न, नदी पर हुआ था? तो याद रखिए झेलम के नदी पर, झेलम युद्ध भी कह देते हैं इसे। कौन सा दर्शन भागवत धर्म का मुख्य आधार है? विशिष्टाद्वैत दर्शन। दिल्ली सल्तनत की आधिकारिक भाषा फारसी थी। 1707 में औरंगजेब की डेथ के बाद उसका उत्तराधिकारी कौन बना? बहादुर शाह प्रथम। पद्मावत के रचयिता मल, रचयिता मलिक मोहम्मद जायसी का संबंध किस राज्य से था? जौनपुर से। पिट्स इंडिया एक्ट द्वारा सत्रह सौ चौरासी में किस एक्ट में अनेक प्रकार के संशोधन किए गए? रेगुलेटिंग एक्ट में। जैन साहित्य को किस नाम से जानते हैं? आगम। ऐहोल अभिलेख किस शासक से संबंधित है? पुलकेशिन द्वितीय। सैंधव मोहरों पर पशुपति की मूर्ति से युक्त मुद्रा कहाँ से प्राप्त हुई है? मोहनजोदड़ो से। अनुबेल अनुलोम विवाह में होता है उच्चतर जाति के लड़के का अपनी से निम्नतर जाति की लड़की से विवाह। वह मौर्य राजा जो अमित घात के नाम से जानते हैं बिंदुसार को अमित घात। जीवन का चार आश्रमों में विभाजन मिलता है सतवत ब्राह्मण में। और दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से जानते थे? कुतुबुद्दीन ऐबक। लाल गुम्बद का निर्माण किसने कराया था? नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक शाह ने। गुजरात विजय की स्मृति में अकबर ने फतेहपुर सीकरी में किसका निर्माण करवाया था? बुलंद दरवाजे का करवाया था। मत्त विलास प्रहसन नामक नाटक के रचयिता कौन थे? महेंद्र वर्मन। शिवाजी के राज्याभिषेक समारोह की अध्यक्षता किसने की थी? गागा भट्ट ने। भारत पर नादिर शाह का आक्रमण कब हुआ? सत्रह सौ उनतालीस में। किस उत्तरवर्ती मुगल बादशाह का उपनाम शाह बेखबर था? बहादुर शाह प्रथम का। महमूद गजनवी द्वारा ध्वस्त सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण किसने करवाया था? कुमारपाल ने। विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था में श्रेष्ठ क्या था? भूराजस्व था। अष्टप्रधान नाम से किसे जाना जाता था? शिवाजी की सलाहकार जो समिति थी मंत्री, उन्हें। किस मुगल सुल्तान ने, किस सुल्तान ने किसकों की सहायता के लिए पट्टा और काबुलियत की व्यवस्था की थी? शेरशाह सूरी ने। किस मुगल बादशाह ने नौरोज यानी कि फारस का त्यौहार मनाया जाना बंद किया था? औरंगजेब ने। अब्दुल कादिर बदायूनी ने रज्मनामा के नाम से किस ग्रंथ की फारसी में अनुवाद किया था? महाभारत का। महाभारत का। जहांगीर के दरबार का चित्रकार ख्वाजा मंसूर किसके चित्रों का विख्यात चित्रकार था? चिड़ियों और पक्षियों के चित्र का।
चीनी यात्री हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? नालंदा विश्वविद्यालय में। कैबिनेट मिशन के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड वेवेल। बहमनी साम्राज्य का वह कौन सा शासक था जो दुष्टता और नृशंसता के लिए इतिहास में लालिम नाम से जाना जाता है? हुमायूं। पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गौरी की सहायता करने के कारण किस शासक को देशद्रोही की संज्ञा दी जाती है? कन्नौज का जयचंद। मराठा राज्य के स्वतंत्र शासक के रूप में सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी का विधिवत राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? रायगढ़ के दुर्ग में। मेगास्थनीज की इंडिका से किस शासक उसके दरबार और शासन प्रबंधन और उस समय की सामाजिक व्यवस्थाओं के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है? चंद्रगुप्त मौर्य की। एक मुकुटधारी राजा को सदा धर्म की दृष्टि में रहकर शासन करना चाहिए, यह कथन किसका था? कृष्णदेव राय का। दिल्ली अभी दूर है, यह चेतावनी किस सुल्तान को दी गई थी? गियासुद्दीन तुगलक को। तोल तोल कप्पियम किस युग की महान कृति है? संगम युग की। रुम्मिनदेई स्तंभ बुद्ध के संदर्भ में किसका सूचक है? बुद्ध के जन्म का। भारतीय दर्शन में शून्यवाद के प्रणेता कौन थे? नागार्जुन। किस प्रसिद्ध सूफी संत के जीवन काल में एक के बाद एक सात शासक दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठे? तो निजामुद्दीन औलिया के जीवन काल में। नादिर शाह ने किसके शासनकाल में दौरान दिल्ली पर आक्रमण किया था? मोहम्मद शाह के शासनकाल के दौरान। चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? इल्तुतमिश के शासनकाल में। एलिफेंटा में चट्टान काटकर बनवाए गए प्रसिद्ध मंदिर किस राजवंश के शासकों से संबंधित हैं? राष्ट्रकूटों से। मौर्य राजवंश का बाद अगला कौन सा राजवंश सत्ता में आया था? शुंग वंश। हर्ष की मृत्यु यानी कि डेथ के बाद, मरने के बाद बारहवीं शताब्दी तक उत्तर भारत में सबसे दीर्घजीवी साम्राज्य किसका रहा? प्रतिहारों का। भारत का अंतिम अंतिम राजपूत शासक कौन था? पृथ्वीराज चौहान। औरंगजेब ने शिवाजी के विरुद्ध 1600 में किसके दक्कन का सूबेदार बनाकर भेजा था? शाइस्ता खां को। किस एकमात्र गवर्नर जनरल वायसराय की हत्या भारत में हुई थी? लॉर्ड मेयो की। आप जानते हैं कि लॉर्ड मेयो वही है जिसके समयकाल में अठारह सौ बहत्तर में पहली बार जनगणना हुई थी आपकी। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में मौर्य युग की किस व्यवस्था का प्रमुख रूप से विवरण मिलता है? राज्य एवं प्रशासनिक व्यवस्था का। गंधार शैली का संबंध किस कला से? मूर्ति कला से। नादिर खां शैली का संबंध किस से? मोहम्मद शाह के शासनकाल से। किस, जिस आंदोलन के परिणाम स्वरूप विधवा पुनर्विवाह एक्ट अधिनियम हुआ था उसके अग्रदूत कौन थे? ईश्वर चंद विद्यासागर। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किस वंश के शासक ने करवाया था? राष्ट्रकूट के वंश के शासक ने, कृष्ण फर्स्ट ने। पिंडारियों के उन्मूलन का श्रेय किसको जाता है? लॉर्ड हेस्टिंग्स को। कर्नल स्लीमैन ने ठगों का उन्मूलन किसके शासनकाल में किया था? विलियम बेंटिक के शासनकाल में। सुल्तान की विशालतम स्थायी सेना जिसका भुगतान सीधा राज्य से किया जाता था, किसने बनवाई थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों के निर्माण किस पल्लव शासक के शासनकाल में हुआ था? नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल में। किस राजपूत राजा ने मोहम्मद गौरी को पहली बार हराया था? चालुक्य वंशी मूलराज द्वितीय ने। किस चोल राजा ने लंका सिंगल को सबसे पहले जीता था? राज राजा प्रथम ने।
सोने की लंका। चोल साम्राज्य के विनाश के बाद स्वतंत्र पांड्य साम्राज्य की स्थापना करने वाला नरेश कौन था? मारवर्मन सुंदर पांड। ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत में बादशाह कौन था? जहांगीर। कौन था? जहांगीर। प्रयाग प्रशस्ति किसके, किसने सैन्य अभियान के बारे में जानकारी देती है? समुद्रगुप्त की। देखिए आपको बताऊं, ईस्ट इंडिया कंपनी की आप जानते हैं कि स्थापना के समय आपका शासक था अकबर, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए 31 दिसंबर 1600 में हुई थी, लेकिन जब भारत में आई उस समय था जहांगीर। तो ये भी आप लोग याद रखिए, अगर ये गलती हो जाती है कहीं तो आप लोग बता दिया करिएगा। कालिदास प्रयाग प्रशस्ति किसके सैन्य अभियान के बारे में जानकारी देता है? समुद्रगुप्त के। कालिदास की प्रमुख रचनाओं के नाम याद रख लीजिए। ऋतु संहार हो गया, मेघदूतम, कुमार संभव, मालविकाग्निमित्रम, अभिज्ञान शकुंतलम, रघुवंशम, विक्रम विक्रमोर्वशीयम। ठीक है, इन सभी को याद रखिए, इनसे कई बार क्वेश्चन आपके आ जाते हैं। प्राचीन भारत का विश्वकोश किन ग्रंथों को कहा जाता है? पुराणों को। गंगवंश के नरसिंह देव ने कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण कराया था। इस मंदिर का निर्माण किस शैली में हुआ? नागर शैली में। इल्तुतमिश के शासनकाल में 1221 में किस विदेशी आक्रमणकारी ने भारत पर आक्रमण किया था? चंगेज खान ने, मंगोल आक्रमणकारी था ये। कौन सा सुल्तान अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया था? फिरोज तुगलक। कन्नौज का युद्ध किसके बीच हुआ था? शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच। मुगलों के शासनकाल में सेना विभाग की देखभाल करने वाला अधिकारी कौन था? मीर ए बख्शी। आदि ग्रंथ का संकलन किस गुरु के काल में करवाया गया था? गुरु अर्जुन देव के काल में। ज़ेबुन्निसा किस मुगल सम्राट की पुत्री थी? औरंगजेब की। खाफी खां को किसके शासनकाल में राज दरबार राज दरबार से आसन प्राप्त था? औरंगजेब के शासनकाल में। अष्टप्रधान के आठ पदाधिकारियों में दबीर या फिर सुमंत को दायित्व मिला था विदेशी विभाग का मामलों का शिवाजी के समय की बात हो रही है। आईने अकबरी के रचनाकार कौन थे? अबुल फजल। किसके बारे में यह कहा जाता है कि उसने सात दिल्ली के सुल्तानों का काल देखा है? अमीर खुसरो के बारे में। महमूद ने किस शासकों की सेवा की थी? बहमनी शासकों की। महमूद गजनवी। महमूद तुगलक का वास्तविक नाम क्या था? जूना खां। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना कब और कहाँ की थी? तो याद रखिए 1875 में बंबई में। और सबसे जरूरी तो यही रखिए कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। ये कई बार पूछ लिया है। स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में किस सम्मेलन में अपना सुप्रसिद्ध भाषण दिया था? पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन में। सोमनाथ पर आक्रमण करने वाला महमूद किस रास्ते से वापस गजनी गया था? सिंध के रास्ते से। दिल्ली सल्तनत के संदर्भ में जलालुद्दीन फिरोज किस वंश का शासक था? खिलजी वंश का।
अमीर खुसरो द्वारा रचित खजायतुल फतूह का संबंध किस सुल्तान से था? अलाउद्दीन खिलजी से। अलाउद्दीन खिलजी से। वास्तुकला की राजसिंह शैली किस राजवंश से संबंधित थी? पल्लव वंश से। चोलों की शासन व्यवस्था किस प्रकार की थी? राजतंत्रात्मक। जहांपनाह नामक चौथी दिल्ली किस शासक ने बसाई थी? मोहम्मद तुगलक ने। महाबलीपुरम किस शासन काल में प्रसिद्ध था? पल्लवों के शासनकाल में। अलाई दरवाजा, जिसे इस्लामी स्थापत्य कला का सर्वाधिक बहुमूल्य रतन समझा जाता है, का निर्माण किस सुल्तान ने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। तंजौर का राज्य राजेश्वर मंदिर किस वंश के शासकों ने बनवाया था? चोल वंश के शासकों ने। सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन था? लोथल। राजा को मंदिर का धन जब्त कर लेना चाहिए, यह किसने कहा था? कौटिल्य ने, क्योंकि आप देखते हैं कितना धन मंदिरों में पड़ा रहता है। थानेश्वर के वर्धन वंश का संस्थापक कौन था? प्रभाकर वर्धन। प्राचीन में पूर्वी समुद्र तट पर स्थित किस बंदरगाह को सुमात्रा, जावा, चीन आदि से व्यापार होता था? ताम्रलिप्ति बंदरगाह से। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया था? राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने। नादिर शाह ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? मोहम्मद शाह के शासनकाल में। अंग्रेजों द्वारा बनाई गई योजना ऑपरेशन जीरो आवर क्या थी? ये भारत छोड़ो आंदोलन के पूर्व गांधी जी सहित कांग्रेस के नेताओं को बंबई में गिरफ्तार करने की योजना थी। ठीक है, वो ऑपरेशन जीरो आवर। शक संवत कब से मनाया जा आया? अठहत्तर एडी से, ईस्वी से। महाराजा महाराजाधिराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम। भारत अरब नहीं, इसे दाउल इस्लाम में परिवर्तित करना व्यवहारिक रूप से संभव नहीं है, यह कथन किसका था? इल्तुतमिश का। सल्तनत काल में मंत्रियों की नियुक्ति और पद से हटाने को क्या कह, कौन करता था? सुल्तान। अमीर खुसरो खुसरो किस एक कृति में अलाउद्दीन खिलजी के सैन्य अभियानों का वर्णन मिलता है? खजाइन उल फुतूह में। पुष्टि मार्ग के संस्थापक कौन थे? वल्लभाचार्य। किस मुगल बादशाह ने वसीयत लिखकर अपने पुत्रों को निर्देश दिया था कि वे असफ खां को वजीर बनाए रखें? औरंगजेब ने। मध्यकालीन भारत में किस हिंदू राज्य की स्वर्ण मुद्राओं पर देव तिरुपति यानी कि भगवान वेंकटेश्वर की मूर्ति का अंकन हुआ? विजयनगर साम्राज्य के। बाबर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी थी? तुर्की में। सात सौ बारह में सिंध के राजा दाहिर को पराजित करने वाला पहला अरब आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन कासिम। राजा कृष्णदेव राय किस धर्म के अनुयायी थे? वैष्णव धर्म के। सम्राट अकबर का पूरा नाम क्या था? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। किस अभिलेख से चंद्रगुप्त मौर्य की सौराष्ट्र विजय की पुष्टि होती है? रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला कारखाना कहाँ स्थापित किया था? सूरत में। किस एक्ट के अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी पर संसदीय नियंत्रण स्थापित किया गया था? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत। किस मुगल शासक ने ब्रिटिश को बंगाल, हैदराबाद, गुजरात के अपने क्षेत्रों में कर मुक्त व्यापार की अनुमति दी थी? तो एक था फर्रुखसियर।
बोर्ड ऑफ कंट्रोल के निर्माण किस एक्ट के अंतर्गत किया गया था? पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी के। भारत में ब्रिटिश सत्ता का प्रारंभ बक्सर के युद्ध से होता है, यह वक्तव्य किसने कहा था? रैमजे म्यूर ने। हड़प्पा के विशाल टीलों की ओर सर्वप्रथम किसका ध्यान गया था? चार्ल्स मैसन का। और किस संहिता को ब्रह्मादेव कहा जाता है? ऋग्वेद को। दसराज युद्ध किस नदी पर हुआ था? परुष्णी नदी पर। ख्वाजा अब्दुल समद अब्दुल समद किस दरबार का चित्रकार था? अकबर की। जौनपुर की अटाला मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? इब्राहिम सरकी ने। मध्यकाल में सफेद संगमरमर का पहली बार प्रयोग किसमें हुआ था? इतमद्दौला की मकबरा में। तुजुक ए बाबरी की फारसी में अनुवाद किसने किया था? अब्दुल रहीम खान खाना ने। अष्टदिग्गज किसकी राजभाषा की शोभा बढ़ाते थे? कृष्णदेव राय की राज्यसभा के। न्याय के लिए बादशाह ने सीधी फरियाद करने का अधिकार किस मुगल शासकों ने प्रदान किया था? जहांगीर और शाहजहां ने। जहांगीर के दरबार में पहुंचने वाला पहला अंग्रेज कंपनी का पहला, पहला प्रतिनिधि मंडल कौन था? प्रतिनिधि कैप्टन हॉकिंस। Captain Hawkins. Delhi सल्तनत के किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी थी? तो याद रखिए फिरोज शाह तुगलक ने, फतेह फिरोज शाही। अंकोर वाट का मंदिर किस देवता से संबंधित है? विष्णु से। किस वंश को समाप्त कर चोल राज्य की स्थापना हुई थी? कांची के पल्लव वंश को। हिजरी सन का प्रारंभ कब माना जाता है? 612 ईस्वी से। प्लासी का युद्ध बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और क्लाइव के बीच कब लड़ा गया था? 23 जून सत्रह सौ सत्तावन में। 23 जून सत्रह सौ सत्तावन, इस डेट को भी याद रखिए, सिराजुद्दौला और क्लाइव के बीच। दिल्ली सल्तनत काल के किस सुल्तान को बदनसीब, आदर्शवादी, खूनी आदि विशेष इस तरह के नामों से पुकारते हैं? मोहम्मद बिन तुगलक को। यानी कि इसने जितनी भी योजनाएं बनाई हैं उसमें असफल हुआ था। आप समझ रहे हैं। सम्राट कनिष्क किस धर्म के अनुयायी थे? महायान बौद्ध धर्म के। जूनागढ़ अभिलेख किस शासक से संबंधित है? रुद्रदामन से। बुंदेलखंड में चंदेल शासकों की राजधानी कहाँ थी? महोबा। मोहनजोदड़ो की मोहनजोदड़ो की खुदाई किस नदी के तट पर हुई? सिंधु नदी के तट पर। तैमूर ने किस सुल्तान के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? नसरुद्दीन मोहम्मद के शासनकाल में। किस अंग्रेज गवर्नर जनरल ने भारतीय स्मारकों के संरक्षण में रुचि ली थी? लॉर्ड कर्जन ने। महात्मा बुद्ध ने मध्यम मार्ग का उपदेश क्यों दिया था? क्योंकि मध्यम मार्ग अतीत अतीत भोग विलासपूर्ण जीवन और घोर तपस्या द्वारा शरीर को यातना देने वाले जीवन के बीच का मार्ग था, यानी कि जो आसानी से लोग अपना सकते थे। भगवान महावीर ने पूर्ण अहिंसा का उपदेश क्यों दिया था? क्योंकि सभी चेतन और अचेतन के अंदर जीव विद्यमान है। तो जैन धर्म को आप देखते हैं कि अपनाना बहुत मुश्किल होता था। अभी भी आप देखते हैं कि वो अपना चींटी भी ना मर जाए, इतना मतलब ध्यान रखते हैं संत। नागानंद नागानंद रत्नावली प्रियदर्शी का नाटक किसके हैं? हर्ष के, माफ करिए, रत्नावली और प्रियदर्शी का, ये तीनों किसकी हैं? हर्ष की। नागानंद, रत्नावली, प्रियदर्शिका। खानवा के युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? बाबर। भक्ति आंदोलन का जन्मदाता किसे माना जाता है? रामानुजाचार्य को। कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। बंगाल के किस शासक ने सबसे पहले स्वतंत्रता की घोषणा की थी? अलीवर्दी खान ने। मुगल सेना और नादिर शाह के बीच फरवरी सत्रह सौ उनतालीस में युद्ध हुआ, कहाँ हुआ था? करनाल में। और कांची का कैलाश मंदिर किसके द्वारा स्थापित की द्रविड़ शैली का होता है, किसके द्वारा बनवाया गया था? पल्लव राजा राज सिंह द्वितीय के प्रारंभ पुत्र और पुत्र महेंद्र द्वारा। ठीक है। किसके दिल्ली सल्तनत के संदर्भ में दीवान या अमीर को, को ही कृषि विभाग की स्थापना? मोहम्मद बिन तुगलक ने। औषधि के महान विशेषज्ञ चरक किसकी राज्यसभा में थी? कनिष्क की राज्यसभा में। फारस ने आने वाले अब्दुल रज्जाक की हम्पी यात्रा के समय दक्षिण भारत में विजयनगर का शासक कौन था? देवराय द्वितीय। विजयनगर साम्राज्य का प्रसिद्ध शासक कृष्णदेव राय किस राजवंश से संबंध था? तुलुक तुलु राजवंश से। किस स्थान के शासक ने अजमल खां के साथ सोलह सौ उनसठ में शिवाजी के विरुद्ध एक विशाल सेना भेजी थी? बीजापुर के शासक ने। हड़प्पा कालीन स्थल सुरकोटदा कहाँ पाया गया? गुजरात में। यहाँ से घोड़े के अवशेष मिलने की बात की जाती है, एकमात्र स्थान है। अलवर्णी द्वारा लिखित भारत का वृतांत किताब उल हिंद। पंद्रह सौ पचासी में अकबर ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की थी? लाहौर। मुगलों ने कौन से सिख गुरु को यातनाएं देकर मारा था? गुरु तेग तेग बहादुर को। अमृतसर की संधि महाराणा रणजीत सिंह और किस अन्य के बीच हुआ था? लॉर्ड मिंटो के। अंग्रेजों के विरुद्ध बक्सर के युद्ध में किन्होंने मिलकर भाग लिया था? मीर कासम, सिराजुद्दौला और शाह आलम द्वितीय ने सत्रह सौ चौसठ के आसपास। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Lord William Bentinck. औरंगजेब ने ईस्ट इंडिया कंपनी के किस गवर्नर जनरल को भारत से निकाला था? Sir John Child. अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में पहली निर्णायक सफलता किस युद्ध में मिली थी? बक्सर के युद्ध में। क्योंकि आप देखेंगे प्लासी का युद्ध तो एक तरह से आप कहिए कि धोखे का युद्ध था, मिलकर अपनों से मिलकर एक तरह से हुआ था। अंग्रेजों ने किस राज्य के शासक को कुशासन का आरोप लगाकर पद सत्ता से हटा दिया था? अवध के शासकों को। भारत का प्रथम वास्तविक सम्राट किसे मानते हैं? अशोक को। पाल वंश के किस शासक ने विक्रमादित्य विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? धर्मपाल ने। किस युद्ध में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को हराया था? चंदावर के युद्ध में, ग्यारह सौ चौरानवे की बात है।
वैदिक काल में कौन सा जानवर अगण्य माना जाता है? गाय। प्राचीन साम्राज्य अवंती की राजधानी थी उज्जैन। किस शासक ने वारंगल के प्रतापरुद्र देव से कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था? तो याद रखिए अलाउद्दीन खिलजी ने। दिल्ली के निकट तुगलकाबाद के किले का निर्माण किस शासक ने करवाया था? गयासुद्दीन तुगलक ने। मयूर सिंहासन का निर्माण किस मुगल बादशाह के शासनकाल में हुआ था? शाहजहां के शासनकाल में। मलिक अंबर मूल रूप से कहाँ का निवासी था? इथोपिया। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन कब समाप्त होता है? अठारह सौ अंठावन में। लोक सेवा में भारतीय, भारतीयों की नियुक्ति ना करने की नीति का आरंभ किसने किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। बनारस में सेंट्रल हिंदू विश्वविद्यालय हिंदू स्कूल की स्थापना किसने की थी? एनी बेसेंट। किस शासक ने राजकीय अभिलेखों को खुदवाने की परंपरा शुरू कर भारतीय इतिहास को व्यवस्थित रूप से प्रदान करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो मौर्य सम्राट ने। क्योंकि आप समझिए कि एक तरह से आपके अभिलेख हैं तो कम से कम उसमें लिखित जानकारी तो है। तहकीक हिंद नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? अलवर्नी ने। किन सैंधव स्थलों से यज्ञीय वेदियां प्राप्त हुई? लोथल और कालीबंगा से। महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व के लगभग वैशाली में माना जाता है। ये कहाँ है? कुंडलग्राम, कुंडग्राम में। पृथ्वीराज चौहान के विरुद्ध मोहम्मद गौरी की सहायता करने के कारण किस शासक को देशद्रोही की संज्ञा दी जाती है? जयचंद को, जो कन्नौज का राजा था। सल्तनत काल के सुल्तानों द्वारा बनवाई गई मस्जिदों में सबसे पहले कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किस प्रसिद्ध सूफी संत के जीवन काल में एक के बाद एक सात शासक दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठे? तो याद रखिए निजामुद्दीन औलिया के जीवन काल में। नूरजहां ने अपने प्रभाव से खुद पादशाह बेगम की उपाधि, बादशाह बेगम की उपाधि ली और अपने पिता को इतमद्दौला की उपाधि प्रदान की। उसके पिता का नाम क्या था? मिर्जा ग्यास बेग। इलाहाबाद की संधि किन दो पक्षों में हुई थी? एक तो अंग्रेज थे और शाह आलम द्वितीय के बीच। लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासक ने की थी? हैदराबाद के निजाम ने। यूनानी लेखक ने चंद्रगुप्त मौर्य के किस नाम से प्रयोग किया है? सैंडोकोटस और एंडोकोटस, चंद्रगुप्त मौर्य के लिए। दिल्ली सल्तनत पर शासन करने वाली एकमात्र महिला राज्यपाल रज, सुल्तान कौन सी थी? रजिया सुल्तान। किसकी पुत्री थी? इल्तुतमिश की। तारीख फिरोजशाही की रचना किसने की थी? जियाउद्दीन बरनी ने। 1570 में लगभग सभी राजपूत राज्यों ने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी, परंतु किस एकमात्र राज्य ने उसकी अधीनता नहीं मानी थी? मेवाड़ ने। मराठा राज्यों का द्वितीय संस्थापक किसे माना जाता है? बाजीराव प्रथम ने। अवध का अंतिम नवाब कौन था? वाजिद अली शाह। भारत में ब्रिटिश व्यापारी व्यापारिक प्रतिष्ठानों की स्थापना हेतु आज्ञा प्राप्त करने हेतु आने वाला ब्रिटिश सम्राट जेम्स का पहला प्रतिनिधित्व कौन था? William Hawkins. आयुर्वेद किस वेद का उपवेद माना जाता है? ऋग्वेद का। गुप्त काल के किस प्रसिद्ध गद्य लेखक में स्वप्न वासवदत्ता की रचना भास ने।
महाबलीपुरम किसके, किनके शासनकाल में सर्वाधिक प्रसिद्ध रहा? पल्लव शासकों के शासनकाल में। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कौन सा यात्री भारत आया था? ये था भायान, फाह्यान। इब्राहिम खां गद्दी किस पेशवा के महत्वपूर्ण सैनिक अधिकारी था? बालाजी बाजीराव का। तैमूर ने किस सुल्तान के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? नसरुद्दीन मोहम्मद तुगलक वंश के शासनकाल में। नादिर शाह ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? मोहम्मद शाह मुगल शासनकाल के। खिज्र खां किस राजवंश का संस्थापक था? सैयद राजवंश का। गयासुद्दीन तुगलक किस सूफी संत से विद्वेष रखता था? निजामुद्दीन औलिया से। बंगाल के द्वितीय विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Mountbatten. Mahavir का जन्म कुंड गांव में हुआ था, इसकी आधुनिक नाम क्या है? बासुकुंड। खिज्र खां ने किस खिलजी शासक के सेनानायक के पद पर काम किया? अलाउद्दीन खिलजी। किस सुल्तान ने अब्दुल रज्जाक को देवराय द्वितीय के दरबार में राजदूत के रूप में भेजा था? खुरासान के सुल्तान शाहरुख को। किस शासक के शासनकाल में अहमदनगर राज्य को मुगल साम्राज्य में मिलाया गया था? तो ये था शाहजहां के शासनकाल में। अवध के किस नवाब ने अंग्रेजों के सहायक सहायक संधि की व्यवस्था स्वीकार की थी? सुजादुल, सुजाउद्दौला ने। और अकबर के जन्म के समय हुमायूं किसकी शरण में था? अमरकोट के राजा की शरण में। अमरकोट के राजा की शरण में, क्योंकि शेरशाह सूरी ने किस तरह से उसे परेशान कर रखा था। अगला क्वेश्चन है हमारा, बाजार नियंत्रण प्रणाली किस शासक ने प्रारंभ की थी? तो याद रखिए अलाउद्दीन खिलजी ने। और ये भी क्वेश्चंस कई परीक्षाओं में आपका पूछा जा चुका है। किस वेद में जादू टोना का अध्ययन किया गया है? तो याद रखिए यह है अथर्ववेद। अंग्रेज राजदूत सर थॉमस ने से किस मुगल शासक के शासनकाल में भारत आया था? तो जहांगीर के शासनकाल में। सीधा सा कहने का मतलब है कि जो अंग्रेज राजदूत था सर थॉमस, ये किसके शासनकाल में भारत आया था? जहांगीर के। किस गवर्नर जनरल ने दास पिता को समाप्त किया था? तो ये था लॉर्ड एलेनबरो। ठीक है। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने अपने संस्मरण लिखे हैं? तो याद रखिए फिरोज शाह तुगलक ने। किसके शासन में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की थी? तो याद रखिए सिकंदर लोदी के शासनकाल में। किस युद्ध से भाग, भारत में अंग्रेजों का शासन दृढ़ता से स्थापित हुआ? तो बक्सर के युद्ध में, युद्ध से। ब्राह्मी लिपि का अर्थ उद्घाटन किसने किया? तो जेम्स प्रिंसेप ने। यानी कि ये सबसे पहले इन्हीं ने ही, जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था इसे। ठीक है। महावीर के देहांत के बाद जैन धर्म का आध्यात्मिक नेता कौन बना? तो याद रखिए था सुधर्मन। जब 1833 में राजा राम मोहन राय का डेथ होती है, यानी कि इनकी निधन होता है, तब ब्रह्मा समाज का नेतृत्व किसने किया था? ब्रह्म समाज का देवेंद्रनाथ टैगोर ने। किसने? देवेंद्रनाथ टैगोर ने।
ऐहोल अभिलेख किसकी कृति का विवरण है? तो याद रखिए पुलकेशिन द्वितीय की। किस देवी देवता को गायत्री मंत्र समर्पित है? सावित्री देवी को। ठीक है, किसी, किस मौर्य शासक के पश्चिम एशिया के शासक सेल्यूकस निकेटर के साथ वैवाहिक संबंध थे? तो ये थे चंद्रगुप्त मौर्य के। अपना शासन बढ़ाने के लिए, सत्ता स्थापित करने के लिए ये कोई भी संबंध बना लेते थे। आज के नेताओं में क्वालिटी आप लोग देख रहे हैं, इन्हीं से सीखा हुआ है। किस बौद्ध सन्यासी के प्रभाव में आकर अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी बना था? तो उपगुप्त के प्रभाव में आकर। किस मुगल सम्राट को उसके सिक्कों पर बांसुरी या फिर वीणा बजाते हुए प्रस्तुत किया गया है? समुद्र गुप्त को। प्रसिद्ध प्रयोग प्रशस्ति किसने लिखी थी? हरिसेन ने। दिल्ली सल्तनत के किस सेनापति ने लूटमार के लिए भारत में कन्याकुमारी तक आक्रमण किए और किसके शासनकाल में किए? तो मलिक कपूर ने अलाउद्दीन खिलजी के समय में। ठीक है, मलिक कपूर ने अलाउद्दीन के समय। और ये वही आप लोगों ने पद्मावती, पद्मावती मूवी एक बार देख लीजिएगा, अच्छी है, कम से कम उस इतिहास के बारे में कुछ पॉइंट आपको मालूम चलेंगे। दिल्ली सल्तनत के क्यों किन दो इतिहास लेखकों को की ऐतिहासिक कृति का नाम तारीख फिरोजशाही है? तो एक तो आप देखेंगे जियाउद्दीन बर्नी, शम्स सिराज और अफीम की कृतियों का, जियाउद्दीन बर्नी और शम्स सिराज की। विश्व प्रसिद्ध मयूर सिंहासन किस मुगल इमारत में रखा था? तो दिल्ली के लाल किले के दीवाने आम में। हैदराबाद के निजाम के राजवंश का क्या नाम था? तो आसफ जाही। किसके वायसराय काल में 1885 में तीन प्रमुख शहर कलकत्ता, मद्रास, बंबई में हाईकोर्ट बना था? तो याद रखिए जॉन लॉरेंस के शासनकाल में। सूर्य देवी, सूर्य देवी गायत्री को संबोधित गायत्री मंत्र किस ग्रंथ में, में है? ऋग्वैदिक संहिता में, ऋग्वैदिक ग्रंथ में। किस गुप्त शासक ने अपने शासन के अंतिम काल में बौद्ध धर्म को अपनाया और नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो याद रखिए कुमार गुप्त ने प्रथम ने, कुमार गुप्त प्रथम ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त प्रथम ने ही की थी। मोहम्मद गजनी ने कितनी बार भारत पर आक्रमण किया था और अंतिम आक्रमण कब किया था? तो याद रखिए सत्रह बार, और सोमनाथ पर अंतिम था उसका। ठीक है, आप समझ रहे हैं, कई बार, सत्रह बार बहुत होता है। गुजरात का सोमनाथ मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो ये शिव भगवान को। वास्को डी गामा प्रारंभ में भारत में के किस बंदरगाह पर पहुंचा था? तो कालीकट पर। दसवें गुरु गोविंद सिंह ने अपने बाद किसको सिख गुरु मनोनीत किया था? तो याद रखिए ग्रंथ साहेब।
दिल्ली से दौलताबाद हेतु राजधानी के स्थानांतरण का आदेश किसने दिया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने। मोहम्मद बिन तुगलक ने। किसने अपने बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण कराया था? हाजी बेगम ने। किस मुगल बादशाह ने अंग्रेजों को बंगाल में शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा प्रदान की? जहांगीर ने। लोकप्रिय गायत्री मंत्र का उल्लेख किस वेद में मिलता है? ऋग्वेद में। इसे देख चुका हूं। किस तुर्क ने लूटमार की नीति छोड़कर भारत में स्थायी शासन की नीति अपनाई? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अकबर ने इबादत खाने की स्थापना कहाँ की थी? तो फतेहपुर सीकरी में। कहाँ? फतेहपुर सीकरी में। प्लासी के युद्ध के समय मुगल साम्राज्य का शासन शासक कौन था? तो याद रखिए आलमगीर द्वितीय। आप समझिए बाजे भी बज रहे हैं, चलिए अभी अपना टाइम नहीं है। इलाहाबाद की संधि किन दो पक्षों के बीच हुई? तो अंग्रेज और शाह आलम द्वितीय के। ऋग्वेद में सर्वाधिक सूक्त किन दो देवों को संबोधित है? तो याद रखिए इंद्र और अग्नि को। इंद्र और अग्नि को। चंद्रगुप्त ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में किस धर्म को अपनाया? जैन धर्म को। कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी गई है? गंधार शैली को। पुष्टि मार्ग के संस्थापक कौन थे? वल्लभाचार्य। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? अजमेर में। 1764 में बक्सर युद्ध की समाप्ति कौन सी संधि के साथ हुई थी? तो याद रखिए इलाहाबाद की संधि। और बक्सर का युद्ध कब हुआ था? 1764। झांसी को किस नीति के तहत ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा बनाया गया था? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत। हड़प्पा सभ्यता के लोग किसकी उपासना करते थे? मातृ देवी की, प्रकृति देवी की और स्वास्तिक चिन्ह की। नृत्य करती हुई नारी की कांस्य मूर्ति सिंधु सभ्यता के किस स्थान से प्राप्त हुई है? मोहनजोदड़ो से। आर्य समाज सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? ऋग्वेद में। सम्राट कनिष्क किस धर्म के अनुयायी थे? महायान बौद्ध धर्म के। कनिष्क के समकालीन प्रमुख विद्वान कौन कौन से थे? अश्वघोष, नागार्जुन, वसुमित्र। खारवेल कहाँ का शासक था? कलिंग का। महाबलीपुरम के रथ मंदिरों का निर्माण किस शासक ने करवाया था? नरसिंह वर्मन प्रथम ने। रॉबर्ट क्लाइव भारत में किस पद पर कार्य करने के लिए आया था? तो याद रखिए क्लर्क, क्लर्क के रूप में काम करने के लिए। जैन धर्म ग्रंथों की मुख्य भाषा क्या थी? प्राकृत। नंदवंश के संस्थापक और अंतिम सम्राट कौन थे? महापदन, महापद्मनंद। इसका संस्थापक था महापदन पद्मनंद और घनानंद इसका अंतिम सम्राट था। किस वंश को समाप्त करके चोल राज्य की स्थापना हुई थी? तो याद रखिए कांची के पल्लव वंश को। हिजरी सन, हिजरी संवत का प्रारंभ कब हुआ और इसका संबंध किस ऐतिहासिक घटना से है? तो याद रखिए 622 ईस्वी से हजरत मोहम्मद के मक्का से मदीना पलायन करने के जाने के समय में। अंग्रेजों का सबसे पहला संघर्ष किस मुगल सम्राट के साथ हुआ था? तो औरंगजेब के साथ। बंगाल के विभाजन को किसने निरस्त किया था? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने। द्वैध शासन को दोषपूर्ण बताते हुए इसे सत्रह सौ बहत्तर में किसने समाप्त किया था? Warren Hastings। अंग्रेजी और फ्रांसीसियों के बीच तीसरा कर्नाटक युद्ध किस स्थान पर लड़ा गया था? बांडीवास में। और इसमें आप देखेंगे कि अंग्रेजों की जीत होती है और फ्रांसीसी बाहर हो जाते हैं। इतिहासकार अब्दुल हमीद लाहौरी को और सुजान राय किस मुगल सम्राट के शासनकाल में थे? तो शाहजहां के शासनकाल में। किस वंश के ध्वंसावशेषों पर चोल राज्य की स्थापना की गई? तो कांची के पल्लव वंश के ध्वंस यानी कि मिटे हुए उसी पर। कालिदास की रचनाएं मेघदूत, ऋतु संहार, विक्रम वर्षीय, रघुवंश में से कौन सी रचना नाटक की श्रेणी में आती है? तो याद रखिए केवल विक्रम वंशीय और तीन रचनाएं आपकी महाकाव्य श्रेणी में आती हैं। अलाउद्दीन की बाजार नियंत्रण नीति का उद्देश्य क्या था? सैनिक शक्ति में वृद्धि और मध्यस्थों पर नियंत्रण पाना। गुलाम वंश के प्रारंभिक चार शासकों का अनुक्रम आपको बताना है। कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम शाह, उसके बाद आप देखेंगे शमसुद्दीन, इल्तुतमिश और रजिया सुल्तान। इन्हें आप लोग याद रखिए। तंजावुर का शिव मंदिर का निर्माण किस चोल शासक ने करवाया था? राज राजा ने। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना किस एक्ट के अंतर्गत की गई थी? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के। ठीक है। दिल्ली की सल्तनत के तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? नसरुद्दीन महमूद। अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग युद्ध की विभत्सा के वर्णन करता है? तेरह शिलालेख। और एक क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है, पीछे भी हम लोगों ने देखा है। उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथ का, ग्रंथों का सही क्रम क्या है? वेद, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद। अशोक के शासनकाल की अवधि क्या थी? दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से लेकर दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व तक। बिंबिसार किस वंश के शासक थे? हर्यक वंश के। गुप्त साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? श्री गुप्त को। ठीक है। और किसकी अनुमति से अंग्रेजों ने सूरत में अपना प्रथम कारखाना स्थापित किया था? जहांगीर की अनुमति से। प्रथम छह मुगल सम्राटों का सही क्रम बताएं तो बाबर हो गया, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, और यही अच्छे थे। आप कहिए कि इन्हीं के समय मुगल साम्राज्य काफी शक्तिशाली रहा। ठीक है। प्लासी के युद्ध समय, युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? सिराजुद्दौला। किस आक्रमणकारी ने कोहिनूर हीरा लूटा था? तो नादिर शाह ने। नर्मदा के तट पर हर्षवर्धन को किसने परास्त किया था? पुलकेशिन द्वितीय ने। अशोककालीन अभिलेखों को पढ़ने में सर्वप्रथम सफलता किसने प्राप्त की थी? जेम्स प्रिंसेप ने। अपने साम्राज्य, साम्राज्य को दाउल इस्लाम का एक भाग समझने वाला प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? इल्तुतमिश। मयूर सिंहासन का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? शाहजहां के शासनकाल में, मुगल साम्राज्य। शिवाजी के अष्टप्रधान मंत्रिमंडल में सर्वोच्च स्थान किसे प्राप्त था? पेशवा को। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रथम प्रेसिडेंसी कौन थी? सूरत। देशी राज्यों पर ब्रिटिश सत्ता की प्रभुत्व का अंत किससे हुआ? तो भारतीय भारत स्वतंत्रता अधिनियम। संगम साहित्य की रचना किसके राजकीय संरक्षण में की गई थी? पांडव संरक्षण में। किस बौद्ध संन्यास के प्रभाव में आकर सम्राट अशोक बौद्ध धर्म के अनुयायी बने थे? तो याद रखिए ये था उपगुप्त के प्रभाव में। गुप्त युग किसके द्वारा और कब प्रारंभ हुआ? तो चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा। ये तीन सौ बीस तीन सौ बीस ईस्वी की बात है, यानी कि एडी की। सबसे पुरानी स्मृति कौन सी है? मनुस्मृति। किस पुर्तगाली गवर्नर ने 1511 में कृष्णदेव राय के साथ मित्रता की संधि की थी? तो ये था अल्मोड़ा। ठीक है, गोलकुंडा के राजा कहलाते थे कुतुब शाही। एपिग्राफी का संबंध किससे है? शिलालेख का अध्ययन से। सिंधु सभ्यता का संबंध किस काल से है? आग ऐतिहासिक काल से। कालीबंगा, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, सुरकोटदा, ये क्रमशः कहाँ कहाँ है? तो याद रखिए कालीबंगा आपको राजस्थान में, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, मोहनजोदड़ो राजस्थान और हड़प्पा सिंध, गुजरात में सुरकोटदा देखने को मिलेगा। दिल्ली सल्तनत पर बैठने वाला एकमात्र हिंदू से परिवर्तित हो परिवर्तित होकर मुस्लिम कौन व्यक्ति था? नसरुद्दीन खुसरो। मेवाड़ के राणा प्रताप सिंह के विरुद्ध हल्दीघाटी के युद्ध में किसने मुगल सेना का नेतृत्व किया था? राजा मानसिंह ने। किस वायसराय के शासनकाल में तीन, तीन प्रमुख शहरों कलकत्ता, मद्रास और बंबई में हाईकोर्ट बने थे? तो याद रखिए इस समय थे जॉन लॉरेंस के शासनकाल में। मीर कासिम ने अवध के नवाब और मुगल सम्राट के साथ अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ाई लड़ने की एक संधि की थी। अवध के उस नवाब का नाम क्या था? तो याद रखिए शुजाउद्दौला। किस हड़प्पा स्थल से चावल उगाने के साक्ष्य मिले हैं? तो ये रंगपुर और लोथल से। किसने सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता नाम दिया था? तो याद रखिए सर जॉन मार्शल ने। कालिदास के प्रमुख ग्रंथों की बात करें तो अभि अभिज्ञान शकुंतलम हो गया, मेघदूतम, मालविकाग्निमित्रम, रघुवंश, ऋतु संहार, कुमार संभव, पुप्पाओ, पुप्प वाण विलासम, इसे भी याद रख लीजिएगा। ये सभी इनसे क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लिए। किस राष्ट्रकूट राजा ने एलोरा में शिव शिव का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर बनवाया था? तो ये था कृष्ण फर्स्ट। फिरोज शाह तुगलक के सैंतीस वर्ष के लंबे शासनकाल में सिर्फ एक अमीर ने राजद्रोह किया था, वह कौन था? शमसुद्दीन दमगानी। दिल्ली सल्तनत के किस सेनापति ने लूटमार के लिए दक्षिण भारत में कन्याकुमारी तक आक्रमण किए और यह आक्रमण किसके शासनकाल में हुए थे? तो याद रखिए मलिक कपूर ने अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में। बिना दुर्ग के अकेला सैंधव नगर कौन सा है? चंद्रदड़ो। सैंधव सभ्यता के किस नगर में से घोड़ों के अवशेष प्राप्त हुए? सुरकोटदा से। किस वेद में सर्वप्रथम गौत शब्द का उल्लेख मिलता है? अथर्ववेद में। अकबर के शासनकाल राजस्व प्रबंधन के प्रवर्तक कौन थे? राजा टोडरमल। ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण किस शासक ने करवाया था? किसके शासनकाल में हुआ था? शेरशाह सूरी के शासनकाल में। स्वतंत्र सिख राज्य के संस्थापक कौन थे? महाराजा रणजीत सिंह। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसने प्रारंभ किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। मुगलों के विरुद्ध शिवाजी ने कौन सी युद्ध नीति अपनाई? छापामार युद्ध नीति।
संगम साहित्य की भाषा क्या थी? तमिल। पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी संगीतियां क्रमशः कहाँ आयोजित की गई थी? गृहव्रज, वैशाली, पाटलिपुत्र और कश्मीर में। चीनी बौद्ध यात्री ह्वेनसांग, वांग वुसी, इत्सिंग और फाह्यान के भारत आगमन का ऐतिहासिक क्रम क्या था? फाह्यान सबसे पहले आया, ह्वेनसांग, फिर वांग वू सी और इत्सिंग। इन्हें भी आप लोग क्रम से याद रखिए। राजकुमार सलीम के भड़काने पर किसने अकबर के इस कार्यकाली कार्यालयी इतिहास लेखक अब्दुल फजल की हत्या की थी? तो याद रखिए वीर बुंदेला ने, वीर सिंह बुंदेला ने। एमपी में पड़ता है ओरछा, वहीं का राजा हुआ करता था। अकबर के शासनकाल में विद्वानों के समूह ने महाभारत का संस्कृत से फारसी में अनुवाद किया था। इस फारसी ये क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है? कुमार सलीम के भड़काने पर किसने अकबर के कार्यालयी इतिहास लेखक अब्दुल अबुल फजल की हत्या की थी? तो याद रखिए वीर सिंह बुंदेला ने। अकबर के शासनकाल में विद्वानों के समूह ने महाभारत का संस्कृत से फारसी में अनुवाद किया था। इस फारसी अनुवाद को क्या कहा जाता है? रजमनामा। हम्पी विजयनगर में विट्ठल स्वामी मंदिर, वर वरदराज मंदिर और कृष्णा स्वामी मंदिर किस शासक ने बनवाए थे? कृष्णदेव राय ने। भारत में पुर्तगाली राजधानी कहाँ थी? तो याद रखिए गोवा में। और सबसे बाद तक आप देखते हैं कि यहाँ पुर्तगाली बने रहते हैं। कालानौर में राज्याभिषेक के समय अकबर की आयु कितनी थी? चौदह, तेरह, चौदह वर्ष लगभग। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर। बाबर की डेथ कहाँ हुई थी? आगरा में। प्रसिद्ध विरूपाक्ष विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? हम्पी में। कलकत्ता मेंडे मेंडेविड हरे और अलेक्जेंडर डफ के साथ काम करके हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने, राजा राम मोहन राय ने। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती, बख्तियार काकी और फरीक, फरीद उद दीन गज शंकर कौन थे ये लोग? प्रसिद्ध चिश्ती संत हुआ करते थे। किस स्थान के उत्खनन में तांबे की मोहरें प्राप्त हुई? हड़प्पा के। हड़प्पा के उत्खनन में। कौन सी सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन मानी जाती है? तो याद रखिए मेसोपोटामिया की। महात्मा बौद्ध का जन्म और निर्वाण और ज्ञान प्राप्ति किस स्थल को हुआ है? किस समय हुआ था ये? तिथि को? वैशाख पूर्णिमा को। वैशाख पूर्णिमा को जन्म हुआ, निर्वाण प्राप्त हुआ इसी दिन और ज्ञान प्राप्ति। कौटिल्य ने किस भाषा में अर्थशास्त्र की रचना की थी? तो संस्कृत में। मंगोलों ने सबसे ज्यादा किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? इल्तुतमिश के शासनकाल में। दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने सर्वप्रथम एक वस्त्र निर्माणशाला स्थापित की थी? मोहम्मद बिन तुगलक ने। तैमूर का आक्रमण किसके शासनकाल में आरंभ हुआ था? तो महमूद शाह के शासनकाल में। अंग्रेजों ने हुगली में सोलह सौ इक्यावन में अपनी प्रथम कोठी किसकी अनुमति से बनाई थी? शाह शुजा की अनुमति से। किसके विरुद्ध अंग्रेजों ने अवध को मध्यस्थ राज्य रखा था? मराठों के। या किस विदेशी यात्री ने कहा था कि भारत में दास प्रथा नहीं है? मेगास्थनीज ने। गंगा और सोन के संगम पर पटना में किसने किला बनवाया था? उदयन ने। महाबलीपुरम के किसके शासनकाल में प्रसिद्ध था? पल्लवों के शासनकाल में। तंजौर का राजेश्वर मंदिर किस वंश के राजा ने बनवाया था? चोल वंश के राजा ने।
चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कौन सा यात्री भारत भारत भ्रमण के लिए आया था? फाह्यान। पक्षियों का सबसे बड़ा चित्रकार मंसूर किस मुगल सम्राट के दरबार में था? जहांगीर के। अमीर खुसरो किस सुल्तान का दरबारी कवि था? अलाउद्दीन खिलजी। नादिर शाह ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? मोहम्मद शाह के शासनकाल में। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा, किसके साथ किया था? जमींदारों के। किस बौद्ध आचार्य का मिलिंद के साथ महत्वपूर्ण वार्तालाप हुआ? आचार्य नागसेन के। किसके, किसने अपने अभिलेख सर्वप्रथम संस्कृत भाषा में बनवाई? रुद्रदामन ने। किस शासक ने प्राचीन भारत में जैन श्वेतांबर संप्रदाय को दक्षिण भारत में फैलाया? संप्रीति ने। मौर्य वंश में अशोक के अतिरिक्त किस अन्य शासक ने देवानाम प्रिय की उपाधि दी थी? दशरथ ने। किस शासक ने गुप्त वंश के राष्ट्रीय चिन्ह को गरुड़ की जगह मयूर का दिया था? तो कुमार गुप्त ने। मलिक मोहम्मद जायसी किस शासक के राज दरबार में रहते थे? शेरशाह सूरी के राज दरबार में। बैरम खां पंद्रह से लेकर 1560 तक अकबर के अकबर के शिक्षक रहे और उनकी हत्या किसने की थी? मुबारक खान ने, पाटन गुजरात में। किस मुगल शासक के राज्यकाल में उत्तराधिकारी के युद्ध प्रारंभ हुए? शाहजहां के राज्यकाल में। उत्तराधिकार के किस युद्ध को राजकुमारों का युद्ध कहा गया? सामूगढ़ का। मजहर नामक किन लोगों ने तैयार किया था? अबुल फजल फैजी और शेख मुबारक ने। वैदिक सभ्यता थी, एक ग्रामीण सभ्यता थी ये। प्रयाग प्रशस्ति किस गुप्त शासक की प्रशंसा में लिखी गई है? समुद्र समुद्रगुप्त की प्रशंसा में। खिलजी वंश का स्थापना कब की गई थी? बारह सौ नब्बे में। और सिंधु सभ्यता में स्वास्तिक किसे प्रदर्शित करता है? सूर्य उपासना को। हिंदू पातशाही का आदर्श किस पेशवा में ने रखा था? बाजीराव प्रथम ने। किस शासन शासक ने भूमापन में जरीब का प्रयोग किया था? शेरशाह सूरी ने। गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? केकूबाद। किस मुस्लिम शासक ने सिकंदर सानी की उपाधि धारण की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाई दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। सिंधु सभ्यता की सर्वोत्तम कलाकृतियां किन्हें कहा गया है? मोहरों को। हिंदू पद पद पादशाही का आदर्श किस मराठा पेशवा ने पेशवा ने रखा था? तो याद रखिए बाजीराव प्रथम ने। किस अंग्रेज को जहांगीर ने में 400 जात का मतलब मस, मन जात का मनसब प्रदान किया था? तो याद रखिए कैप्टन हॉकिंस। फर्रुखसियर से फरमान प्राप्त करने वाले अंग्रेजी शिष्टमंडल का नेतृत्व किसने किया था? जॉन शरमैन ने। अकबर के दरबार में आने से पहले तानसेन किसकी सेवा में रहता था? तो याद रखिए रीवा के राजा रामचंद्र बघेल की। दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने बाजार नियंत्रण व्यवस्था लागू की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। ढाका से मुर्शिदाबाद राजधानी स्थानांतरित करने वाला बंगाल का नवाब कौन था? मुर्शिद कुली खां। भारत में अंग्रेजी राज की प्रारंभिक अवस्था में अंग्रेजों को पराजित करने वाला भारतीय शासक कौन था? तो हैदर अली। वह स्तंभ कहाँ है जिस पर अशोक का शांति संदेश और समुद्रगुप्त की सैन्य विजयों का विवरण दोनों अंकित हैं? प्रयाग में।
उस राजवंश का क्या नाम था जिसने हत्या कर सत्ता हत्याई और जिसका अंत भी हत्या से हुई थी? तो याद रखिए शुंग वंश। सिंधुकालीन सभ्यता के किस स्थान से सूती कपड़े के उपयोग के प्रमाण मिले हैं? मोहनजोदड़ो से। मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग करना सीखा? तांबे का। मनसबदारों को नगद वेतन के बदले दिए जाने वाले राजस्व क्षेत्र को क्या कहते थे? जागीर। निजामुद्दीन औलिया से शत्रुता मनाने बनाने वाला सुल्तान कौन था? गयासुद्दीन तुगलक। किस शासक ने आईने दहसाला पद्धति प्रारंभ की थी? अकबर ने। अष्टप्रधान समिति का विघटन किसने किया था? संभाजी ने। मुगल शासन में वह मंत्री जो सेना का प्रधान था क्या कहलाता था? मीर बख्शी। तैमूर ने किसके का, किसके काल में भारत पर आक्रमण किया था? नसरुद्दीन महमूद के। भारत में यूरोपीय व्यापारियों के आगमन का सही क्रम पुर्तगाली आए, फिर अंग्रेज, फिर डच, फ्रांसीसी। गीत गोविंद के रचयिता जयदेव राजा लक्ष्मण सेन के दरबार को सुशोभित करते थे। राजा लक्ष्मण कहाँ के शासक थे? बंगाल के। विजयनगर 1336 में, बहमनी 1347 में राज्यों के उदय के समय दिल्ली में शासक कौन था? तो याद रखिए इसमें मुगल मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक दोनों के समय। दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां का समकालीन था? इल्तुतमिश। किस स्थान शहर के अवशेष विजयनगर साम्राज्य की पुरानी राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं? हम्पी के। मामल्लपुरम के रथ स्मारकों का निर्माण किन शासकों ने करवाया था? पल्लव शासकों ने। मुगल सम्राट औरंगजेब किस वाद्य यंत्र का प्रयोग करता था? वीणा का। ऋग्वेद काल में निष्क किस अंग किस अंग में पहनने का गहना था? गले में पहनने का। दिल्ली के किस सुल्तान के अनुसार सुल्तान सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का साया है और उसका वाइस रेजिडेंट था? तो गयासुद्दीन बलबन के। अकबरनामा तथा आईने अकबरी नामक पुस्तक किसने लिखी थी? अबुल फजल ने। सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्तियां किस वेद में कहा गया था? ये अथर्ववेद में। आयुर्वेद का उद्गम किस वेद को माना जाता है? से माना जाता है यजुर्वेद से। संगम साहित्य की रचना किन शासकों के संरक्षण में की गई थी? पांडव शासकों की। मनसब देने की प्रथा किस मुगल सुल्तान ने प्रारंभ की थी? इल्तुतमिश ने। देखिए यहाँ इल्तुतमिश कर दिया, मुगल साम्राज्य सुल्तान ही नहीं है इल्तुतमिश। तो मनसब की प्रथा का आरंभ याद रखिए अकबर ने किया था। किसने? अकबर ने। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लिया। किस मुगल शासक ने जागीरदार जागीरदारी व्यवस्था की नींव डाली थी? अकबर ने। किस शासक ने आईने दहसाला पद्धति की शुरुआत की थी? अकबर ने। दक्षिण का कबीर किस भक्ति संत को कहा जाता था? तुकाराम को। किस मराठा शासक के समय मराठा राज्य संघ सिद्धांत पर आधारित साम्राज्य में परिवर्तित हो गया था? साहू के शासनकाल में। किस मुगल सेनापति ने शिवाजी की वो पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य किया था? राजा जयसिंह ने। जयंत तालुकदार किस खेल से संबंधित थे? तीरंदाजी से। विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ है? कन्याकुमारी में चट्टानों पर। सप्त प्रगौड़ा के लिए कौन सा स्थान जाना जाता है? महाबलीपुरम तमिलनाडु में। भारत के कुंभ मेला कहाँ कहाँ लगते हैं? प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन, नासिक। इनको भी याद रखिए, कई बार आ जाते हैं, बहुत सरल है फिर भी आ जाते हैं। संगीत रत्नाकर के ग्रंथकार सारंगदेव। प्रसिद्ध चित्र शकुंतला वियोग, शकुंतला वियोग किस चित्रकार की कृति है? राजा रवि वर्मा की। कुचिपुड़ी किस राज्य का प्रमुख नृत्य है? आंध्र प्रदेश का। लोसांग उत्सव कहाँ मनाया जाता है? सिक्किम में। सुप्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्जा गालिब का मूल निवास स्थान आगरा। नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं स्वीडिश अकादमी द्वारा। अब देखिए ये भी आ गया। अपनी साहित्यिक कृतियों द्वारा स्वतंत्रता संग्राम में योगदान हेतु राष्ट्रकवि का सम्मान किससे प्रदान किया गया? मैथिली शरण गुप्त को। किसकी समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारों गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? गुरु गोविंद सिंह की समाधि के कारण। अष्टांग मार्ग की अवधारणा किसका विषय है? धर्मचक्र प्रवर्तन सूक्त का। किस धर्म ने अणुव्रत सिद्धांत किया दिया है था? तो जैन धर्म ने। माधवी मुद्गल किस नृत्य शैली की प्रसिद्ध नृत्यांगना है? उड़ीसी से संबंधित हैं। किस देश ने अपने समय को पीछे कर उसे भारतीय मानक समय के तुल्यकालिक किया है? तो श्रीलंका ने। रक्षा प्रबंधन कॉलेज सिकंदराबाद में। टू लाइव्स पुस्तक के लेखक Vikram Seth. Survey of India किस मंत्रालय के अधीन है? सुरक्षा मंत्रालय के। नासिक किस नदी के तट पर बसा हुआ है? गोदावरी। ये देख लीजिए, कंप्यूटर बीच में डाल दिया, देख लीजिए, wide area network, metropolitan area network, छोड़िए, मतलब देख लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। भारत के किस वायसराय के शासनकाल में महान शहीद भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी हुई थी? लॉर्ड इरविन के शासनकाल में। 1972 में भारत चीन युद्ध के दौरान भारत के रक्षा मंत्री कौन थे? वी के कृष्ण मेनन। नील की खेती हारी की घोर व्यवस्था और बागान मालिकों की क्रूरता दर्शाने वाले नील दर्पण का नाट्य के रचनाकार कौन थे? दीनबंधु मित्र। नील दर्पण के रचनाकार कौन थे? दीनबंधु मित्र। गरुड़ किस देश की सरकारी विमान सेवा कंपनी है? इंडोनेशिया की। इंडियन पेट्रोकेमिकल्स कॉरपोरेशन लिमिटेड किसकी अनुसंगी है कंपनी? रिलायंस की। जामनगर में कारगर रिफाइनरी किस कंपनी की है? रिलायंस की। तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष विजय केलकर। अब देखिए आप लोग की ये, चलिए का राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना का नाम बदल कर हो गया था इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धा पेंशन। जादू टोना और तंत्र मंत्र का संग्रह किस वेद में मिलता है? अथर्ववेद में। ये है इतिहास का क्वेश्चन। ऋग्वेद में अघन्या किसके लिए कहा गया है? गाय के लिए। सिंधु सभ्यता में मेसोपोटामिया संस्कृति की देन थी, यह कथन किसका था? हीलर और गार्डन का। उत्खनन में गोदी के अवशेष कहाँ मिले हैं? लोथल से। यूनानी कला के सम्मिश्रण से कला का किस शैली का विकास हुआ? गंधार कला शैली। महमूद गजनवी के आक्रमण के समय हिंदू शाही राज्य की राजधानी थी उद्दंड। लोधी सुल्तान कौन थे? अफगान। फिरोज तुगलक के शासनकाल में किस अमीर ने विद्रोह किया था? मलिक शमसुद्दीन शाह ने। रजिया सुल्तान के सिक्कों पर उसका क्या नाम मिलता है? रजियाउद्दीन। भारत में संविधान सभा का निर्माण किस योजना के तहत हुआ था? कैबिनेट मिशन योजना के। पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के किनारे किस हड़प्पा सभ्यता के स्थल की खोज 1922 में हुई थी? मोहनजोदड़ो। चतुर्थ बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में और कहाँ आयोजित हुई थी? कनिष्क के शासनकाल में, कुंडलवन बिहार में, कश्मीर में। भारतीय संस्कृति के चार पुरुषार्थ कौन कौन से बताए गए? अर्थ, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। बुद्ध के उपदेशों का संकलन किस ग्रंथ में है? ए विनय पिटक में। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने किया था? कृष्ण फर्स्ट ने। जूनागढ़ अभिलेख किस शासक से संबंधित है? रुद्रदामन से। शेष आयसूरी किस स्थान पर लड़ते हुए घायल हो गया था और कुछ समय बाद उसकी डेथ हो गई थी? कलिंजर के घेरे में। किस स्थान पर हुए युद्ध के पश्चात विजयनगर, विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ था? तालीकोटा, जिसे आप लोग राक्षसी तंगड़ी युद्ध भी कहते हैं। हिंदू मनसबदारों की सबसे अधिक संख्या किस मुगल सम्राट के काल में थी? औरंगजेब। यूरोप से भारत में सर्वप्रथम कौन आया था? पुर्तगाली आए थे। कृषि विभाग दीवाने अमीरी को ही स्थापित की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने, कृषि से संबंधित था। अकबर ने मनसब पद्धति कब शुरू की थी? 1565 में। महमूद गजनवी ने गुजरात पर आक्रमण करके सोमनाथ के मंदिर को लूटा। उस समय वहां का गुजरात का शासक कौन था? भीम फर्स्ट, चालुक्य शासक। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने फतेहाबाद, हिसार और फिरोजपुर, जौनपुर, फिरोजाबाद नगर बसाए थे? फिरोज शाह तुगलक ने। विजयनगर पर शासन करने वाले तीन राजवंश थे, सलोव, तुलुव और अरविंदु। अजमेर में किस सूफी संत की दरगाह स्थित है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की। प्रसिद्ध सूफी संत निजामुद्दीन औलिया के जीवन काल में एक के बाद एक कितने शासक दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठे? सात। वल्लभाचार्य ने किस मार्ग की स्थापना की? पुष्टि मार्ग की। खिज्र खां किस खिलजी शासक का सेनानायक था? अलाउद्दीन खिलजी का। गायत्री मंत्र किस वेद में है और किसको समर्पित है? ऋग्वेद में और सावित्री देवी को पसंद समर्पित है। सिंधु सभ्यता के किस स्थल, स्थल से सूती कपड़े के उपयोग के साक्ष्य मिले हैं? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? पाकिस्तान के सिंध में। खजुराहो में चतुर्भुज मंदिर, विष्णु मंदिर का निर्माण किस चंदेल शासक ने करवाया था? यशोवर्मन। गुलाम वंश का अंतिम शासक बसरमुद्दीन क्यूमर्स। किस शासक ने आईने दहशाला पद्धति की शुरुआत की थी? अकबर ने। किस गुप्त शासक के समय हूणों के आक्रमण हुए? स्कंदगुप्त के शासनकाल। किस भिक्षु के साथ चंद्रगुप्त मौर्य दक्षिण भारत गए थे? भद्रबाहु। तैमूर ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? नसरुद्दीन महमूद शासक काल में। शिवाजी का जन्म किस किले में हुआ था? सिवनेर के किले में। फारसी भाषा के अनेक विद्वानों द्वारा संकलित रजम नामक इस ग्रंथ का अनुवाद है महाभारत का।
तो मुझे लगता है कि एक पार्ट में इतना इतिहास के क्वेश्चंस आपकी बहुत हैं। अब खासकर आपकी जो आधुनिक भारत के क्वेश्चंस हैं उन्हें हम लोग एक क्लास में आगे देख लेंगे। तो ये जितनी भी लंबी क्लास हो सकी है, हो गई है, इन्हें आप लोग एडजस्ट करिए, अच्छे से पढ़िए। मुझे लगता है काफ़ी क्वेश्चंस हैं और ये उसमें वही क्वेश्चंस देखे गए जो या तो आपकी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं या पूछे जाने की पूरी संभावना रहती है। चलिए मिलते हैं हम लोग नई क्लास में।